लेट ओपी। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? मेरा नाम हिमांशु गुप्ता है और physics wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। क्या हालचाल भैया? अरे वाह, Arjuna वाले बहुत सारे बच्चे आए हैं यार। अबे कौन सा लेट टोपी, सही पांच बज रहा है, अभी पांच बजे तेरे सामने खड़े हैं, काहे का लेट टोपी बे? हाँ बहुत बढ़िया। <laughs> लेट टोपी लेट टोपी चिल्ला रहा है, टोपी पहना देंगे तुम्हें। मस्त, ओके भाई, मिस यू सर। हाँ बेटा, बहुत दिनों बाद आज मुलाकात हो रही है दोबारा से। हम्म, चलो, good evening everyone, good evening, good evening, good evening. क्या हालचाल है सभी लोगों के? पहले तो यार ये बता दो कैसे हैं सभी लोग? बहुत बढ़िया, अरे वाह। <laughs> मस्त मस्त, ओके। एक आध बच्चा बोल रहा है ट्वेल्थ में, एक बोल रहा है इलेवेंथ बर्बाद। अबे नहीं हुई है, चिंता मत कर, ठीक है, बैठे हैं ना हम लोग, बस अभी भी सुधर जा, अभी भी अगर तू मेहनत कर लेगा तो बर्बादी वगैरह सब निकल जाएगी, सब सही हो जाएगा। देख एक चीज बता दूं, 90% बच्चों को यह लगता है कि हमने इलेवेंथ में कुछ नहीं पढ़ा, 10% ने वाकई में कुछ नहीं पढ़ा होता है, ठीक है, तो उनको तो यार लगना चलो मान लेता हूं, लेकिन जितने बच्चे, काफी सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको ये लगता है कि यार मैंने कुछ पढ़ा नहीं है, लेकिन काफी सारा हद तक उन्होंने पढ़ा हुआ होता है, लेकिन उनको बस कॉन्फिडेंस नहीं आता है, ठीक है। आज के इस वन शॉट वीडियो का पर्पस ये है कि वो आपका जो खोया हुआ कॉन्फिडेंस है उसको वापस लाया जाए। दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या है कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बीच में जो गैप हो गया है, ठीक है, तो बेसिकली काफी सारी चीजें हम ऐसा होता है भूल जाते हैं यार। तो आज की क्लास में ये एक बेसिकली Bridge Course की तरह काम करेगा। जो जो कॉन्सेप्ट्स, जो जो, अ, चैप्टर्स Class 12th में आपके बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं, ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूं, जो जो चैप्टर्स बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं, जो कॉन्सेप्ट्स बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं, आज की क्लास में हम उन सभी कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करेंगे, उनके न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करेंगे, कई सारी चीजों के बारे में बातें करेंगे, ठीक है यार।
फैकल्टी रिवील, एक ही गाना याद आ रहा है, थोड़ा सा ठहरो, थोड़ा सा ठहरो। <laughs> चल भाई तो शुरू करें। सर पूरा PHYSICS कवर होगा क्या? नहीं बेटा, पूरा PHYSICS कवर नहीं होगा। मैं फिर से बोल रहा हूं, सिर्फ उतना पोर्शन आपको पढ़ाऊंगा जिसकी आपको ट्वेल्थ में जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। तो यार अगर मैं बोलूं कि नहीं नहीं सर पूरा इलेवेंथ कवर करो, नहीं नहीं भाई, ये पूरा इलेवेंथ कवर नहीं कर रहा हूं, ठीक है। जिस चीज की आपको जरूरत है, नाम पढ़ भाई, Bridge Course, अरे कहां गया, ठीक है, ब्रिज है ये, मतलब क्या, Class 12th में अब आपको जिन जिन टॉपिक्स की, जिन जिन चैप्टर्स की जरूरत पड़ेगी वह सिर्फ वही पढ़ाऊंगा, बाकी फालतू की बातें अभी नहीं करेंगे, ठीक है। हाँ, और क्या है, कौन कौन से चैप्टर, ले भाई ये है तेरे सामने वो चैप्टर्स जिनको हम आज की क्लास में कवर करने वाले हैं। तो बेसिक मैथ्स, ठीक है, ये बताऊंगा, बेसिक मैथ्स बहुत ज्यादा काम आने वाला है आपको। Kinematics, Newton's laws, work energy power और ग्रेविटेशन, बस, ठीक है, इतने टॉपिक्स, इतने चैप्टर्स जिनके बारे में बात करेंगे। Okay, are you ready guys? Start किया जाए, स्टार्ट। चल भाई, तो स्टार्ट करने से पहले फटाफट से यार या तो थम्स अप कर दो या हार्ट बना दो, तो मैं स्टार्ट करने वाला हूं, फटाफट से बता दीजिएगा। रोटेशन बेटा आज की क्लास में कवर नहीं करेंगे, इसका रीजन है रोटेशन का Class 12th में डायरेक्ट यूज बहुत ही कम आता है, ठीक है, डायरेक्ट यूज बहुत ही कम आता है। जो यूज आता है रोटेशन के कभी न्यूमेरिकल्स बनते हैं, ठीक है, लेकिन उसका जब हम बात करेंगे यार ट्वेल्थ में पढ़ेंगे तो सारी चीजें आपको वहां पर बताई जाएंगी, ऐसा नहीं है यार कि वहां पे छोड़ दिया जाएगा, नहीं, वहां पर भी बताया जाता है, ठीक है। बहुत बढ़िया, चल यार, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बेसिक मैथ से और स्टार्ट करते हैं डिफरेंशिएशन से। दो टॉपिक्स जो कि आपके पहले ही चैप्टर में बहुत ज्यादा अप्लाई होने वाले हैं, एक है डिफरेंशिएशन, दूसरा है इंटीग्रेशन, ठीक है। जैसे याद कर क्लास 11th में भी काइनेमेटिक्स शुरू करने से पहले डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन दोनों पढ़ाए थे, क्यों? क्योंकि काइनेमेटिक्स में डिफरेंशिएशन का भी रोल आता था, इंटीग्रेशन का भी रोल आता था, ठीक है। ठीक इसी तरीके से Class 12th में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पहला चैप्टर आप पढ़ोगे इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड, जहां पर आपको डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन दोनों का यूज भर भर के आएगा, ठीक है। तो शुरुआत यहीं से करते हैं यार। चल भाई, तो डिफरेंशिएशन में अगर मैं बात करूं तो दो टर्म मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूंगा, ठीक है। दो टर्म होते हैं, पहला है डिफरेंशियल और दूसरा होता है डिफरेंशिएशन। ठीक है, दोनों टर्म्स का मतलब अलग-अलग है, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, दोनों टर्म्स का मतलब अलग-अलग होता है। ठीक है, अगर मैंने आपको बोला कि y is equals to x square है, ठीक है, y is equals to x square है, तो y is equals to x square का अगर मैंने कहा कि बेटा डिफरेंशिएशन करना है, या तो डिफरेंशिएशन बोलूंगा या डिफरेंशिएशन, डिफरेंशियल बोलूंगा, तो y is equals to x square का डिफरेंशिएशन होता है यानी कि dy by dx। अगर मैंने कहा x के साथ डिफरेंशिएशन करना है, ठीक है, तो dy by dx ये है आपका सिंपल सा 2x के बराबर, हाँ या ना, ठीक है, dy by dx कितना हो जाएगा 2x के बराबर। और अगर मैं यहां पर लिख दूं खाली dy, खाली dy, तो ये क्या हो जाएगा 2x जैसा करते थे इंटू dx, मतलब ये जो dx है अगर मैं इस dx को इधर पहुंचा दूं तो क्या मिलेगा, तो मुझे डिफरेंशियल मिलेगा। डिफरेंशियल क्या बताता है और डिफरेंशिएशन क्या बताता है? डिफरेंशिएशन बताता या डिफरेंशियल बताता है, डिफरेंशियल बताता है कि अगर मैंने x में, x में dx चेंज करने पर y में कितना चेंज आएगा, चेंज आएगा। मतलब क्या, अगर आपने यहां पर x में कुछ dx बढ़ाया, जैसे मैंने कहा y is equals to two का स्क्वायर है, ठीक है, अब मैंने 2 में 2.01 बढ़ा दिया, ऐसा कर दिया, तो y में कितना चेंज आएगा ये बताता है आपका डिफरेंशियल। ठीक है, डिफरेंशियल क्या बताता है? डिफरेंशियल बताता है बाबू कि अगर हमने यहां पर x में कुछ चेंज किया, इसमें चेंज किया, तो डेफिनेट सी बात है इसमें भी चेंज आएगा। ठीक है, हाँ अभी भी नहीं हटा, चल इसमें भी चेंज आएगा, तो इसमें कितने का चेंज आएगा ये बताता है डिफरेंशियल। ठीक है, तो डिफरेंशियल में कहीं पर भी dy अपॉन dx नहीं आता, यहां पे साथ में छोटा सा चेंज आता है। ठीक है, और अगर मैं इसी को नीचे भेज दूं तो ये बन जाएगा डिफरेंशिएशन dy by dx, ये हो गया खाली 2x। ठीक है, ये बताता है रेट ऑफ चेंज या y कितनी जल्दी जल्दी बदल रहा है, ठीक है। ये बताता है y कितनी जल्दी जल्दी बदल रहा है, rate of change of y with respect to x, ठीक है। तो डिफरेंशिएशन और डिफरेंशियल दो अलग-अलग चीजें हैं, लेकिन अगर आपको एक आता है तो आपको दूसरी चीज अपने आप आती है, ठीक है। तो अब यहां तक की बात बड़ी सिंपल सी है। डिफरेंशिएशन अलग-अलग टर्म्स का, अलग-अलग टर्म्स का डिफरेंशिएशन का फॉर्मूलेज हमने पहले ही देख रखे थे, ठीक है। तो वो फॉर्मूलेज आपको मैं केवल और केवल दोबारा से फटाफट से समराइज कर रहा हूं, ठीक है। वो फॉर्मूलेज आपके लिए मैं केवल और केवल यहां पर दोबारा से फटाफट से समराइज कर रहा हूं कि आपको यह समझ में आ जाएगा कि क्या फॉर्मूला है, उसका मतलब अब पता ही है यार। हम्म, चल भाई, ठीक है। तो पहला फॉर्मूला, एक एक फॉर्मूला मैं आपके सामने यहां पर लिख रहा हूं, ठीक है। पहला formula y is equals to कोई कांस्टेंट है, ठीक है। अगर y कांस्टेंट है और हमें सबसे पहली चीज क्या निकालनी है, डिफरेंशियल, तो y में चेंज और दूसरा क्या है, डिफरेंशिएशन। अब बात आती है सर आप ये बार-बार दोनों चीजें क्यों लिखवा रहे हो, ठीक है। दोनों चीजें लिखवाने का रीजन है कि कहीं पर आपको खाली ये होगा कि खाली y का डिफरेंशियल की जरूरत होगी, कई जगह ऐसा आएगा जहां पर आपको सिर्फ y में छोटा सा चेंज निकालना होगा, तो वहां पर आपको सिर्फ डिफरेंशियल की जरूरत होगी, डिफरेंशिएशन की जरूरत नहीं होगी, ठीक है। चल यार, तो y अगर कांस्टेंट है, कांस्टेंट चीज तो कभी बदलती ही नहीं है, तो dy डिफरेंशियल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। Dy by dx, x के साथ ही डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, ठीक है, ये भी zero. Second formula, y is equals to x की power n, dy differential n x की power n minus one dx, और डिफरेंशिएशन करूंगा तो आ जाएगा n x की पावर n माइनस वन, ठीक है। यह है आपका differentiation. Y is equals to sin x dy cos x dx, ठीक है। Dy क्या हो जाएगा, cos x dx, और अगर मैंने खाली dy by dx लिखा तो फिर यहां पर cos x लिखूंगा, ठीक है। तो अगर खाली dy लिखते हो, खाली एक साइड dy लिखोगे तो यहां पर dx भी लिखोगे, मतलब x में अगर, x में अगर dx चेंज किया तो y में कितने का चेंज आएगा, तो cos x dx का चेंज आएगा।
ठीक है, चौथा formula y is equals to cos x, differentiation, differential बताओ यार, ठीक है फटाफट से बता दे भाई, डिफरेंशियल क्या होगा cos x का? वेदिका ने आंसर बिल्कुल सही दिया है, minus sine x d x, good. तो डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा? बहुत बढ़िया, ठीक है, डिफरेंशिएशन हो जाएगा खाली माइनस साइन एक्स, ठीक है। चल भाई, ये है आपका डिफरेंशिएशन, बहुत बढ़िया, अरे वाह गजब। चल सब चीजें तुमको याद है, मतलब भूले नहीं हो। Y is equals to tan x, tan x, differential बता दो। अरे वाह, good good. Sec square x यानी कि dy अगर मैंने लिखा है तो ये हो जाएगा sec square x into d x, और dy by d x अगर मैंने बोल दिया तो ये हो जाएगा sec square x। बहुत बढ़िया। अगला y is equals to tan x के बाद होता है, चल भाई cosec x, y is equals to sec x, y is equals to cot x, y is equals to ln x, y is equals to e की पावर x और ग्यारहवा y is equals to a की पावर x। हाँ बहुत बढ़िया, अरे वाह। तो dy क्या हो जाएगा? Minus cosec x into cot x into d x, और dy by d x हो जाएगा minus cosec x into cot x। यहां पर dy क्या हो जाएगा?
Sec x का हो जाएगा sec x into tan x into d x और dy by d x differentiation लिखूंगा तो ये हो जाएगा sec x into tan x. Cot x का डिफरेंशियल हो जाएगा minus cosec square x into d x और dy by d x हो जाएगा माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स। ठीक है, okay, Roshni, Ananya, Keshav, good good. चल भाई, log x का क्या होगा, तो dy हो जाएगा one upon x into d x और डिफरेंशिएशन हो जाएगा खाली वन अपॉन एक्स। ई की पावर x का डिफरेंशियल वही रहता है, ई की पावर x, और अगर a की पावर x है तो dy हो जाएगा a की power x ln a into d x या a की power x into ln a। ठीक है, ये है सभी टर्म्स के आपके डिफरेंशिएशन और डिफरेंशिए डिफरेंशियल। ठीक है, चल भाई, यहां तक की बात बड़ी आसान सी है, सारी बातें पुरानी हैं, मैंने पहले ही क्लास इलेवेंथ में भी आपको ये बातें बताई थी, सलीम सर ने भी आपको ये बातें बताई थी, बस अभी हमने ये बातें आपके सामने दोबारा से रखी हैं सो that कहीं ऐसा है कि यार कभी-कभी हो जाता है ना कोई चीज भूल जाते हैं तो वो आपके सामने अब दोबारा से आ जाए। यहां तक की बात अगर समझ में आ रही है तो थम्स अप या हार्ट बना दे भाई, तो मुझे भी समझ में आ जाएगा। बहुत बढ़िया, अरे वाह गजब। चल भाई ठीक है बेटा, कुछ नहीं किया, ए की पावर एक्स में जैसे ई की पावर एक्स होता है वैसे ही ए की पावर एक्स है, ए की पावर एक्स में भी ए की पावर एक्स ही डिफरेंशियल होता है, बस एक लॉन ए का यानी कि लॉग ए का मल्टीप्लाई और कर दिया है। ठीक है, अब बात करते हैं रूल्स ऑफ डिफरेंशिएशन की। तो अगर मैं रूल्स की बात करूं, अगर मैं रूल्स की बात करूं तो सबसे पहला रूल एडिशन सब्ट्रैक्शन।
एडिशन स्लैश सब्ट्रैक्शन दोनों ही केसेस में क्या होता है, अगर मुझे दे रखा है y is equals to f of x, पहला एक कोई फंक्शन है या दूसरा है g of x, प्लस कर दूं या माइनस कर दूं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो अगर यहां पर हमें डिफरेंशिएशन करना है तो क्या करूंगा, dy by dx क्या हो जाएगा, फंक्शन f ऑफ x का भी डिफरेंशिएशन अलग कर दूं और g ऑफ x का डिफरेंशिएशन अलग कर दूं, ठीक है। तो f ऑफ x का डिफरेंशिएशन आपने अलग कर दिया है, g ऑफ x का डिफरेंशिएशन आपने अलग कर दिया है। डन। तो दोनों टर्म्स का डिफरेंशिएशन अलग अलग कर देते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैंने कहा y is equals to three x square plus five x minus four, इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा? हाँ भाई, डिफरेंशिएशन क्या होगा? ल्यूसिफर, ओहो हो, इतनी जल्दी आंसर ल्यूसिफर का आया है। आयुष का आंसर भी आया है, गुड, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। Three into two x square का हो गया टू एक्स, तो सिक्स एक्स प्लस फाइव और इसका माइनस फोर यानी कि माइनस जीरो, ठीक है, तो माइनस जीरो हम नहीं लिख रहे हैं। डन। चल भाई एक और क्वेश्चन कर। Y is equals to log x plus e की power x plus sine x, अभी के लिए यही, ठीक है। बहुत बढ़िया, गुड। लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन वन अपॉन एक्स, ई की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन ई की पावर एक्स ही रहेगा, ठीक है, और साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, कॉस एक्स। तो एडिशन या सब्ट्रैक्शन करना तो बड़ा ही आसान सा काम है, इसमें हमें बहुत मेहनत नहीं करनी है, सिर्फ क्या करना है, इंडिविजुअल टर्म्स का डिफरेंशिएशन करना है, ठीक है, हर एक टर्म का अलग-अलग डिफरेंशिएशन कर देना है और हमारा आंसर आ जाएगा। दूसरी बात करते हैं मल्टीप्लिकेशन की, ठीक है। तो मल्टीप्लिकेशन मतलब क्या, अगर आपको दो फंक्शन मल्टीप्लाई कर रखे हैं, जैसे y is equals to f of x into g of x, दो फंक्शन है कोई भी, एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स नाम के कोई भी फंक्शन है। अच्छा मैं एफ ऑफ एक्स लिख दूं इंटू जी ऑफ एक्स लिख दूं, या कई बार ऐसा भी लिख देता हूं कि y is equals to a into b, तो भैया कोई अंतर नहीं है, ए की जगह एफ ऑफ एक्स रख दिया, बी की जगह जी ऑफ एक्स रख दिया। ये थोड़ा सा अजीब लगता है, ये साइंटिफिक मतलब मैथमेटिकली नोटेशन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो बस ये है, इस वाले केस में हम क्या करते हैं, अगर मुझे डिफरेंशिएशन करना है तो पहले वाले टर्म का डिफरेंशिएशन, दूसरा वाला टर्म वैसा की वैसा, प्लस दूसरे वाले टर्म का डिफरेंशिएशन, पहला वाला टर्म वैसा की वैसा, ठीक है। ये आपका डिफरेंशिएशन हो गया। अगर मैं यहां दिखाऊं तो d A by d x, b वैसा की वैसा, प्लस ए ऐसा की ऐसा into d b by d x, ठीक है। ये आपका आ जाएगा d y by d x, x के साथ डिफरेंशिएशन, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा यूवी, हाँ यूवी लिख दे, ए वी लिख दे, कुछ क्या फर्क पड़ता है यार, कुछ भी लिख दे, ठीक है। एक बच्चा बोला यूवी मेथड, सेम वही बात है यार, कुछ भी लिखता रहूं, ठीक है। चल यार सवाल करते हैं। Y is equals to root x into sine x, चल ठीक है, root x into sine x कर दिया, इसको सॉल्व कर। Dy by dx निकालना है। हाउ टू अवॉइड डिस्ट्रैक्शंस, पहले तो चैट करना बंद कर, ठीक है, फिर जो बता रहे हैं उसको लिख करके सॉल्व करना शुरू कर। एक टाइम पर एक ही काम कर, दस जगह काम करेगा तो फिर काम बिगड़ेगा। बहुत बढ़िया, रक्षित का आंसर आया है, गुड गुड, वरदान, भावेश, बहुत अच्छे, ठीक है। चल भाई, रूट एक्स का डिफरेंशिएशन क्या करूंगा, एक्स की पावर वन बाई टू है, ये रूट एक्स क्या है, ये रूट एक्स है, एक्स की power one by two into sine x, तो वन बाई टू बाहर आएगा, वन बाई टू एक्स की power minus one by two, one by two में एक कम हो गया, ठीक है। साइन एक्स वैसा की वैसा प्लस अब x की पावर वन बाई टू यानी कि रूट एक्स वैसा की वैसा, साइन एक्स का डिफरेंशिएशन हो जाएगा कॉस एक्स, तो ये आ गया, इसको लिख देता हूं one upon two root x, तो sine x divided by two root x plus root x into cos x, ठीक है, root x into cos x, clear है।
तीसरा डिवीजन रूल, ठीक है, तीसरा है आपका डिवीजन रूल। तो डिवीजन रूल में क्या है, चल तो डिवीजन रूल में क्या है, अगर हमने कहा y is equals to f of x divided by g of x, दो टर्म का डिवाइड किया है, तो इस केस में हम क्या करेंगे, सबसे पहले न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन, तो f dash x into denominator वैसा की वैसा, प्लस की जगह इस बार माइनस कर देना है, इनटू न्यूमरेटर वैसा की वैसा इनटू डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन डिवाइडेड बाई डिनोमिनेटर का होल स्क्वायर, ठीक है, ये आपका डिफरेंशिएशन मिलेगा, ये आपका डिफरेंशिएशन मिलेगा। क्लियर है? सवाल करते हैं, Y is equals to x square divided by one plus x, ठीक है, x square divided by one plus x. चल तो क्या आएगा इसका डिफरेंशिएशन, dy by D x निकालना है, कैसे करें? सबसे पहले टू एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होगा, टू एक्स होगा, ठीक है, डिनोमिनेटर वैसा की वैसा, यानी कि वन प्लस एक्स वैसा की वैसा, माइनस अब एक्स स्क्वायर वैसा की वैसा, डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन, अच्छा देखना वन का डिफरेंशिएशन क्या होगा, जीरो, और एक्स का डिफरेंशिएशन हो गया वन, ठीक है, डिवाइडेड बाई डिनोमिनेटर का होल स्क्वायर, तो ये आ गया two x plus two x square minus x square divided by one plus x का होल स्क्वायर, तो ये आ गया x square plus two x, x square plus two x divided by one plus x का होल स्क्वायर। चाहो तो और थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेना, लेकिन जरूरत नहीं है, बस यहीं तक छोड़ दो, ठीक है, ये आंसर आ जाएगा। हाँ, अरे वाह, चल भाई, ठीक है, आखिरी पार्ट।
चेन रूल, और ये अब सभी चीजों को क्लब कर लेगा, ठीक है। चेन रूल बेसिकली अगर आपके फंक्शन के अंदर फंक्शन है, मतलब क्या, जैसे अगर मैंने बोला कि y is equals to f of g of x, function के अंदर फंक्शन है, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पर y is equals to, y is equals to sine of x square, ठीक है, साइन ऑफ एक्स स्क्वायर मतलब क्या, हमने अभी तक फॉर्मूला क्या पढ़ा था, साइन एक्स का पढ़ा था, अब हम क्या कर रहे हैं, साइन ऑफ एक्स स्क्वायर, मतलब कुछ भी फंक्शन साइन एक्स के अंदर एक और फंक्शन डाल दिया एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो इस केस में अगर हमें डिफरेंशिएशन करना है तो क्या करेंगे, ऐसा मान लो इसको ये कोई डब्बा है, ठीक है, अब पहले एफ ऑफ एक्स का डिफरेंशिएशन कर लो, यही कुछ एफ ऑफ एक्स है, ठीक है। तो इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है, एफ ऑफ एक्स का डिफरेंशिएशन नॉर्मली जैसा करते हैं, f of g of x बिल्कुल वैसा की वैसा, इसको अभी छेड़ना नहीं है। फिर अब अंदर वाले डब्बे को खोलो तो जी ऑफ एक्स का डिफरेंशिएशन वैसे कर दो, ठीक है। मतलब क्या, अगर मुझे यहां पर डिफरेंशिएशन करना है तो साइन ऐसा नहीं मानूंगा साइन एक्स स्क्वायर है, मैं मान लूंगा यहां पे साइन एक्स ही है। साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, कॉस एक्स। तो मैंने कहा यार यहां पर ये हो गया कॉस, और जो एक्स की जगह एक्स स्क्वायर था ये वैसा की वैसा, इसको छेड़ना नहीं है, ठीक है। इनटू, इनटू अब एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होगा, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स हो गया, तो cos of x square into two x. इस तरीके से हम डिफरेंशिएशन करते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। चल सवाल कर, differentiate following functions with respect to x। आपको दिए हुए फंक्शंस को x के साथ में डिफरेंशिएट करना है, तो y is equals to x square plus one upon x square पहला, दूसरा y is equals to x divided by x square plus a square की पावर थ्री बाई टू, ठीक है, a कोई कांस्टेंट है, ठीक है, चलिए यही दो कर। बहुत बढ़िया, गुड गुड गुड।
बहुत अच्छे। प्रिंस का सही है, गुड। आदित्य का बढ़िया आया है, ठीक है, बहुत अच्छे। आयुष गुड। अनन्या का सही आया है। एक ओनली स्टडी ड्यूरेशन ड्यूरेशन चल रहा है, क्या करेगा अभी ड्यूरेशन का? किसी को अपॉइंटमेंट दे रखा है तूने? अग्रिम का सही आया है, गुड। सेकंड वाला सॉल्व करो। सेकंड वाला पहले क्लास में भी आया है, मतलब ग्रेविटेशन चैप्टर में, और Class 12th में आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में सेम इसी तरीके का डिफरेंशिएशन देखने को मिलेगा। बहुत बढ़िया। चल यार, तो पहला टर्म का डिफरेंशिएशन बड़ा आसान है, dy by D x निकालना है। एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होगा? टू एक्स होगा, ठीक है, प्लस ये क्या है, एक्स की पावर माइनस टू, तो क्या हो जाएगा माइनस टू इंटू एक्स की पावर माइनस थ्री, ठीक है, तो ये हो जाएगा two x minus two by x cube, two x minus two by x cube, ठीक है। दूसरा ये वाला टर्म, अब जरा यहां पर ध्यान दे लेना, यहां पर क्या है, सवाल थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट कर दिया है, ठीक है, मतलब क्या डिवीजन भी है और फंक्शन थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स भी है। तो मैंने कहा अगर मुझे dy by D x निकालना है, सबसे पहले क्या करूंगा, डिवीजन रूल लगाऊंगा। न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन, x का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, इनटू डिनोमिनेटर वैसा की वैसा, x square plus a square की पावर थ्री बाई टू वैसा की वैसा, ठीक है, न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन, डिनोमिनेटर वैसा की वैसा, माइनस अब न्यूमरेटर वैसा की वैसा, डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन करना है, मतलब क्या x square plus a square की पावर थ्री बाई टू का डिफरेंशिएशन करना है। तो मैंने कहा यार अगर मुझे x square plus a square की पावर थ्री बाई टू का डिफरेंशिएशन करना है तो कैसे करूंगा? मैंने कहा सिंपल सा लॉजिक है, पहले इसको x मान लूंगा, x की पावर थ्री बाई टू का डिफरेंशिएशन कर लो, या डब्बा मान लो इसको, ठीक है, ये कुछ डब्बा मान लिया, तो डब्बे की पावर थ्री बाई टू क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा three by two x square plus a square की power three by two minus one यानी कि वन बाई टू।
इंटू, अब अंदर वाले टर्म का मैंने क्या बोला था, चेन रूल लगाना है। चेन रूल क्या होता है, पहले बाहर वाले फंक्शन का डिफरेंशिएशन करना है। तो x, ऐसा मान लो x की पावर थ्री बाई टू का डिफरेंशिएशन कर रहा हूं, तो अगर मैं x की पावर थ्री बाई टू का कर रहा हूं तो थ्री बाई टू x की पावर वन बाई टू। अब अंदर वाले टर्म का डिफरेंशिएशन, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, two x, a square, a constant है तो ए स्क्वायर का डिफरेंशिएशन जीरो। तो अब क्या आ गया, टू से टू खत्म हो गया, ये बन गया three x into x square plus a square की पावर वन बाई टू। तो x तो बाहर यही है ये, अब अंदर वाले टर्म का डिफरेंशिएशन लिख देता हूं, three x into x square plus a square की power one by two divided by denominator का स्क्वायर, तो x square plus a square की पावर थ्री बाई टू का स्क्वायर हो गया पावर थ्री। ठीक है, ये आपका डिफरेंशिएशन आ गया। क्लियर यहां तक की बात? अब इसको सिंप्लीफाई कर लेता हूं। ठीक है, अच्छा देख, x square plus x a square की power one by two, x square plus a square की पावर वन बाई टू दोनों ही जगह मुझे दिख रहा है, तो यहां से कॉमन ले लेता हूं, x square plus a square की पावर वन बाई टू कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचा, x square plus a square यहां पर बचा, माइनस यहां पर बच गया three x square divided by x square plus a square की पावर थ्री। ठीक है, तो ये बन गया a square minus two x square, और आगे जो भी है सॉल्व कर लेना, a square minus two x square divided by x square plus a square की power three minus one by two, तो टू पॉइंट फाइव यानी कि फाइव बाई टू ये बन जाएगा। ठीक है, तो ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। अब इसके आगे की कहानी तो बस खाली सॉल्व करना है ना, ठीक है, इसके आगे की कहानी में बस खाली आपको न्यूमेरिकल को सॉल्व करना है। डन। ए कांस्टेंट है बेटा, पहले ही लिखा हुआ है a is equals to constant, तो कांस्टेंट मतलब वन टू थ्री फोर इस तरीके का है, तो डिफरेंशिएशन में क्या आता है, जीरो। ठीक है, क्लियर है? चल भाई, यहां तक की बात अगर समझ में आ रही है तो मुझे फटाफट से बता दे, फिर आगे की बातें करते हैं। अगर समझ में आ रही है तो थम्स अप कर दे या हार्ट बना दे, मुझे पता चल जाएगा। क्लियर? ओके भाई, बहुत बढ़िया, गुड। चल ठीक है, तो अगर इतनी बात तुझे समझ में आ गई तो अब बात करते हैं मीनिंग ऑफ डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन का मतलब क्या है?
तो डिफरेंशिएशन के बेसिकली बेटा आपको दो मतलब दिखाई देंगे, ठीक है, पहला और दूसरा। पहला मीनिंग रेट ऑफ चेंज, कोई चीज जब बदल रही है तो किस रेट से बदल रही है, कोई चीज अगर बदल रही है तो किस रेट से बदल रही है, ये एक डिफरेंशिएशन का मतलब है। मतलब क्या, अगर मैंने कह दिया dy by dx, ठीक है, तो ये क्या है, rate of change of y with respect to time, sorry with respect to x, ठीक है। अगर मैंने कह दिया dy, अ, जैसे d आपका मान के चलो कोई dx by dt, x यहां पर डिस्टेंस है या डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है, तो rate of change of x, change of x displacement with respect to t, ठीक है, तो बेसिकली कोई चीज कितनी जल्दी जल्दी या कितनी धीमे धीमे बदल रही है वो है आपका डिफरेंशिएशन, ठीक है। जैसे मान के चलो हमारे कोई भी, कोई एक रिच पर्सन है, ठीक है, तो मान के चलो अंबानी जी हैं, तो अंबानी जी की रेट, अंबानी जी की वेल्थ हर रोज कितना बढ़ रही है या कम हो रही है, ठीक है, वो क्या है, वो डिफरेंशिएशन है, ठीक है। अंबानी जी की वेल्थ, अगर मैंने कहा कि कोई वेल्थ है, ठीक है, जो भी नंबर है, तो वेल्थ के बढ़ने या कम होने का रेट, तो D wealth by D T, ये क्या है, दिस इज दी डिफरेंशिएशन। हम बोलते हैं ना कि हर रोज 100 करोड़ बढ़ गए, हर रोज 500 करोड़ कम हो गए, ठीक है, तो ये बेसिकली डिफरेंशिएशन है। कोई चीज कितनी जल्दी जल्दी या धीमे धीमे बदल रही है वो बेसिकली क्या है, आपका डिफरेंशिएशन है। क्लियर? हम गरीब हैं, हाँ तो गरीबी की वेल्थ, अरे तो वेल्थ इसका मतलब ये थोड़ी कि अंबानी जी की नाप सकते हो, अबे तुम गरीब हो तुम्हारा अपनी भी नाप लो ना। मैंने कब बोला कि नहीं सर, सर ये तो इस मैथ्स ऐसा थोड़ी है कि नहीं नहीं अंबानी जी की वेल्थ है तो, तो लूंगा अंदर, नहीं तो नहीं लूंगा, ऐसा थोड़ी होता है यार। गरीब हो तो तुम्हारी अपनी गरीबी की रेट नाप सकते हो बे, ठीक है। हाँ, दूसरा मतलब है ग्राफिकल मीनिंग, ठीक है, ग्राफिकल मीनिंग पहला क्या बताता है, रेट ऑफ चेंज, और दूसरा है ग्राफिकल मीनिंग। ग्राफिकल मीनिंग क्या बताता है, किसी भी फंक्शन का, किसी भी, कोई भी अगर एक फंक्शन है, इस फंक्शन पर मैं टेंजेंट डाल दूं, इस फंक्शन पर अगर मैंने कोई टेंजेंट डाल दिया, उस टेंजेंट का slope tan theta is equals to D Y by D X, ठीक है, तो किसी भी फंक्शन का स्लोप, टेंजेंट का स्लोप, ये आपको डिफरेंशिएशन देता है, ठीक है। तो ग्राफिकल मीनिंग क्या है, स्लोप ऑफ टेंजेंट।
ठीक है, तो अगर मुझे टेंजेंट का स्लोप निकालना है तो भी डिफरेंशिएशन करके निकाल दूंगा, और अगर मुझे फंक्शन निकालना है कि कोई चीज कितनी जल्दी जल्दी या धीमे धीमे बदल रही है तो वहां पर भी मैं डिफरेंशिएशन यूज करता हूं। ठीक, बहुत बढ़िया। अच्छा, हम्म, हाँ, अब क्या बोल रहा है सर, ए कांस्टेंट है तो चेन रूल से पूरा जीरो नहीं हो जाएगा। कांस्टेंट मल्टीप्लिकेशन में थोड़ी है बेटा, कांस्टेंट एडिशन में है। X square plus a square है तो एक्स स्क्वायर का differentiation two x, a square का डिफरेंशिएशन जीरो, और प्लस में है तो भैया zero, two x plus zero तो टू एक्स ही हो जाएगा ना बेटा। ठीक है, चल यार दूसरी चीज अब इसमें बात करते हैं डबल डिफरेंशिएशन। तो डबल डिफरेंशिएशन क्या होता है? बेसिकली जो भी आपका डिफरेंशिएशन है उसका भी आप डिफरेंशिएशन कर लो। तो dy by D x का भी डबल डिफरेंशिएशन, ठीक है, d two y by d x square, ठीक है। ये क्या बताता है? ये बताता है डिफरेंशिएशन किस रेट से बढ़ रहा है या कम हो रहा है। तो क्या बताता है? तो डबल डिफरेंशिएशन बताता है डिफरेंशिएशन के बढ़ने या कम होने का रेट, ठीक है। तो डबल डिफरेंशिएशन बताता है आपको कि डिफरेंशिएशन किस रेट से बढ़ रहा है या कम हो रहा है। जैसे अगर मैंने कहा y is equals to x cube है तो इसका पहला डिफरेंशिएशन हो जाएगा dy by d x three x square. एक और बार डिफरेंशिएशन कर दो d two y by d x square, तो ये क्या हो जाएगा सिक्स एक्स। तो ये बात dy by D x क्या बता रहा है कि एक्स क्यूब किस रेट से बढ़ रहा है या कम हो रहा है, और डबल डिफरेंशिएशन किस रेट से बता रहा है कि ये, ये डिफरेंशिएशन बढ़ रहा है या कम हो रहा है, ठीक है। अब इसका एप्लीकेशन कहां आता है? तो इसका एप्लीकेशन आता है ग्राफ्स में, इसका एप्लीकेशन आता है मैक्सिमा और मिनिमा में, ठीक है। मतलब क्या, अगर मैंने आपको बोला कि कोई ग्राफ आपको प्लॉट करना है या आपको ये बताना है कि डिफरेंशिएशन कैसा होगा, डबल डिफरेंशिएशन किस तरीके का होगा, ठीक है, तो बहुत ज्यादा काम आता है मैक्सिमा एंड मिनिमा में।
ठीक है, तो डिफरेंशिएशन का बहुत ज्यादा यूज आता है मैक्सिमा मिनिमा फाइंड करने में। कोई चीज अगर मैक्सिमम या मिनिमम है वो कैसे निकालते हैं, तो भैया क्या करोगे, मैंने कहा जब भी कोई चीज मैक्सिमम या मिनिमम है, जैसे फॉर एग्जांपल ये आपका फंक्शन है, ठीक है। अब देख यार, मैंने कहा यहां पर स्लोप कैसा है, यहां पर dy by D x कैसा है, तो यहां पर आप देखोगे तो इस जगह dy by D x positive है, ठीक है, तो dy by D x कैसा है, पॉजिटिव है। सबसे पहली चीज, जब मुझे मैक्सिमा या मिनिमा ढूंढना है तो मैक्सिमा पर डिफरेंशिएशन कैसा रहेगा, dy by D x क्या आएगा, तो यहां पर मैक्सिमा पर dy by D x zero आएगा। मिनिमा पर भी, यहां पर भी dy by D x zero आएगा। तो चाहे मैं मैक्सिमा लिखूं चाहे मैं मिनिमा लिखूं, दोनों ही जगह पर क्या आएगा, डिफरेंशिएशन जीरो आएगा, ठीक है। लेकिन एक अंतर है, जब मैं डिफरेंशिएशन की बात करूं तो डिफरें-, अब देखो, अब पता कैसे चलेगा कि कोई चीज मैक्सिमम है या मिनिमम है, ठीक है, हमें कैसे पता चलेगा कि कोई फंक्शन मैक्सिमम है या मिनिमम, क्यों, दोनों ही जगह डिफरेंशिएशन जीरो है, ठीक है। तो मैंने कहा यार अगर मैं डबल डिफरेंशिएशन देख लूं, ठीक है, यहां पर देख dy by dx positive, यहां पर जब मैंने देखा तो dy by dx क्या आया है, नेगेटिव आया है। तो देखना यार, डिफरेंशिएशन पहले पॉजिटिव था, फिर जीरो हुआ, फिर नेगेटिव हो गया। तो जब डिफरेंशिएशन पॉजिटिव जीरो फिर नेगेटिव हो रहा है, इसका मतलब है डिफरेंशिएशन आपका कम हो रहा है। तो मैक्सिमा पर डबल डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, मैक्सिमा पर आपका डबल डिफरेंशिएशन नेगेटिव हो जाएगा, मिनिमा पर डबल डिफरेंशिएशन क्या हो जाता है, पॉजिटिव। तो कोई फंक्शन मैक्सिमम है या मिनिमम है, ये कैसे पता करते हैं, ये पता करते हैं कि कब ये चीज मैक्सिमम हो रही, कब पॉजिटिव है और कभी नेगेटिव है। क्योंकि जब मैं यहां पर देखूंगा तो देख यहां पर स्लोप कैसा है, तो यहां पर dy by dx negative है और यहां पर जाने पर dy by dx क्या हो गया है, पॉजिटिव हो गया है। तो डिफरेंशिएशन क्या हो रहा है, डिफरेंशिएशन बढ़ रहा है। तो जब डिफरेंशिएशन बढ़ रहा है तो डबल डिफरेंशिएशन क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, ठीक है। तो मैक्सिमा और मिनिमा के बीच में हम इस तरीके से अंतर पता करते हैं। क्लियर है बेटा, पढ़ ले यार, ठीक है। चल यार, जैसे इसको मैं कुछ एग्जांपल के तौर पे बताता हूं।
A 100 meter wire is used to fence a rectangular plot. Find maximum area that can be fenced by the wire. ठीक है, ये आपको बताना था। चल भाई, ठीक है, तो बेसिकली आपको यहाँ पर क्या था, आपके पास एक 100 मीटर का वायर दिया था, इस वायर से आपने क्या किया है, प्लॉट की फेंसिंग करनी है। ठीक है, और अब आपको ये बताना था कि इसका मैक्सिमम एरिया कितना फेंस कर सकते हैं। ट्राई करो। ठीक है, option A 2500 metre square, option B 625 metre square, option C हमें नहीं पता। चल जा, चलो ठीक है, पोल एक बार ट्राई करता हूँ, मुझे श्योरिटी नहीं है पोल काम करेगा या नहीं करेगा। ठीक है, चल कोशिश करते हैं, शायद पोल काम कर जाए। बहुत बढ़िया।
चल यार, ठीक है, आपके पास क्या है, एक कोई फेंस है, कोई रेक्टेंगुलर फेंस है, ठीक है, एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है। इस प्लॉट को आपको बाउंड्री करनी है। फेंसिंग का मतलब होता है बाउंड्री कर देना। आपको फेंसिंग का मतलब है इस तरीके से चारों तरफ आपको बाड़ लगानी है, यानी कि फेंसिंग कर दी है, ठीक है। तो जब आपको फेंसिंग करनी है तो पेरीमीटर कितना हो जाएगा, तो मैंने कहा यार पेरीमीटर तो 100 मीटर हो जाएगा, तो एल और बी अगर लेंथ है तो 2 times L plus B, this will be equals to 100 metre. तो एल प्लस बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, 50 के बराबर हो जाएगी, ठीक है। अब जरा ध्यान से सुनना, क्या निकालना है आपको, मैक्सिमम वैल्यू या मिनिमम वैल्यू निकालनी है। अब देख, मैंने कहा यार एल प्लस बी मुझे चाहिए 50 मीटर, ठीक है, और अगर मुझे इसका मैक्सिमम एरिया चाहिए तो एरिया क्या होता है, तो इस वाले, इस वाले, अ, प्लॉट का जो एरिया होगा, ये एरिया, तो area A is given by L into B. Area A क्या हो जाएगा, लेंथ इनटू ब्रेड्थ, ठीक है। अच्छा मुझे पता है एल प्लस बी ये है 50 है, तो क्यों ना मैं एक काम करूं, बी को मैं लिख देता हूं 50 माइनस एल, ठीक है। यहां पर मेरे पास दो वेरिएबल है, लेंथ इनटू ब्रेड्थ। मैंने एक काम किया, मैंने कहा दो वेरिएबल की जगह हम क्या करते हैं, एक ही वेरिएबल कर दें, तो बी को मैंने लिख दिया 50 माइनस एल, तो एरिया क्या आ गया, 50 एल माइनस एल स्क्वायर, ये आ गया मेरा एरिया। अब इसने क्या बोला है, ठीक है, सवाल में पढ़ना, देख सवाल में बोला है, आपको सवाल में ही ये हिंट मिल जाएगी, ठीक है। अ, find maximum area that can be fenced, तो आपको मैक्सिमम एरिया चाहिए, एरिया मैक्सिमम या मिनिमम कब होगा, ठीक है। तो मैंने कहा एरिया जब मैक्सिमम होगा तो व्हेन ए इज मैक्सिमम, जब एरिया मैक्सिमम होगा तो D A by D L, क्योंकि एक ही टर्म है, D A by D L क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, इसका डिफरेंशिएशन जीरो आ जाएगा। तो बताओ यार 50L माइनस एल स्क्वायर का डिफरेंशिएशन, 50L का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, 50 माइनस एल स्क्वायर का हो गया 2L, तो ये कितना आ गया?
Two L is equals to fifty, L की वैल्यू आ गई 25 मीटर। अब अगर लेंथ, यानी कि जब लेंथ 25 मीटर है, जब लेंथ 25 मीटर है तब एरिया क्या होगा, मैक्सिमम होगा। ठीक है, कोई फंक्शन मैक्सिमम कब होता है, तो यहां पर y मैक्सिमम तब होगा, y मैक्सिमम तब होगा जब इसका डिफरेंशिएशन जीरो हो रहा है। ठीक है, तो हमारे पास यहां पर एरिया है, मैंने कहा एरिया मैक्सिमम, अरे यार यहां पर मेरे पास एरिया है, तो किसी फंक्शन का एरिया क्या है, L इंटू बी, मैंने कहा सबसे पहले तो L के टर्म में लिख दिया। अब ये वाला फंक्शन एरिया मैक्सिमम कब होगा, तो ये एरिया मैक्सिमम तब होगा जब dA बाई dl क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो dA बाई dl जीरो, वो कब मिल रहा है, L 25 पर मिल रहा है, तो 25 मीटर पर मैक्सिमम एरिया मिल रहा है। ठीक है, तो मैंने कहा मैक्सिमम एरिया कितना हो जाएगा, तो maximum area is equals to length अगर 25 हो गई तो ब्रेड्थ भी शायद 25 ही हो रही है, 50 बी क्या है, 50 माइनस एल, तो बी भी 25 हो गया, तो 25 इंटू 25 यानी कि 625 मीटर स्क्वायर। आंसर आ गया है ऑप्शन बी। ठीक है, अरे वाह, चलो बहुत बढ़िया, ऑप्शन बी हमारा आंसर आ गया। क्लियर है? हाँ, कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर कॉमन सेंस का सवाल है। कॉमन सेंस इसीलिए क्योंकि सिमेट्री वाली जगह पर बनता है। याद करो 25 25 स्क्वायर पर मैक्सिमम एरिया बनेगा। बहुत बढ़िया, ठीक है, चलो यार एक और सवाल करके दिखाओ फिर। Potential energy U varies with x as u is equals to, uh, 6x minus x square. Find x where u is minimum. ठीक है, चल सॉल्व करो और इंटीजर टाइप क्वेश्चन है। चल बहुत बढ़िया, गुड। ओके चल यार, तो यहाँ पर मुझे u दिया हुआ है, इसने बोला है कहाँ पर u मिनिमम होगा, तो मैंने कहा u मिनिमम होने के लिए du by dx for u to be minimum, जब u मिनिमम होगा du by dx कितना होगा, जीरो होगा, यानी कि du by dx क्या हो गया, six minus two x zero हो गया, x की वैल्यू तीन पर u मिनिमम आएगा। अच्छा मैक्सिमम भी हो सकता है सर, मैंने कहा डबल डिफरेंशिएशन करके देख, चेक कर, तो डबल डिफरेंशिएशन क्या आएगा, खाली माइनस टू आर, खाली क्या आ रहा है, डबल डिफरेंशिएशन अगर मैं करूँगा six x minus x square, ये मिनिमम नहीं मैक्सिमम आ रहा है ना, d u by d two u by d x square, ठीक है, ये क्या आ गया, माइनस टू आ गया, तो ये मैक्सिमम है, मिनिमम नहीं है यार, ठीक है, मैक्सिमम है, डबल डिफरेंशिएशन नेगेटिव है ना, हाँ, तो मैक्सिमम आएगा, मिनिमम नहीं आएगा। चल भाई, और वैसे भी हाँ क्वाड्रेटिक इक्वेशन लेकिन उल्टी है, ठीक है, x इक्वल्स टू थ्री, बहुत बढ़िया, ठीक है, x इक्वल्स टू थ्री पर क्या आ रहा है, पोटेंशियल एनर्जी आपकी मैक्सिमम आ रही है, मिनिमम नहीं है, मुझे मैंने ध्यान नहीं दिया, ठीक है। चल यार, समझ में आई बात। अब बात करते हैं, ठीक है, इंटीग्रेशन के बारे में। पोल बेटा यहीं पर आता है, ठीक है, पोल बेसिकली चैट ही आपका पोल है, आपको चैट में ही आंसर देने हैं, ठीक है, चैट में जो आप आंसर देते हो वही आपके पोल में काउंट होते हैं, ठीक है। चल यार, तो इंटीग्रेशन के बारे में अब बात करते हैं, जिस तरीके और जैसे आपका डिफरेंशिएशन बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक उसी तरीके से इंपॉर्टेंट, अ, इंटीग्रेशन भी उतना ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। हम्म।
चल ठीक है, तो इंटीग्रेशन क्या है बेसिकली? इंटीग्रेशन के दो मतलब होते हैं फिर से। पहला, छोटी छोटी चीजों को जोड़ना, और दूसरा एरिया अंडर कर्व। ठीक है, तो इंटीग्रेशन अगर आपने डिफरेंशिएशन पढ़ लिया तो आपको इंटीग्रेशन अपने आप आता है। ठीक है, अगर आपने डिफरेंशिएशन पढ़ लिया तो आपको इंटीग्रेशन अपने आप आता है। ये क्या है बेसिकली? डिफरेंशिएशन का उल्टा, डिफरेंशिएशन का उल्टा सोचना है बेसिकली आपको। ठीक है, आपको बेसिकली डिफरेंशिएशन का उल्टा सोचना है। आ, एक बच्चा बोल रहा है sir what is the difference between gradient and differentiation. ठीक है, ग्रेडियंट और डिफरेंशिएशन में कोई फर्क नहीं, ग्रेडियंट भी रेट ऑफ चेंज ही है, बस रेट ऑफ चेंज ग्रेडियंट किसी एक दो फंक्शन के बीच में होता है। ठीक है, तो कोई अंतर नहीं है। ठीक है, वो भी ग्रेडियंट ही है। चल, तो इंटीग्रेशन का उल्टा सोचना है बेसिकली। इंटीग्रेशन क्या है? डिफरेंशिएशन का उल्टा सोचना है। अगर आपको डिफरेंशिएशन आता है तो आपको इंटीग्रेशन करना भी आता है। जैसे कि अगर मैंने बोला कि आपके पास फंक्शन है, हम्म, किसी चीज का मैंने डिफरेंशिएशन बोल दिया, मैंने कहा dy by D x अगर किसी फंक्शन का डिफरेंशिएशन है टू एक्स, ठीक है, कोई फंक्शन है जिसका डिफरेंशिएशन टू एक्स है, तो बोलो आपको y क्या होगा। अगर मैंने आपको किसी फंक्शन का डिफरेंशिएशन दे दिया और मैंने आपसे पूछ लिया कि y क्या होगा, आपको बस उल्टा सोचने के लिए मैंने मजबूर किया है। ठीक है, तो बोलो यार क्या होगा, आपने तुरंत बताया, बहुत बढ़िया। क्रिश का आंसर बिल्कुल सबसे पहले आया, योगेश गुड, निरंकार, हाँ एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स होता है, आपने तुरंत बोल दिया। ठीक है, तो मतलब क्या, अगर एक्स स्क्वायर का, अगर एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स होता है, अगर एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स होता है तो टू एक्स का इंटीग्रेशन आपका क्या होगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से हम बेसिकली इंटीग्रेशन करते हैं। इंटीग्रेशन क्या है, डिफरेंशिएशन का उल्टा होता है। ठीक है, तो मैंने कहा कि अगर, अगर y is equals to, ठीक है, x की पावर n का डिफरेंशिएशन क्या होगा, N x की पावर n माइनस वन, तो n इंटू एक्स की पावर n माइनस वन का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, y इक्वल्स टू एक्स की पावर n हो जाएगा। कहने का मतलब यह है इंटीग्रेशन में आपको डिफरेंशिएशन से उल्टा सोचना है, ठीक है। चल भाई, तो पहली चीज तो मैं ये कुछ एक एग्जांपल दूंगा कि आप बिना फॉर्मूले के इंटीग्रेशन करके बताएं, ठीक है, बिना फॉर्मूले के। अभी फॉर्मूला मत लगाना, मुझे पता है तुम लोगों को फॉर्मूले याद है, ठीक है, बिना फॉर्मूले के इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। किस फंक्शन का डिफरेंशिएशन, किस फंक्शन का डिफरेंशिएशन cos x होता है, बोलो। हाँ, sin x का डिफरेंशिएशन cos x होता है। तो इसी को अब हम लिख देते हैं कि cos x इंटू dx का integration this is equals to sin x, ठीक है। अब बता किसका इंटीग्रेशन, किसका डिफरेंशिएशन एक्स स्क्वायर होता है। अब सोच किस फंक्शन का डिफरेंशिएशन एक्स स्क्वायर होगा, y क्या रखूं, ठीक है, क्या रखूं, अब बता। 2x नहीं होगा, एक मिनट, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन नहीं करने को बोल रहा हूं, ध्यान से सुन मेरी बात, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करने को नहीं बोल रहा हूं, मैं क्या पूछ रहा हूं, किसका डिफरेंशिएशन एक्स स्क्वायर होगा। मैं तो इससे वो फंक्शन बोल रहा हूं जिसका डिफरेंशिएशन एक्स स्क्वायर होगा। तो अगर मैं यहां पर एक्स क्यूब रख देता हूं तो एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन क्या होता है सर, थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है, लेकिन यहां तो थ्री है नहीं, तो क्या करूं, थ्री का डिवाइड कर देता हूं, तो एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन थ्री एक्स स्क्वायर, तीन से तीन कट जाएगा तो क्या बचेगा, खाली एक्स स्क्वायर। तो एक्स क्यूब बाई थ्री का डिफरेंशिएशन होगा एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन ये होता है एक्स क्यूब बाई थ्री, ठीक है। और इसी के बेसिस पर हमने इंटीग्रेशन के रूल्स बनाए हैं, ठीक है, सिर्फ इसी रिवर्स साइकोलॉजी के बेसिस पर, सिर्फ इसी रिवर्स साइकोलॉजी के बेसिस पर हमने इंटीग्रेशन के रूल्स बनाए हैं, ठीक है। जैसे फॉर्मुलेज मैं आपके सामने लिख रहा हूं, y इज इक्वल्स टू, ठीक है, x की पावर n इंटू डी एक्स का इंटीग्रेशन, ठीक है, x की पावर n इंटू डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या आएगा, ठीक है, x की पावर n प्लस वन, एक पावर बढ़ा दी, divided by n plus one, ठीक है। हाँ, एक बच्चा बोल रहा है सर कांस्टेंट ऐड कर दीजिए सभी में, चल भाई ले, कर दिया, डन। ठीक है, बिल्कुल सही बोल रहा है, कांस्टेंट ऐड कर देना चाहिए। क्यों कांस्टेंट ऐड कर देना चाहिए? क्योंकि कांस्टेंट डिफरेंशिएशन में खत्म हो जाता है, प्लस सी। अरे वाह, अब तुम लोगों को तो याद है यार बात है। ठीक है, तो कांस्टेंट प्लस सी ऐड कर देना है। चल भाई, तो मैं कुछ रूल्स आपके सामने इंटीग्रेशन के लिख रहा हूं। Y equals to x की पावर n हो गया है, y is equals to sine x का इंटीग्रेशन, तो ये होगा माइनस कॉस एक्स। ठीक है, y is equals to cos x का integration sin x, sec square x का integration tan x, cosec x, cot x का integration minus cosec x, sec x, tan x का integration sec x, cosec square x का minus cot x, one upon x का इंटीग्रेशन log x, e की पावर x का इंटीग्रेशन e की पावर x। ठीक है, लिखना चाहो तो लिख दो, a की पावर x का इंटीग्रेशन a की power x divided by log a। ठीक है, तो ये कुछ रूल्स हैं, ये सभी के इंटीग्रेशन के रूल्स हैं, फॉर्मूलेज हैं। एक बच्चा बोल रहा फॉर्मूले भूल गया, उसी लिए तो मैं लिखवा रहा हूँ फॉर्मूले। ठीक है, भूल गए तो कोई बात नहीं, हालांकि देख भूल जाता है तो डिफरेंशिएशन के फॉर्मूले याद है तो इंटीग्रेशन के अपने आप याद है। ठीक है, आरएचएस का डिफरेंशिएशन करेगा तो अपने आप एलएचएस मिलना ही मिलना है, चेक कर लेना। ठीक है, तो भूल गया तो घबरा मत, अपने आप दोबारा से याद भी आ जाएंगे। क्लियर है? चल भाई, अरे भूलने के लिए तो लिखवाए हैं तुझे, तू क्यों टेंशन ले रहा है? मुझे पता है, मुझे पता है तू भूल गया होगा, ठीक है, तो उसी के लिए मैं तेरे को ये यहाँ पे फॉर्मुलेस दोबारा से लिखवाए हैं, ठीक है। मुझे पता है तू भूलेगा। Class 12th में बेटा अब आएगा ना, तो वहां पर बार बार इंटीग्रेशन का यूज आने वाला है, तो इंटीग्रेशन का यूज आएगा तो वहां पर हमको ये फॉर्मुलेस दोबारा से देखने पड़ेंगे, ठीक है। चल भाई, तो अगर इतनी बातें याद आ रही हैं तो अब कुछ रूल्स बता देता हूं। तो पहला, एडिशन स्लैश सब्ट्रैक्शन। जब आपको दो फंक्शन दिए हैं f of x plus g of x और इन दोनों का इंटीग्रेशन करना है, तो बेसिकली क्या करोगे, एफ ऑफ एक्स का अलग इंटीग्रेशन कर दो और जी ऑफ एक्स का अलग इंटीग्रेशन कर दो, ठीक है। प्लस कर दूं या माइनस कर दूं एक ही बात है। तो एडिशन और सब्ट्रैक्शन में क्या करना है, दोनों ही फंक्शंस का अलग-अलग इंटीग्रेशन कर देना है और चिंता नहीं करनी है। क्लियर है? ठीक है। इंटीग्रेशन में प्रोडक्ट रूल, डिवीजन रूल जैसे रूल्स नहीं होते हैं, ठीक है। बस एक और रूल बताता हूं, ठीक है। दूसरा है आपका y is equals to, y is equals to f of, अगर मैंने कहा कि f of, अच्छा ऐसे सोचते हैं, ठीक है, अगर f of x का इंटीग्रेशन g of x है, ठीक है, अगर f of x का इंटीग्रेशन g of x है, then, then f of a x plus b का इंटीग्रेशन होगा g of a x plus b और x का कोफिशिएंट का डिवाइड कर देना है, ठीक है, x के कोफिशिएंट का डिवाइड कर देना है। चल भाई क्या करना है, अगर मैंने कहा f of a x plus b कुछ इंटीग्रेशन है तो इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, g of a x plus b divided by a। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैंने बोला कि थ्री एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर का इंटीग्रेशन करना है आपको, ठीक है। देखिएगा थ्री एक्स माइनस वन के होल स्क्वायर का आपको इंटीग्रेशन करना है, तो क्या करूंगा, देख भाई ये क्या है, ए एक्स प्लस बी इस टाइप का है, मतलब क्या इसमें लीनियर है, ठीक है। तो क्या करूंगा, मैंने कहा x three x minus one का होल स्क्वायर, तो थ्री एक्स माइनस वन का होल क्यूब बाई थ्री, पहले तो ये कर दिया। एक्स की पावर एन का, इसको मान लिया एक्स, एक्स की पावर एन का इंटीग्रेशन क्या होता है, एक पावर बढ़ा दिया और उसी पावर का डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब इस पूरे टर्म में डिवाइड कर दीजिए जो भी इसका कोएफिशिएंट है, तो इसका कोएफिशिएंट क्या है तीन, तो इसी तीन का डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा थ्री एक्स माइनस वन का whole cube divided by three into three nine हो जाएगा प्लस सी, ठीक है। हाँ, तो लास्ट वाले टर्म में मैंने इसका तीन का डिवाइड कर दिया, बस इतना सा कहानी और नहीं रचनी है, बाकी सारी की सारी बातें बिल्कुल सेम है, ठीक है। चल भाई तो सवाल सॉल्व कर। हम्म।
हो गया? चल भाई, साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है? कॉस एक्स, और कॉस एक्स में क्या करूंगा, इसमें यहां पे टू है तो टू का डिवाइड कर दूंगा, ठीक है, आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, टू का डिवाइड कर दिया। डिंग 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 डिंग। बहुत सारे बच्चों ने इस सवाल में कॉमन मिस्टेक करी है। पहली कॉमन मिस्टेक, साइन एक्स का इंटीग्रेशन कॉस एक्स नहीं होता है, साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस एक्स। तो sine x two x plus one का अगर मैं इंटीग्रेशन कर रहा हूं तो minus of cos two x plus one, और अब दो का डिवाइड करूंगा, आंसर आएगा ऑप्शन डी। ठीक है, देख ले आराम से, साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है कहां गया, साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस एक्स। अरे डिफरेंशिएशन से चेक कर, कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स होता है तो एक माइनस और लगाना पड़ेगा, साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस एक्स। ठीक है, बहुत सारे बच्चों ने कॉमन मिस्टेक करी होगी, मेरा ये अंदाजा बोलता है कि तुम में से काफी सारे बच्चों ने गड़बड़ करी है। देखें 73% का सही आया तो, तो फिर भी बहुत सही स्कोर है यार। ठीक है, थर्टीन थर्टीन तो चलता है, मतलब काफी सारे बच्चों ने सही सॉल्व किया, गड़बड़ कम करी। कमाल है यार, मतलब तुम तो खिलाड़ी निकले। सर पोल नहीं आ रहा है। बेटा पोल आपका यूट्यूब चैट में डायरेक्ट आपका एम्बेडेड है, तो यूट्यूब के चैट में आपको ए बी सी डी बस जवाब देना है और आपके पोल वहीं से आ रहे हैं। ठीक है, हम्म, स्कोरबोर्ड, फैजल गेमिंग, ठीक है, आदित्य झा, सौरभ गुड, गौरव, वेदिका, बिट्टू, अंशित, शुभम, बहुत बढ़िया। अबे तुम लोग गेम ही खेलते रहते हो क्या? सारे नाम गेमिंग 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 दिखते रहते हैं अबे, सबने यूट्यूब अकाउंट बना रखे हैं गेमिंग के लिए।
<laughs> गेम खेलो, गेम में खेलने में दिक्कत नहीं है, ठीक है, बट मुझे लगता है कि अभी वो सही टाइम नहीं है गेमिंग का। कॉलेज में पता है ना प्रोफेशनली गेमिंग होती है, ठीक है, गेमिंग क्लब्स बने हुए होते हैं जहां पर आपके बस बेसिकली काम ही, अ, बच्चे होते हैं जो गेम ही खेलते रहते हैं पूरे दिन। टूर्नामेंट्स होते हैं प्रोफेशनली, जैसे पबजी वगैरह के टूर्नामेंट्स होते हैं, बिल्कुल उसी लेवल पर। हाँ चलो ठीक है, तो ये है आपका सवाल, किसी भी फंक्शन का आपको इंटीग्रेशन करना है। तीसरा अगर मैं रूल बताऊं तो ये काफी जगह काम आता है, इट इज सब्स्टिट्यूशन मेथड। जब सवाल कभी-कभी ऐसा होगा, ठीक है, आपको यहां पर इस तरीके का फंक्शन देगा, f of x, f of g of x function बना देगा, ठीक है। अगर एफ ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन जो है लेटेस्ट से वो कुछ है एच ऑफ एक्स, कुछ एच फंक्शन है, ठीक है, मतलब ये मैं केवल एक बेसिक लिख रहा हूं। अगर एफ ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन है एच ऑफ एक्स, ठीक है, तो अगर मैंने कहा कि f of g of x दे दिया, मतलब फंक्शन के अंदर आपको फंक्शन दे दिया, लेकिन साथ में इसका डिफरेंशिएशन भी दे दिया, तो इसका इंटीग्रेशन बिल्कुल नॉर्मली वैसे ही कर देना जैसा पहले करते थे, h of g of x कर देना और सॉल्व कर देना, ठीक है। इसको एग्जाम्पल से समझाता हूं, ज्यादा बेटर समझ में आएगा। ये तो भैया गणित की भाषा है, ठीक है, तो गणित की भाषा से घबरा मत, मैं तुझे एग्जाम्पल देता हूं तो एग्जाम्पल से तुझे तुरंत समझ में आ जाएगा किस तरीके से मैं बात कर रहा हूं। जैसे अगर मैंने कहा कि sine of x square x into d x, इसका आपको इंटीग्रेशन करना था, x into sine of x square into d x, ठीक है। तो मैंने कहा यार इसका इंटीग्रेशन करना है, तो सबसे पहले देख sir sine of x square का तो इंटीग्रेशन हमने देखा ही नहीं है, ठीक है, हमने किसका इंटीग्रेशन देखा है, साइन एक्स का देखा है। तो मैंने कहा एक काम कर, पहले ही देख यहां पर, अगर मैं एक्स स्क्वायर को यहां पर कुछ टी मान लूं, एक्स स्क्वायर को टी मान लूं, तो मैंने कहा यार एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, टू एक्स डी एक्स होता है, टू एक्स डी एक्स होता है। तो अगर मैंने एक्स स्क्वायर को टी माना तो ये क्या बन जाएगा, साइन टी बन जाएगा, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर को मैंने क्या माना है, टी माना है, तो इसका डिफरेंशियल क्या होगा, टू एक्स डी एक्स, ये क्या हो जाएगा, dt। ध्यान से सुन, मैं डिफरेंशिएशन नहीं बोल रहा, डिफरेंशियल बोल रहा हूं। एक्स स्क्वायर का डिफरेंशियल क्या होगा, two x into d x, इसका क्या होगा, dt। अब मैंने कहा यार डिफरेंशियल में मेरे पास x और dx तो ऑलरेडी अवेलेबल है, x और dx तो ऑलरेडी अवेलेबल है। मैं इसको क्या लिख रहा हूं, मैं इस वाले टर्म को ऐसा लिख रहा हूं, sine of x square into x dx, ठीक है। तो अगर मैं साइन ऑफ एक्स स्क्वायर को, अगर मैंने एक्स स्क्वायर को t मान लिया तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा साइन t, ठीक है। और मैंने कहा x dx यानी कि dt मेरे पास बस अवेलेबल है, ठीक है। अगर मैं बस दो का मल्टीप्लाई और दो का डिवाइड कर दूं, अगर मैंने दो का मल्टीप्लाई दो का डिवाइड कर दिया तो जैसे ही मैंने इसको dt माना तो ये टू एक्स डी एक्स क्या बन गया, ये dt बन गया, तो इसको मैंने लिख दिया dt, ठीक है। साइन टी का डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन क्या होता है, माइ, माइनस कॉस टी, ठीक है, तो minus cos t by two plus c. अब टी की वैल्यू वापस छाप दे तो ये बन जाएगा minus cos of x square by two plus c, ठीक है, minus cos of x square by two plus c. कुछ बच्चे बोल रहे हैं नहीं चमका, कुछ बच्चे बोल रहे हैं रिपीट, ठीक है। मैं रिपीट करता हूं, ध्यान से सुन। फंक्शन इस बार देख, सिंपल फंक्शन तो तू आराम से कर लेता है। क्या होता है सर, हमें फॉर्मूला देखना होता है, फॉर्मूले से हम इंटीग्रेशन कर लेते हैं, ठीक है। अब तुझे कभी-कभी ऐसे स्पेशल फॉर्म देगा, हर, हर इंटीग्रेशन नहीं कर पाएगा तू, ठीक है, लेकिन कई बार ऐसा स्पेशल फॉर्म देगा जहां पर फंक्शन में किसी टर्म का डिफरेंशिएशन, फंक्शन के किसी टर्म का डिफरेंशिएशन यहीं पर दिख जाएगा। जैसे साइन ऑफ एक्स स्क्वायर का, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, टू एक्स होता है। तो मैंने कहा सर यहां पे एक्स डी एक्स दिख रहा था, टू की कमी थी, तो टू का तो मल्टीप्लाई डिवाइड हम कर ही लेते हैं, ठीक है। तो मैंने क्या किया, टू एक्स डी एक्स करके यहां पर लिख दिया। अब देखना यार, अगर आपने एक्स स्क्वायर को, अगर आपने एक्स स्क्वायर को टी मान लिया, अगर आपने एक्स स्क्वायर को टी मान लिया तो इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है, टू एक्स डी एक्स डिफरेंशियल होता है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, dt। मैंने कहा मुझे इंटीग्रेशन करना है ना, मुझे सुंदर फॉर्म में बनाना है, तो अगर मैंने एक्स स्क्वायर को टी माना तो इसका डिफरेंशियल यहां पर अवेलेबल है, तो ये क्या हो जाएगा, साइन टी, और ये क्या हो जाएगा, dt। अब ये तो नोन फॉर्म में बन गया। साइन टी का इंटीग्रेशन क्या होता है सर, माइनस कॉस टी, ठीक है, तो माइनस कॉस टी, अब टी की वैल्यू वापस छाप दी, इंटीग्रेशन कर दिया।
कहने का मतलब यह है आपको फंक्शन का इंटीग्रेशन वहीं कहीं दिख जाएगा, ठीक है। मैं एक और एग्जांपल लेकर के दिखाता हूं, ठीक है। अच्छा, ये ढूंढना पड़ेगा, ये दिमाग वाला गेम है, ठीक है। ये बेसिकली वो चीज है कि यार कि आपको कोई चीज ढूंढनी है, ठीक है, सब दिए हुए सवाल में आपको वो जुगाड़ ढूंढनी है। सर टू कैसे आया? टू बेटा ऐसे आया, देख अरे यहां पर टू सवाल में नहीं था ना, तो दो का मल्टीप्लाई दो का डिवाइड खुद से करना पड़ेगा ना मुझे, तभी तो टू एक्स डी एक्स बनेगा। मेरे पास सवाल में खाली एक्स डी एक्स था, टू मिसिंग था, तो मैंने कहा अबे कोई बात नहीं, दो का मल्टीप्लाई कर दे, दो का डिवाइड कर दे, ठीक है। तो अब ये टू एक्स डी एक्स बन गया, ये डी टी हो गया, और वो वन बाई टू बाहर रह गया बेचारा, ठीक है। चल मैं एक और एग्जांपल लेता हूं, आपको ज्यादा बेटर समझ में आएगा। X divided by x square plus one dx का इंटीग्रेशन, ठीक है। ये थोड़े से अच्छे लेवल के इंटीग्रेशन हैं, ठीक है। आप इंटीग्रेशन के बारे में Class 12th में बहुत डेप्थ में मैथ्स में पढ़ेंगे, ठीक है, लेकिन बीच में कहीं ना कहीं आपको क्या है कि PHYSICS में भी इंटीग्रेशन का यूज तो देखो आना ही आना है, ठीक है। तो बस उसके लिए मैं आपको यहां पर बता रहा हूं, ठीक है। मैं इससे पहले एक और एग्जांपल लेता हूं, ठीक है। जैसे मैंने कहा कि लॉग, लॉग नहीं, हम्म, कोई टर्म ऐसा, हम्म, जैसे sine square x into cos x dx का इंटीग्रेशन, इसको लेते हैं पहले, ठीक है। चल इसका इंटीग्रेशन करके देखते हैं। तो देख भाई, मैंने कहा कि साइन, अब देख घंटी तेरे दिमाग में पहले ही बज जानी चाहिए, ठीक है। साइन एक्स का इंटीग्रेशन, मैंने कहा यार साइन एक्स का डिफरेंशिएशन होता है कॉस एक्स, ये दिमाग में चमका, ठीक है। तो जैसे ही मैंने बोला कि साइन एक्स का डिफरेंशिएशन, अगर मैंने साइन एक्स को टी माना तो इसका डिफरेंशियल कॉस एक्स डीएक्स मुझे यहां पर पहले से ही बैठा हुआ दिख रहा है, ठीक है। तो क्या करूं मैं, मैंने कहा, मैंने कहा let sine x is equals to t. अगर मैंने बोल दिया साइन एक्स हमारा टी है तो इसका डिफरेंशियल क्या होता है सर? डिफरेंशियल होता है cos x into d x, ये dt हो जाएगा। वो यहां पर सवाल में पहले से बना करके दिया है, तो ये क्या बन जाएगा जरा देखना। तो ये पूरा टर्म अगर आपने साइन एक्स को टी माना तो ये इंटीग्रेशन बन जाएगा टी का स्क्वायर इंटू डी टी, ये वाला टर्म आपका dt बन चुका है और ये आपने क्या माना है, इसको आपने माना है t, तो टी स्क्वायर डी टी, ठीक है। अब टी स्क्वायर डी टी का इंटीग्रेशन क्या होता है? अरे सर ये तो हमको पहले से ही पता है, तो एक पावर बढ़ा दी तो t cube by three plus c लिख दिया। अब टी की वैल्यू वापस छाप दो तो क्या बन जाएगा, साइन एक्स का whole cube by three plus c, ठीक है, ये आंसर आ जाएगा। हाँ, साइन एक्स का होल क्यूब बाई थ्री, मधुरकर का बिल्कुल सही आया है, ठीक है, ओके, क्लियर, समझ में आया क्या जुगाड़ लगाई। अब देख, जैसे यहां पर एक सवाल था, ठीक है, x upon x square plus one का इंटीग्रेशन। मैंने कहा कि यार मेरे को वैसे तो फॉर्मूला पता नहीं है, लेकिन मुझे पता है एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन होता है टू एक्स, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है टू एक्स, तो क्यों ना इस नीचे वाले टर्म को, क्यों ना इस नीचे वाले टर्म को मैं टी मान लूं, ठीक है। तो मैं लिख रहा हूं let x square plus one is equals to t. तो इसका डिफरेंशियल क्या होता है सर, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशियल होगा two x d x, one का होगा जीरो, ये बन गया डी टी, ठीक है। लेकिन ऊपर क्या है, ये ऊपर तो सर एक्स डी एक्स ही है खाली, तो मैंने कहा अरे दो का मल्टीप्लाई दो का डिवाइड कर दे, दो का मल्टीप्लाई कर दे, दो का डिवाइड कर दे। अब ये क्या बन गया, two x into d x, ये बन गया आपका डी टी, ठीक है। तो अब एक्स क्या बन गया अब ये फॉर्मूला, अब ये फॉर्मूला बन गया d t divided by t one by two वैसा की वैसा, ठीक है। क्या होता है integration d t by t का, तो बेसिकली पता है क्या है, आप चीजों को ढूंढ रहे हो, आपको इंटीग्रेशन करना है, अब आपको जुगाड़ बनानी, दिमाग में आपको जुगाड़ सोचनी पड़ेगी, क्या जुगाड़ लगा सकता हूं। तो मैंने कहा यार ये नॉन फॉर्म तो है नहीं, लेकिन मेरा दिमाग एक चमका, मैंने कहा अगर डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन देखूं, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन होता है टू एक्स, मैंने कहा यहां पे टू ही तो मिसिंग है, तो दो का मल्टीप्लाई दो का डिवाइड कर दिया, और मैंने कहा अब ये बन गया इसका डिफरेंशिएशन, तो इसको टी माना, इसको डी टी माना, सॉल्व कर दिया, ये क्या आ गया one by two ln t plus c. अब वैल्यू वापस छाप दूं, टी की वैल्यू किसको माना था, एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, तो one by two x square ln of x square plus one plus c. तो कहने का मतलब ये भैया कि ये थोड़ा सा गणित वाला सीन है जहां पर थोड़ा सा दिमाग चलाना पड़ता है, ठीक है। सब्स्टिट्यूशन मेथड क्या है, स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, ठीक है, फंक्शन के अंदर कुछ फंक्शन दिया हुआ है लेकिन साथ में व्यवस्था करी हुई है। व्यवस्था का मतलब क्या है, डिफरेंशिएशन की जुगाड़ साथ में दे रखी है, ठीक है। जैसे जब मैंने यहां पर साइन एक्स दिया था तो साथ में कॉस एक्स भी बना के दिया था, जब मैंने यहां पर एक्स स्क्वायर दिया था तो एक्स स्क्वायर के साथ में एक्स डी एक्स बना के दिया था, जब मैंने यहां पर एक्स स्क्वायर बना के दिया था तो एक्स स्क्वायर में भी यहां पे मैंने एक्स डीएक्स बना करके दिया था, ठीक है। अगर मैं यहां पर एक्स क्यूब लिख दूं तो यहां पर एक्स स्क्वायर डीएक्स देकर दे करके दिया होगा, ठीक है। मतलब कुछ ना कुछ व्यवस्था करके दी होगी, ठीक है। हर इंटीग्रेशन को ऐसे नहीं कर पाऊंगा, लेकिन स्पेशल फॉर्म में आपको कर सकते हैं, ठीक है। डिफरेंशिएशन सारे फंक्शंस का पॉसिबल होता है, इंटीग्रेशन सारे फंक्शंस का पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। डिफरेंशिएशन सारे फंक्शंस का पॉसिबल होता है, इंटीग्रेशन सारे फंक्शंस का कैलकुलेट करना आपके लिए पॉसिबल नहीं है, ठीक है। चल भाई, तो यहां तक की बात अगर समझ में आ रही है यार, ये ये थोड़ा सा पार्ट ऐसा है जो कि आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है। और मैं पहली बार बोल रहा हूं, पहले बार में आपको चीजें नहीं दिखती हैं, कई बार ऐसा होता है, ठीक है। टू बी ऑनेस्ट, जब मैंने पहली बार ये सब्स्टिट्यूशन मेथड पढ़ा था, मुझे भी चीजें नहीं दिखाई देती थी, ठीक है। अरे ऐसा थोड़ी होता है यार, मैथ्स में ऐसा कैसे हो सकता है कि यार पहली बार में आपको चीजें दिखने लग जाए, ठीक है। हाँ, लेकिन एक बात क्लियर है, जैसे जैसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते जाते हैं, मैंने अभी यहां पर तीन क्वेश्चन आपको कराए, ठीक है, लेकिन अब आपको एक आइडिया लगने लगा कि अरे यार जब साइन एक्स है तो कॉस एक्स यहां पे साथ में दिया है, ठीक है, जब यहां पर एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर के साथ में एक्स दिया है, तब आप इंटीग्रेशन डायरेक्टली कर सकते हो, ठीक है। फिर से एक और बात बोल दूं, इस तरीके के कई सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आप Class 12th में इंटीग्रेशन चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। ट्वेल्थ में इंटीग्रेशन का स्पेसिफिक चैप्टर आता है, तो वहां पर आप बहुत सारे इंटीग्रेशंस पहले से करेंगे, ठीक है। तो घबराना नहीं, नॉर्मल इंटीग्रेशन आता है उससे काम हो जाता है ज्यादातर केसेस में, ठीक है। PHYSICS में भी ज्यादातर केसेस में नॉर्मल इंटीग्रेशन से काम चल जाता है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि फंक्शन जब अटपटे आते हैं तब आपको करना पड़ेगा, ठीक है। चल भाई, अब इंटीग्रेशन के दो टाइप्स, डेफिनेट इंटीग्रेशन और इनडेफिनेट इंटीग्रेशन, ठीक है। इनडेफिनेट इंटीग्रेशन हम अभी तक करते आ रहे थे, मतलब क्या, जो मैंने अभी तक लिखा था एफ ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन, ठीक है, तो जो भी था g of x plus c, ये था आपका इनडेफिनेट इंटीग्रेशन। यहां पर डेफिनेट इंटीग्रेशन में कुछ नहीं करना, करना वही है, बस आपको लिमिट रखी होगी ए से लेकर के बी तक, ठीक है। तो क्या करेंगे, जी ऑफ एक्स इंटीग्रेशन वही रहेगा, बस अब लिमिट बदल जाएगी ए से लेकर के बी तक, ठीक है। तो पहले क्या लिखेंगे, अपर लिमिट, ये आपकी अपर लिमिट है, बेसिकली अब आपको ऐड करने के लिए मैंने ये बता दिया है कि x की वैल्यू a से लेकर के x की वैल्यू b तक आपको चीजों को जोड़ना है, ठीक है। तो ये हो जाएगा g of b minus g of a, ठीक है, upper limit minus lower limit, clear है? चल भाई, ठीक है, जैसे integration of sine, sine x का इंटीग्रेशन 0 से लेकर के 90 डिग्री तक, ठीक है, 0 से लेकर के 90 डिग्री तक साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, ये हमें कैलकुलेट करना था। बहुत बढ़िया, प्रणव, इब्राहिम, निसार, ठीक है, गुड गुड, अरे वाह। चल भाई, साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है? साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस एक्स, ठीक है। अब लिमिट क्या है, 0 से लेकर के 90 डिग्री तक, तो माइनस, पहले अपर लिमिट रखता हूं, तो माइनस कॉस 90 डिग्री माइनस, फिर minus cos 0, upper limit minus lower limit, पहले इसमें 90 डिग्री रखा एक्स की जगह, फिर उसमें ये रखा, तो पहले ये फिर ये, और दोनों को माइनस कर दिया, तो ये तो 0 हो गया, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, ये हो गया 1, तो आंसर आ गया आपका 1, ठीक है, ये आपका आंसर आ गया है, क्लियर है। साइन स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन 0 से लेकर के पाई बाई 2 तक, ठीक है, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है, ठीक है। साइन स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन करना है 0 से लेकर के 90 डिग्री तक। अरे यार क्या नहीं आया भाई, सिंपल सा जो लॉजिक है, क्या करना है, जैसे साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस कॉस एक्स। अब क्या किया मैंने बेटा, पहले यहां पे 90 डिग्री रख दिया, फिर यहां पर, अ, 0 डिग्री रख दिया, दोनों को माइनस कर दिया, सिर्फ यही किया है और कुछ भी नहीं किया। तो कॉस 90 क्या होता है, 0 होता है, कॉस 0 क्या होता है, ये 1 होता है। अब माइनस और माइनस क्या हो गया, ये प्लस बन गया, ठीक है। यहां पर हिंट देता हूं, साइन स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन, ठीक है, मुझे पता है कॉस 2x होता है Cos square x minus sine square x, इसी को हम ये भी लिख देते हैं one minus two sine square x. तो कॉस टू एक्स अगर one minus two sine square x है तो साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा one minus cos two x by two. ठीक है, ये है हिंट। चल भाई, sine square x is equals to one minus cos two x by two. ठीक है, अब सॉल्व कर। सर क्लास की लेंथ बता दो प्लीज। आ, बेटा 10 से 12 बजे के तक चलेगी, ठीक है, ऑलमोस्ट, हो सकता है जल्दी खत्म हो जाए, लेकिन मुझे लगता है 10 से 12 के बीच में जाएगी। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें पढ़नी है यार, ऐसा थोड़ी है केवल यहीं तक बात करिए। तो बहुत बेसिक बेसिक इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन पढ़ा रहा हूँ अभी, काइनेमेटिक्स पढ़नी है, न्यूटन्स लॉ पढ़ना है, work पावर एनर्जी पढ़नी है। ठीक है, क्लास इलेवेंथ में महीने महीने लगते थे इसमें। ब्रेक आपको मिलेगा, अ, 9 बजे। ठीक है, बहुत बढ़िया। ठीक है, चल यार, तो मैंने कहा साइन स्क्वायर एक्स को मैं इसमें लिख देता हूं, उसको कन्वर्ट कर देता हूं, तो इसको लिख देता हूं one minus cos two x by two, zero से 90 डिग्री, डी एक्स वैसा की वैसा। ये वन बाई टू जो है वो बाहर ले लूं, कांस्टेंट तो बाहर ही आ जाएगा, one minus cos two x. ठीक है, अब क्या करूं, वन का इंटीग्रेशन अलग कर दूं, कॉस टू एक्स का इंटीग्रेशन अलग कर दूं, तो one by two integration of d x minus integration of cos two x d x, zero से लेकर के 90 डिग्री तक। डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, खाली एक्स बन जाएगा। कॉस टू एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, sine two x divided by two, two का डिवाइड करना मत भूलना, ठीक है, sine two x divided by two.
लिमिट जीरो से लेकर के 90 डिग्री, जीरो से लेकर के 90 डिग्री, और ये बाहर का वन बाई टू अभी भी चल रहा है, ठीक है। अच्छा ये क्या बन जाएगा, तो वन बाई टू, अब देख पाई बाई टू पहले रखूंगा, pi by two minus zero, ये पहला टर्म बन गया ये वाला, ठीक है। माइनस साइन टू एक्स में रखूंगा तो sine two into pi by two minus sine zero, ठीक है। तो ये बन गया वन बाई टू और ये हो गया pi into pi by two minus sine pi क्या होता है, साइन पाई जीरो होता है, जीरो माइनस जीरो तो जीरो हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा पाई बाई फोर, ठीक है, ये आंसर आ जाएगा पाई बाई फोर। बहुत बढ़िया, काफी सारे बच्चों का बिल्कुल सही जवाब आया था, ठीक है। चल यार, तो अब हमने क्या देखा, इंटीग्रेशन करना देख लिया, डेफिनेट इंटीग्रेशन और इंडेफिनेट इंटीग्रेशन के बारे में बात कर ली। अच्छा, डेफिनेट इंटीग्रेशन में कुछ प्रॉपर्टीज बताता हूं जो कि कभी-कभी काम आती हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ डेफिनेट इंटीग्रेशन, ठीक है। तो जैसे अगर मैंने कहा कि ए से बी तक अगर आपको इंटीग्रेशन करना है तो this is equals to minus of B से ए तक integration f of x d x का, ठीक है। ए से बी तक इंटीग्रेशन करूं या बी से ए तक उल्टा कर दूं और एक माइनस साइन लगा दूं, एक ही बात है। दूसरा, ए से ए तक अगर मुझे इंटीग्रेशन ही करना है तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तीसरा, अगर एफ ऑफ एक्स का integration minus g of x है, ठीक है, तो यहां पर जब आप लिमिट रखोगे, ठीक है, ये क्या बन जाएगा, minus g of x a से बी, ठीक है, और ये माइनस हटा करके क्या करूं, जैसे पहले क्या करते थे, पहले जी ऑफ, पहले बी रखते थे फिर ए रख देते थे, अब क्या करूं, माइनस हटा दूं और पहले ए रख दूं और फिर बी रख दूं, मतलब क्या, लिमिट पलट दी, ठीक है, माइनस हटा दिया और लिमिट भी फ्लिप कर दी, तो बात तो वही रही।
ठीक है, तो लिमिट पलट दी, पहले जैसे बी रखता था फिर ए रखता था, अगर माइनस गायब कर दिया तो पहले ए रख दो फिर बी रख दो, एक ही बात है। ठीक है, चल भाई, तो ये आपके कुछ डेफिनेट इंटीग्रेशन की प्रॉपर्टीज हैं। ठीक है, चल तो अब बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में, विच इज काइनेमेटिक्स। ठीक है, काइनेमेटिक्स बेसिकली अब जो आएगा definite integration, indefinite integration, integration, differentiation, इन दोनों का एप्लीकेशन भी बताऊंगा यहां पर। ठीक है, तो पहले मैं सोच रहा था अलग-अलग एप्लीकेशन बताऊं, लेकिन बेटर है कि अगर मुझे अब एप्लीकेशन बताना है तो साथ में ही एक साथ एप्लीकेशन बताऊं जहां पर आपको सारी चीजें इंक्लूड हो जाएं। इलेवेंथ नॉट वेस्टेड। ठीक है, चल भाई, यहां तक की बात अगर समझ में आ रही है, यहां तक की बात, यहां तक मेरे साथ जिंदा है अभी तू, तो फटाफट से यार हार्ट बना दे, मुझे समझ में आ जाएगा कि तू मेरे साथ अभी भी है। नेगेटिव के साथ कैसे बेटा, नेगेटिव मैंने पहले ही बोल रखा है, इफ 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 देख पढ़, अगर एफ ऑफ एक्स का integration minus g of x है, जैसे साइन एक्स का इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स था, साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या था, माइनस कॉस एक्स, तो माइनस कॉस एक्स में भाई ये कि माइनस हटा दो और लिमिट पलट दो, ठीक है, एक ही बात है। चल भाई, तो अब शुरुआत करते हैं काइनेमेटिक्स की। ठीक है, काइनेमेटिक्स में बेसिकली अगर मैं बात करूं वेलोसिटी, ठीक है, मैं बहुत सिंपल सिंपल सी, मैं अब, अब ये नहीं बताऊंगा यार पोजीशन क्या होती है, डिस्टेंस क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट क्या होती है, इतना तुम्हें पहले से आता है। ठीक है, आता है ना, पहले ये बता दे डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, आता है ना? हाँ भाई, प्रैक्टिस क्वेश्चंस आएंगे ना बेटा, अभी आएंगे, संग संग में ही आएंगे। ठीक है, क्वेश्चंस आएंगे साथ में ही आएंगे, जैसे जैसे आपके टॉपिक्स बढ़ते जाएंगे। ठीक है, हाँ, कोई ऐसा तो नहीं ना कि अरे सर डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट ये क्या बला है, ऐसा तो नहीं है ना कोई। चल ठीक है, तो अगर मैं बात करूं कोई भी जगह जैसे डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, फिर भी लेख बता देता हूं यार, नहीं तो तू बोलेगा। ठीक है, देख भाई, अगर कोई पर्सन या कोई भी बॉडी किसी एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रेवल करती है, ठीक है, किसी एक जगह से दूसरी जगह तक ट्रेवल करती है, तो जो रास्ता ट्रेवल करती है जितना एक्चुअल में चली उसको हम बोलते हैं डिस्टेंस, और शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ ये जो होती है इसको हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। डिस्टेंस आपकी एक स्केलर क्वांटिटी होती है जिसमें डायरेक्शन की जरूरत नहीं है, जबकि डिस्प्लेसमेंट आपकी वेक्टर क्वांटिटी होती है। ठीक है, स्केलर और वेक्टर दोनों के बीच में ये मेजर डिफरेंस है। ठीक है, चल यार, तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट ये है। अब ध्यान से सुनना, अगर कोई बॉडी, अगर कोई बॉडी एक जगह से दूसरी जगह जा रही है तो यार अब मुझे क्या करना पड़ेगा, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के साथ में मुझे यह भी देखना पड़ेगा कि बॉडी कितना धीमे धीमे या कितना तेजी से चल रही है। ठीक है, तो दो टर्म आएंगे आपके, स्पीड और वेलोसिटी। ठीक है, तो स्पीड क्या बताता है? स्पीड बताता है कि बॉडी का डिस्टेंस कितनी जल्दी जल्दी चेंज होता है। तो speed is basically rate of change of, rate of change of distance. कोई बॉडी का डिस्टेंस कितनी जल्दी जल्दी या कितने धीमे धीमे बदल रहा है। और वेलोसिटी बताता है rate of change of, rate of change of displacement. किसी बॉडी का डिस्प्लेसमेंट कितनी जल्दी जल्दी बदल रहा है, rate of change of displacement. ठीक है, अब स्पीड और वेलोसिटी भी दो पार्ट्स में टूटेंगी। अगर मैं बड़े इंटरवल के लिए बात करता हूं तो हम लिखते हैं एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी, और अगर मैं छोटे इंटरवल के लिए बात करता हूं तो लिखते हैं instantaneous speed and instantaneous velocity. ठीक है, हाँ, याद आ रही है बातें? कुछ कहानी याद आ रही है तुमको? क्लास में मैंने एक कहानी सुनाई थी कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, घर से स्कूल तक तुम्हें जाना था, ठीक है, बीच में पान की दुकान पड़ती है, कुछ कहानी सुनाई थी, याद आ रही है? हाँ, तुम्हारे और तुम्हारे दोस्त की लड़ाई हो जाती थी तो क्या होता था, तुम्हारे दोस्त की जब लड़ाई होती थी और बोलता था तो भाई घर में जाके एक शिकायत आती थी कि आंटी आपका जो लड़का है ये बहुत तेज स्कूटी चलाता है, ठीक है, कार वाली कहानी। हाँ, तो क्या करता था बेसिकली, अगर मुझे एवरेज स्पीड निकालनी है या एवरेज वेलोसिटी निकालनी है तो एवरेज क्या है, पूरे इंटरवल के लिए है। एवरेज क्या है, पूरे इंटरवल के लिए है। और अगर मुझे यह बताना है किसी इंस्टेंट पे वेलोसिटी या स्पीड कितनी है, तो क्या करते थे हम, यहां पर एक फोटो क्लिक करते थे। जब मैंने यहां पर एक फोटो क्लिक करी, ठीक है, तो फोटो में तो स्पीड या वेलोसिटी आती नहीं है, ठीक है, तो क्या करते थे हम फोटो के साथ में फिर दूसरी फोटो क्लिक करते थे, लगातार दो फोटोज क्लिक करी, और जब मैंने दो फोटोज लगातार क्लिक करी तो इन दो फोटोज के बीच में ये जो बच्चा है ये कुछ dx डिस्टेंस आगे गया और दो फोटोज में जो टाइम लगा वो dt टाइम लगा, ठीक है। तो यहां पर क्या मिलेगा, dx बाई dt, ये वेलोसिटी मिल जाएगी। तो हमने देखा था कि एवरेज स्पीड होती है, एवरेज स्पीड होती है total distance divided by total time, जबकि इंस्टेंटेनियस स्पीड होती है छोटा सा distance dx divided by dt। ठीक इसी तरीके से एवरेज वेलोसिटी होती है, एवरेज वेलोसिटी होती है total displacement divided by total time, ठीक है। और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी होती है छोटा सा डिस्प्लेसमेंट डिवाइडेड बाय छोटा सा टाइम, ठीक है। तो छोटा सा डिस्प्लेसमेंट अपॉन छोटा सा टाइम। चल भाई, क्या ये बातें याद आ रही हैं? तो dx by dt, delta x by dt, ठीक है। अगर याद आ रही है तो भाई प्लीज हार्ट बना दो या थम्स अप कर दो तो मुझे समझ में आ जाएगा, फिर मैं न्यूमेरिकल करवाता हूं, ठीक है। हाँ चल भाई, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो एक सवाल करते हैं, position of a particle at any time is given by x is equals to 4t square minus 20t, ठीक है। Find Displacement of particle between t is equals to 0 and t is equals to hmm, कितना? 10 second. Second, average velocity between t is equals to 0 and t is equals to 10 second. तीसरा, velocity at t is equals to 5 seconds. चौथा, time when particle comes to rest. ठीक है, चल यार, बहुत बढ़िया, गुड, अरे वाह, कॉल कर फटाफट से। चल भाई, पहला डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल 0 और 10 के बीच में, तो मैंने कहा डिस्प्लेसमेंट देख 0 पर कहां पर है, at t is equals to 0, x कितना हो जाएगा, यहां पे 0 रखने पर 0 ही मिलेगा। T is equals to 10 पर X की वैल्यू मिल जाएगी फोर इंटू टेन का square minus twenty into ten, तो चार सौ माइनस दो सौ यानी कि दो सौ मीटर। तो जीरो मीटर से 200 मीटर पर गया है तो डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा, 200 मीटर का डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। एवरेज वेलोसिटी क्या होती है, total displacement upon total time. तो एवरेज वेलोसिटी होती है total displacement divided by total time. तो डिस्प्लेसमेंट आपका हो जाएगा 200 मीटर डिवाइडेड बाई 10 यानी कि 20 मीटर पर सेकंड, ठीक है, 20 मीटर पर second. Velocity at t is equals to 5, अगर मैंने कुछ नहीं बोला है, अगर मैंने कुछ भी नहीं बोला है तो वेलोसिटी का मतलब होता है इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, ठीक है। अब वेलोसिटी क्या होती है, वेलोसिटी होती है dx बाई dt। कुछ नहीं करना, बस इसका डिफरेंशिएशन कर देना है। तो फोर इंटू टू क्या हो गया, एट टी माइनस ट्वेंटी, ठीक है। तो at t is equals to five velocity क्या हो जाएगी, यहां पर 5 रख देता हूं, तो एट इंटू फाइव माइनस ट्वेंटी, चालीस माइनस बीस, बीस मीटर पर सेकेंड, ठीक है। चौथा, time when velocity particles comes to rest, तो पार्टिकल रेस्ट पर कब आएगा, जब वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो वेलोसिटी हमें निकाल ही चुका हूं मैं, कहां थी, eight t minus twenty, it is equals to zero, तो t is equals to twenty by eight, two point five seconds, ठीक है, टू पॉइंट फाइव सेकेंड्स। क्लियर? चल भाई, समझ में आई बात। अब बात करते हैं इसके बाद एक्सेलरेशन की, ठीक है। तो एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन बताता है कि बॉडी का वेलोसिटी कितनी जल्दी जल्दी या धीमे धीमे बदल रही है। तो acceleration is rate of change of velocity, ठीक है। एक्सेलरेशन क्या होता है? Rate of change of velocity. किसी बॉडी की वेलोसिटी कितनी जल्दी जल्दी या कितने धीमे धीमे बदल रही है, ये आपको एक्सेलरेशन इंफॉर्मेशन देता है, ठीक है। और एक्सेलरेशन बेसिकली बेटा दो टाइप का है। पहला है आपका फिर से एवरेज एक्सेलरेशन बड़े इंटरवल के लिए, और दूसरा है इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन जो छोटे इंटरवल के लिए है, ठीक है। तो एवरेज एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? Average acceleration is basically change in velocity divided by time, ठीक है। टोटल बड़ी change in velocity divided by बड़ा टाइम, बड़े इंटरवल के लिए है। और इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन होगा dv बाई dt, ठीक है। इसी को dv बाई dt को ही हम डबल डिफरेंशिएशन के टर्म में लिख देते हैं d2x by dt square या फिर v dv by dx।
ठीक है, v dv by dx। तो dv by dt लिखूं या d2x by dt square लिखूं या फिर v dv by dx लिखूं, तीनों की तीनों बातें बिल्कुल सेम है, कोई अंतर नहीं है। ठीक है, बस अंतर सिर्फ किसमें आता है, अंतर सिर्फ आता है कि यहां पर टाइम के साथ दिया हुआ है, यहां पर x दिया है और यहां पर क्या है, v के साथ, यहां पर x के साथ दिया है और यहां पर x ही दिया है। ठीक है, जैसे अगर मैंने, अगर मैंने आपको बोला कि x है आपका t square minus four t, ठीक है, तो आपको वेलोसिटी एक्सेलरेशन निकालना है। दूसरा मैंने बोला कि वेलोसिटी, वेलोसिटी है three t square plus four, और चौथा या तीसरा वेलोसिटी है under root of twenty minus four x. ठीक है, तीनों ही केसेस में आपको एक्सेलरेशन निकालना है। पहला केस, दूसरा केस, तीसरा केस, तीनों ही केसेस में आपको एक्सेलरेशन निकालना है। सॉल्व कीजिए। बहुत बढ़िया, चल भाई, ठीक है। पहले में अगर मैंने कहा dx by dt, इसका डिफरेंशिएशन करूंगा तो क्या मिलेगा, वेलोसिटी मिलेगी। तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी, टू टी माइनस फोर, और एक्सेलरेशन क्या है, dv by dt। सीधा सीधा मैंने कर दिया तो आ गया two metre per second square. ठीक है, दूसरे केस में आपको वेलोसिटी दी है लेकिन टाइम के साथ दी है, तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, dv by dt use करना फायदेमंद है। तो क्या हो जाएगा, सिक्स टी, ठीक है, थ्री टी स्क्वायर मतलब हो गया आपका एक्सेलरेशन हो गया सिक्स टी, ये आपका एक्सेलरेशन आ गया। तीसरे में देखिएगा आपको वेलोसिटी दी है, लेकिन तीसरे वाले केस में आपको वेलोसिटी जो है वो x के टर्म में दी हुई है। वेलोसिटी किसके टर्म में दी है, x के टर्म में। तो मैंने कहा यार इस बार एक्सेलरेशन लिखना चाहिए v dv by dx, इसके टर्म में, ठीक है। वेलोसिटी क्या दी है, तो वेलोसिटी है under root of twenty minus four x into इसका डिफरेंशिएशन, बोलो रूट एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, रूट एक्स का डिफरेंशिएशन होता है one upon two root x, तो two root twenty minus four x into chain rule, twenty का differentiation zero, four, four x का डिफरेंशिएशन हो गया माइनस फोर, ठीक है, ये खत्म हो गया, ये हो गया minus two metre per second square, ठीक है, minus two metre per second square, acceleration आ गया। हाँ भाई, एक बच्चा बोल रहा यूज ब्रह्मास्त्र कर दूं। थर्ड वाले में, थर्ड वाले में अगर आप थर्ड वाले फॉर्मूले को देखोगे, याद आ रहा है? अबे भैया क्या समझ में नहीं आया, कुछ नहीं किया मैंने, बस खाली v dv by D x किया है, यहां पर d x by d, dv by D t किया है, यहां पर dv by D T करने क्या रहा हूं, कुछ नहीं नया थोड़ी कुछ कर रहा हूं यार। V square minus U square equals to two A S या टू ए एक्स, दिखाई दिया? ठीक है, ये वाला जब भी फॉर्म आता है तो मतलब समझ जाओ कि कांस्टेंट एक्सेलरेशन है। तो u तो ये हो गया, ये तो आपका u square हो गया, और ये क्या है, ये आपका टू ए के बराबर है, तो टू ए इज इक्वल्स टू अगर माइनस फोर है तो ये क्या आ गया, माइनस टू आया। इतना मेहनत नहीं करनी पड़ती, ठीक है। चल भाई, तो अब बात करते हैं यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन की, ठीक है। जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा, जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा, ठीक है, तो जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा बेटा क्या करना पड़ेगा, कौन कौन सी इक्वेशन याद आ रही है? पहली equation v is equals to u plus A T, दूसरी ut plus half A T square, और तीसरी v square minus U square equals to two, ध्यान देना यहां पर स्केलर है, ठीक है, टू ए एस। हाँ, लेकिन एक बात याद रखना, बच्चे कई बार क्या करते हैं, बच्चे गड़बड़ ये कर जाते हैं कि वेरिएबल एक्सेलरेशन में भी ये इक्वेशन लगाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ध्यान देना, ये सभी के सभी इक्वेशन सिर्फ और सिर्फ तभी वैलिड है जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है। ये तीनों इक्वेशन सिर्फ तभी वैलिड है जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है, ठीक है। और अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, लेट अस से मैंने कहा कि एक्सेलरेशन है 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है, तो इसको मैं कैसे सोच सकता हूं? इसका मतलब है कि एक्सेलरेशन को मैं लिख सकता हूं 4 मीटर पर सेकंड पर सेकंड, ठीक है। एक सेकंड में वेलोसिटी 4 मीटर पर सेकंड बदल रही है, एक सेकंड में वेलोसिटी 4 मीटर पर सेकंड बदल रही है। अगर एक सेकंड में वेलोसिटी 4 मीटर पर सेकंड बदल रही है तो किसी ने बोला कि भाई एक कोई बॉडी है, ठीक है, एक कोई बॉडी है, इसके पास वेलोसिटी है 8 मीटर पर सेकंड, ठीक है, और इसका एक्सेलरेशन है 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो 5 सेकंड के बाद इसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी? वर्बली बताना यार, ठीक है। 5 सेकंड के बाद इसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी? हाँ, 28 मीटर पर सेकंड। एक सेकंड में वेलोसिटी कितनी बदल रही है? 4, तो 5 सेकंड में कितनी बदल जाएगी? 4 पंजे 20, 4 फाइव जा 20। ऑलरेडी 8 लेकर आया था, 8 में 20 इंक्रीज हो गया, तो कितना हो गया? 28 मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो 5 सेकंड बाद वेलोसिटी कितनी हो जाएगी? 28 मीटर पर सेकंड। कोई पूछे 5 सेकंड में डिस्प्लेसमेंट क्या करेगा, तो एक तो तरीका इक्वेशन लगा देना, ut plus half A T square रख देना, ठीक है। मैंने कहा मैं ut plus half A T square नहीं रखूंगा। अगर किसी ने मुझसे पूछा कि भैया डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, तो मैं सीधा सीधा करता हूं, डिस्प्लेसमेंट होता है एवरेज वेलोसिटी इनटू टाइम, ठीक है। लेकिन ये फॉर्मूला, अच्छा एवरेज वेलोसिटी क्या होती है? Initial velocity plus final velocity upon 2 into time, ठीक है। ये आपका आ गया है डिस्प्लेसमेंट। तो average velocity into time, initial velocity plus final velocity upon 2 into time, ठीक है। और इनिशियल कितना है? इनिशियल है 8, फाइनल कितना है? 28, बाई टू, टाइम क्या लगा 5 सेकंड, ठीक है, 28 और 8 36, ठीक है, 36 बाई 2 18, 18 इंटू 5, 18 पंजे 90, 90 मीटर आपका डिस्प्लेसमेंट आ गया, ठीक है, 90 मीटर आपका डिस्प्लेसमेंट आ गया। क्या ये बातें याद आ रही हैं? क्या ये बातें तुम लोगों को याद आ रही हैं? हाँ, यही तो ब्रह्मास्त्र था। बहुत बढ़िया, ठीक है। चल भाई, तो जब भी एक्सेलरेशन वाला कोई भी सवाल होगा, खास तौर से कांस्टेंट एक्सेलरेशन वाला, हम हमेशा इक्वेशन ऑफ मोशन यूज कर सकते हैं, या कई बार ऐसा होगा सीधा सीधा सवाल आ जाएगा तो लॉजिक से सॉल्व कर सकते हैं। मैं ये कतई नहीं कह रहा हूं कि ये इक्वेशन नहीं जरूरत पड़ेगी भैया, जब वेरिएबल वेरिएबल खेलता है ना न्यूमेरिकल्स में तो इन इक्वेशन को यूज करता हूं, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में कई बार काम इससे भी बन जाता है। काफी सारे केसेस में आपका काम सीधा लॉजिक से बन जाता है, जहां पर आपको फॉर्मूले नहीं लगाने पड़ते हैं, ठीक है। मोशन अंडर ग्रेविटी, ठीक है, सीधा क्वेश्चन से बनाता हूं। Uniform acceleration, motion under gravity, projectile motion, सारी बातें सेम है, बस प्रोजेक्टाइल मोशन 2D में हो जाएगा, मोशन अंडर ग्रेविटी 1D में चल रहा है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन जो है वो आपका 1D में चल रहा है, बस एक लेटा हुआ है एक खड़ा कर दिया है। तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन बता दूं या मोशन अंडर ग्रेविटी बता दूं, सारी बातें सेम है। मैं सवाल से लॉजिक बताना पसंद करता हूं, ठीक है। एक बॉडी है, इस बॉडी को मैंने 60 मीटर पर सेकंड से थ्रो किया है। देखते हैं तुम में से कितने लोग पुरानी बातें याद हैं, ठीक है। चल भाई, पहला पॉइंट, टाइम ऑफ फ्लाइट। देख वर्बली बताएगा तो मुझे पसंद आएगा। Maximum height, velocity after 2 second, height after 2 second, displacement covered in let's say fourth second, time. चल पहले इतना ही कर। अरे वाह, तुम लोग के तो जवाब तो बड़े धड़ाधड़ आ रहे हैं।
गजब, बहुत सही। सर वेक्टर पढ़ाओगे? वेक्टर अप्लाई करवाऊंगा, पढ़ाऊंगा नहीं अलग से, ठीक है। वेक्टर यहीं पर बेटा यूज हो जाएगा, हर जगह वेक्टर जो है जहां पर जरूरत पड़ेगी, जितना जरूरत पड़ेगी उतना तुझे मैं करवा दूंगा, ठीक है। चल भाई, अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी तुझे। टाइम ऑफ फ्लाइट, मैंने कहा इसका एक्सेलरेशन क्या होता है, देख भाई, तो मैंने कहा एक्सेलरेशन नीचे की ओर है 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। इसका मतलब क्या है, 10 मीटर पर सेकंड पर सेकंड, यानी कि एक सेकंड में वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकंड या तो बढ़ेगी या फिर कम होगी। और अगर एक सेकंड में 10 मीटर पर सेकंड बढ़ रही है या कम हो रही है तो बताना 60 मीटर पर सेकंड को कितने सेकंड में खत्म कर देगा? जब ऊपर जाएगा तो कम ही होगा। अगर एक सेकंड में 10 खत्म कर रहा है तो 60 को कितने सेकंड में खत्म कर देगा? 6 सेकंड में। तो 6 सेकंड में टॉप पर पहुंचेगा, जितना टाइम जाने का उतना ही टाइम आने का। टाइम ऑफ फ्लाइट कितना आ जाएगा? 12 सेकंड, 12 सेकंड, ठीक है। पहला सवाल 12 सेकंड। फॉर्मूला क्या होता था? फॉर्मूला होता था टू वी बाई जी, फॉर्मूला होता था टू वी बाई जी। ये था फॉर्मूला आपका टाइम ऑफ फ्लाइट का। तो टू वी बाई जी समझ में आ रहा है? देख, वी बाई जी टाइम जाने में, वी बाई जी टाइम आने में, टू वी बाई जी, ठीक है। दूसरा अगला क्या है, मैक्सिमम हाइट पूछी है, तो मैक्सिमम हाइट क्या होती है? तो मैंने कहा यार मैक्सिमम हाइट जो निकालनी है ये एच मैक्स जो है एवरेज वेलोसिटी इंटू टाइम से निकाल सकता हूं। तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी है? 60। जब ये बॉडी टॉप पर पहुंचेगी तब वेलोसिटी क्या हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। तो जीरो और 60 का एवरेज क्या हो जाएगा? 30। तो मैं इसको लिख रहा हूं एवरेज वेलोसिटी इंटू टाइम, तो जीरो और 60 का एवरेज इंटू टाइम लगा 6 सेकंड, छह तिया अठारह, वन एट्टी मीटर्स, ठीक है। 180 मीटर आपका सीधा सीधा आंसर आ गया। फॉर्मूला इसका v square by two g.
ठीक है, एच मैक्स का formula V square by two G, याद आ रहा है? बोल भाई, पुरानी बातें कुछ चमकी, क्या याद आ रही है कि नहीं आ रही है पुरानी कहानियों की? तू तो बोल रहा था भूल गया हूँ, तू तो बोल रहा सब भूल चुका हूँ सर मैं, इलेवेंथ पूरी बर्बाद कर दी मैंने, कुछ याद ही नहीं आ रहा है सर। जिन्होंने फॉर्मूले से पढ़ा है वो फॉर्मूले से भी याद कर सकते हैं यार। यही तो बोल रहा था मैं यार, तुझे नहीं भूला है तू, तुझे लगता है, सुन मेरी बात, तुझे लगता है तू चीजें भूल चुका है, ठीक है, आधे से ज्यादा चीजें ऐसी हैं क्योंकि तूने लॉजिकली पढ़ी हैं, ठीक है, और लॉजिक पढ़ने का वही फायदा होता है यार, कभी जिंदगी में भूलते नहीं है। तू यहाँ छोड़ दे, ठीक है, मैं कह रहा हूं तू कॉलेज चला जा, ठीक है, कॉलेज चला जाने के बाद तू वापस आ जा, जॉब कर ले, ठीक है, पाँच साल बाद वापस पूछ लियो, मतलब आज से अगर मैं पंद्रह बीस साल बाद पूछूँ, ठीक है, तो भी तू ये चीजें बता देगा क्योंकि तूने लॉजिक पढ़ा है, ठीक है। जैसे बचपन में जो चीजें पढ़ी थी, ठीक है, काफी सारी चीजें भूल जाते हैं, लेकिन बचपन में जो लॉजिक पढ़े थे, ठीक है, वो लॉजिक याद रहते हैं, जो कॉन्सेप्ट पढ़े थे वो चीजें, अरे जोड़ना घटाना वो थोड़ी भूला है तू, ठीक है, वो तो क्योंकि तूने उसका मतलब समझा है ना, ये कमाल होता है लॉजिक का, ठीक है। चल भाई अगला क्या है, वेलोसिटी आफ्टर टू सेकंड। अरे दो सेकंड में वेलोसिटी, एक सेकंड में कितनी कम करता है, एक सेकंड में दस कम कर रहा है, तो दो सेकंड में कितनी कम करेगा, बीस कम कर देगा, बीस कम कर देगा तो क्या हो जाएगा, साठ में से बीस कम कर दिया, चालीस मीटर पर सेकंड। मैं नहीं बता रहा कैसे आया, तू खुद से कर ले, ठीक है। चल भाई अगला, हाइट आफ्टर टू सेकंड, दो सेकंड के बाद height, average velocity into time, तो चालीस और साठ का एवरेज, एवरेज का जुगाड़ बताया था ना, क्या होता था, दो नंबर्स का मिड पॉइंट, फोर्टी और सिक्सटी का मिड पॉइंट क्या होता है, फिफ्टी, फिफ्टी इंटू टू, आंसर आ गया हंड्रेड मीटर, ठीक है, आंसर आ गया hundred metre, average velocity into time, ठीक है। अगर ऐसे नहीं करना तो V S equals to U T minus half A T square से भी कर सकता है, उससे भी आंसर सेम आएगा, ठीक है। Displacement in fourth second, fourth second का मतलब क्या होता है, फोर्थ सेकंड का मतलब होता है तीन से चार सेकंड के बीच में, तीन सेकंड से चार सेकंड के बीच में। सर कैसे, मैंने कहा फर्स्ट सेकंड मतलब जीरो से एक, सेकंड सेकंड मतलब दो से एक से दो, ठीक है, थर्ड सेकंड मतलब दो से तीन, फोर्थ सेकंड मतलब तीन से चार, एक कम से उतना, ठीक है। तो तीन से चार, मैंने कहा तीन सेकंड पर वेलोसिटी कितनी है, चार सेकंड पर वेलोसिटी कितनी है।
तो तीन सेकंड पर और चार सेकंड पर, ठीक है। तो तीन सेकंड पर आपकी जो वेलोसिटी आएगी, एक सेकंड में दस कम कर रहा है तो तीन सेकंड में तीस कम कर देगा, थर्टी कम कर देगा, सिक्सटी में से थर्टी कम कर दिया, थर्टी मीटर पर सेकंड। चार सेकंड में चालीस कम कर देगा तो ट्वेंटी मीटर पर सेकंड। हर एक सेकंड में टेन मीटर पर सेकंड वेलोसिटी कम होती जाएगी। थर्टी और ट्वेंटी का एवरेज ट्वेंटी फाइव, तो जाएगा ट्वेंटी फाइव मीटर। ट्वेंटी फाइव मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, डिस्प्लेसमेंट होता है एवरेज वेलोसिटी इनटू टाइम, थर्टी और ट्वेंटी का एवरेज और टाइम मिला एक सेकंड, तो आंसर आ गया पच्चीस मीटर, ठीक है, ट्वेंटी फाइव मीटर आंसर आ गया। बता दे यार, कहानियां याद आई? सर ब्राइटनेस कम करो। भाई ब्राइटनेस तो अब यही रहेगी, एट द मोमेंट तो चेंज नहीं हो सकती बेटा। तेरे फोन में भी ब्राइटनेस कम करने का ऑप्शन होता है अगर पता हो तो, जिसको पता है उसको पता है। चल भाई, ये कहानियां अगर याद आ रही हैं, समझ में आ रही हैं, तो फटाफट से मुझे हार्ट बना करके भेज दे, ठीक है। पुरानी पुरानी बातें हैं, बचपन की बातें बता रहा हूं। बचपन में जब तुम चुन्नू चुन्नू से छोटे छोटे से बच्चे हुआ करते थे, है ना, सबकी बातें हैं यार। अरे गजब, जब तुम छोटे छोटे से बच्चे आए थे ना, तब तब ये, ये सवाल पता है सॉल्व करने में तुम्हें बहुत टाइम लगता था। सर कैसे कर रहे हैं, सर ये कंफ्यूजन हो रहा है, सर समझ में नहीं आ रहा। बहुत प्राण पिए हैं तुम लोगों ने मेरे काइनेमेटिक्स में, मुझे बहुत अच्छे से याद है। अब, अब तुम बोल के देखो। चल ठीक है, दूसरा ड्रॉपिंग फ्रॉम हाइट वाला केस। किसी हाइट से अगर मैं किसी बॉडी को ड्रॉप करता हूं, ठीक है, किसी हाइट से अगर मैं बॉडी को ड्रॉप करता हूं, तो जैसे मान के चल मैंने यहां पर किसी हाइट से एक बॉडी को ड्रॉप किया है, ठीक है, तो ड्रॉप करने में टाइम कितना लगता है एच हाइट से ड्रॉप करने में?
सर ग्राफ से क्वेश्चन करवाओ। नहीं बेटा, ग्राफ से क्वेश्चन मैं यहां पर नहीं करवाऊंगा क्योंकि ग्राफ का यूज आपका वहां पर उतना ज्यादा नहीं आने वाला, ठीक है। इस आज के Revision का, आज के वन शॉट का पर्पज है Class 12th में जो जो चीजें आपको जरूरत पड़ेगी उनका Revision करवाना, ठीक है। यार अगर मैं ऐसे एक एक टॉपिक का हर एक चीज का Revision करवाऊंगा तो भाई फिर तो तुमको पता ही है, मंजिल तो तुमने देखी ही होगी कितने लंबे Revision जाते हैं, ठीक है। तो एक चैप्टर का Revision 7 से 8 घंटे का जाएगा अगर मैं खाली Revision Revision करवाऊंगा, ठीक है। तो वो चीज वैसे पॉसिबल नहीं है और आपको रिक्वायरमेंट भी नहीं है। हम सिर्फ उस पार्ट का Revision करने वाले हैं जिसका जरूरत आपको Class 12th में आकर के पढ़ने वाली है, ठीक है। चल, तो कितना टाइम लगता है? Under root two H by G. अगर मैंने इनिशियल वेलोसिटी 0 रखी है, ड्रॉप कर रहा हूं, एच हाइट गिरने में under root two H by G time लगता है। और जब ये बॉडी गिर चुकी होगी यहां पर, तो गिरने से जस्ट पहले, टकराने से जस्ट पहले फाइनल वेलोसिटी होती है अंडर रूट टू जी एच, ठीक है। Under root two H by G और अंडर रूट टू जी एच। हाँ, बहुत बढ़िया। साथ साथ नोट्स नहीं बन पा रहे, एक बच्चा बोल रहा है। बेटा आज की क्लास में आपको साथ में नोट्स बनाने का मतलब है साथ में न्यूमेरिकल सॉल्व करना, केवल इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेज लिखना, ठीक है। साथ में देखिए यार एक चीज मैं आपको बता दूं, जब भी आप क्लास अटेंड करते हो, चाहे वो आज की क्लास हो, चाहे वो आपकी रेगुलर Arjuna की क्लास हो, चाहे वो Lakshya की क्लास हो, किसी भी क्लास में आप साथ में 100% नोट्स तो कभी नहीं बना सकते, ठीक है। लेकिन इसका यह कतई मतलब नहीं है कि साथ में बनाने नहीं है, ठीक है। करना क्या होता है, क्लास में जो टीचर थ्योरी पढ़ा रहे हैं आपको वो थ्योरी का पोर्शन लिखना है साथ में समझ समझ के, ठीक है। अगर आपको लगता है कि नहीं यार कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बता रहे हैं तो उस टाइम पे लिखना बंद कर दो, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, क्लास के बाद आपको 15 से 20 मिनट आपको एक्स्ट्रा बैठना पड़ेगा और उस टाइम पे आप नोट्स में जो जो पार्ट छूटा है वो Complete कर लोगे, ठीक है। फिर इसके बाद न्यूमेरिकल जब सॉल्व करते हैं तो न्यूमेरिकल में क्वेश्चन लिखने के लिए स्पेस छोड़ो और उसके बाद अपना सॉल्यूशन सॉल्व करो। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहां पर आपको कोई भी सवाल दिया है तो आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लिखना नहीं होना चाहिए, आपका ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कि न्यूमेरिकल को सॉल्व करूं, ठीक है। सॉल्व करना सीख गए तो क्वेश्चन लिख तो अब मैं बाद में भी लोगे ना यार, ठीक है। तो वहां पे आपको यह भी समझ में आएगा आप क्या गलतियां कर रहे हैं, ठीक है। चल भाई, अरे यार एक बच्चा रोए जा रहा है, सर वेक्टर नहीं होगा क्या? भैया कितनी बार बोलूं मैं यार, कितनी बार बोलूं, बोल। वेक्टर होगा, वेक्टर का एप्लीकेशन होगा, क्लास में वेक्टर किस तरीके से यूज करते हैं वो बताऊंगा ना यार, ठीक है। चल भाई, तो उम्मीद करता हूं ये सब आ गया है, ठीक है। अब तीसरा इंपॉर्टेंट बात वो है प्रोजेक्टाइल मोशन।
देख, फिर से बोल रहा हूं, ठीक है, फिर से बोल रहा हूं, इस वन शॉट का पर्पस है Bridge Course. Bridge Course का मतलब है क्लास 11th और Class 12th के बीच में एक पुल बनाना, ठीक है। वो पार्ट्स आपको रिवाइज कराना, उन पार्ट्स की आपको प्रैक्टिस कराना जिनका एप्लीकेशन आप Class 12th में करने वाले हैं, ठीक है। तो आपको क्या होगा, चीजें आपको ज्यादा याद आ जाएंगी। तो इस कोर्स का ये मतलब नहीं, आज के वन शॉट का ये पर्पस नहीं है कि आपको पूरा पूरा काइनेमेटिक्स, पूरा पूरा न्यूटन्स लॉ, सारी चीजें एक एक चीज का मतलब पूरा पूरा करवाया जाए, ठीक है। वो हो भी नहीं सकता यार, प्रैक्टिकली नहीं हो सकता है, खुद से सोच के देखना यार, ठीक है। अगर तूने क्लासेस देखी हैं तो तुझे पता है डिफरेंशिएशन में कितना टाइम लगा था, इंटीग्रेशन में कितना टाइम लगा था, काइनेमेटिक्स, वेक्टर, हर चीज में कितने कितना टाइम लगा था, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, क्या रिवाइज करना है, क्या चीज पढ़ानी है जिसका यूज आपको आने वाला है, ठीक है। तो आज के लेक्चर में सिर्फ वही चीजें कराई जाएंगी। डन। चल भाई, प्रोजेक्टाइल मोशन। अब अगर नॉर्मल मोशन आता है तो प्रोजेक्टाइल मोशन तो बच्चों वाला खेल है। अब देख भाई, यहां पर आपका आएगा वेक्टर का एप्लीकेशन। अगर मैंने कोई एक वेलोसिटी दे रखी है, ठीक है, और ये बॉल है, इसको मैंने फेंका हुआ है, ये आपका ग्राउंड है। ट्वेल्थ में इसी से सवाल बन करके आ जाता है, पता है कैसे, ठीक है। मास की जगह क्या कर देगा, चार्ज कर देगा, और ग्रेविटेशन की जगह क्या कर देगा, इलेक्ट्रिक फील्ड कर देगा, ठीक है। मैं एक एग्जांपल बताता हूं, बस एक बहुत सिंपल सा एग्जांपल बताता हूं कि मैं जो पढ़ा रहा हूं उसका लॉजिक क्या है, उसके पीछे का ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव ये है कि आपको सवाल कुछ दे देगा कि मैंने यहां पर एक चार्ज लिया है क्यू, ठीक है, यहां पर दो प्लेट्स बना दी हैं, ये प्लेट आपकी पॉजिटिवली चार्ज्ड है, ये प्लेट आपकी नेगेटिवली चार्ज्ड है, ठीक है। इस चार्ज को मैंने यहां पर आगे की तरफ वेलोसिटी दे दी है v, ठीक है, और जब ये चार्ज यहां पर जाएगा, लेट अस से इसकी जो लेंथ है वो है L, ठीक है, जब ये चार्ज यहां पर जाएगा तो इसका पाथ कैसा फॉलो होगा, तो मैंने कहा सर पाथ कुछ इस तरीके का फॉलो होगा, ठीक है। अब सवाल कुछ इस तरीके से बनते हैं, ठीक है, सवाल इस तरीके से बनते हैं कि जब ये मास, जब ये चार्ज यहां पर पहुंचेगा तो इसकी वेलोसिटी क्या होगी, कितने टाइम के बाद पहुंचेगा, इसके पास मोशन किस तरीके का होगा, इसकी लेंथ कम से कम कितनी होनी चाहिए कि इसको हिट करने से अवॉइड कर जाए, ठीक है, ऐसे न्यूमेरिकल्स बन करके आते हैं। तो अब इस सवाल में पता है क्या है, देख मैंने कहा यार अगर वेलोसिटी v है, ठीक है, इस चार्ज की वजह से, इस पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज की वजह से ऊपर की तरफ एक इलेक्ट्रिक फील्ड सेटअप हो चुका है, इस इलेक्ट्रिक फील्ड को हम कहते हैं ई, ठीक है। तो यहां पर फोर्स क्या लगेगा, इस पर जो फोर्स लगेगा वो हो जाएगा Q इंटू ई। आगे पढ़ेंगे, इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। लेकिन अगर मैंने कहा इसका फोर्स ये है तो इसका एक्सेलरेशन क्या होता है सर? एक्सेलरेशन होता है फोर्स अपॉन मास, यानी कि क्यू ई बाई एम, ठीक है। अब जब ये चार्ज यहां पर पहुंचेगा, मैंने कहा इसके पास वेलोसिटी, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी अभी भी क्या रहेगी, वी ही रहेगी। क्यों? प्रोजेक्टाइल मोशन में, प्रोजेक्टाइल मोशन में क्या है, नीचे ऊपर भाई एक्सेलरेशन है तो वेलोसिटी ऊपर नीचे चेंज होगी, लेकिन हॉरिजॉन्टल वाली वेलोसिटी हमेशा सेम रहेगी। तो कितना टाइम लगेगा इसको क्रॉस करने में? मैंने कहा टाइम लगेगा एल अपॉन वी, इतने टाइम में ये क्रॉस कर जाएगा, ठीक है, इतने टाइम में। Horizontal distance divided by velocity. कहने का मतलब यह है, ये बिल्कुल सेम वैसा ही सवाल है कि मान के चल मैंने एक मास को हॉरिजॉन्टली फेंका है, एक मास को वी वेलोसिटी से फेंक दिया है, और वी वेलोसिटी से फेंक दिया तो ये कुछ इधर जाकर के गिरेगा। तो जब ये मास यहां पर गिरेगा, टकराएगा, इसकी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी अभी भी क्या होगी, वी होगी, ठीक है। अगर ये डिस्टेंस मैंने दे दिया है एल है, तो एल डिस्टेंस जाने में कितना टाइम लगेगा, एल अपॉन वी टाइम लगेगा। अब कोई बोल दे कि हाइट कितनी है, कोई बोल दे कि जी कितना है, वो सब चीजें निकालने वाला सवाल है। तो कहने का मतलब यह है कि बस अंतर क्या है, यहां अंतर यह है कि यहां पर ग्रेविटी कहां लग रही है, नीचे की तरफ लग रही है, और यहां अंतर क्या है, यहां पर फोर्स या ग्रेविटी कहां लग रही है, ऊपर की तरफ लग रही है, ठीक है। तो जहां जहां ए था वहां वहां मैंने जी से रिप्लेस कर दिया, या जी था वहां ए से रिप्लेस कर दिया। याद आ रही है बातें? तो भैया ऐसा है कि कहानी सारी की सारी सेम है, कहानी में डिफरेंस नहीं है। तो वो पार्ट रिवाइज करना है जिसका एप्लीकेशन आ रहा है, ठीक है। अब जैसे मैंने काइनेमेटिक्स बोला तो काइनेमेटिक्स में यहां पर है प्रोजेक्टाइल मोशन, तो मैंने कहा वी वेलोसिटी है और ये एंगल है थीटा। अब अगर ये एंगल थीटा है तो हमें यह बताना है कितनी दूर जाकर के गिरेगा, कितनी हाइट होगी, कितना टाइम लगेगा। सबसे पहला काम क्या करूं, इसकी वेलोसिटी के दो कंपोनेंट कर लूं, किसी भी वेक्टर को दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में रिजॉल्व कर लो। तो मैंने कहा इस वाले केस में एक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी और एक वर्टिकल वेलोसिटी, इन दोनों में मैंने इसको तोड़ दिया, ठीक है। बता भाई, थीटा के बगल वाला कॉस थीटा, तो ये वेलोसिटी क्या हो जाएगी, v का कॉस थीटा, थीटा के सामने वाला साइन थीटा, क्या आ जाएगा, v का साइन थीटा, ठीक है। अब ये आपका vx हो गया है, ये आपका vy हो गया है, ठीक है। अब ये जिस भी रास्ते में जाएगा ठीक है, तो इसके पास वर्टिकल वाली वेलोसिटी तो चेंज होगी, हॉरिजॉन्टल वाली वेलोसिटी हमेशा सेम रहेगी। तो जब ये बॉल आपकी मैक्सिमम हाइट पर पहुंचेगी तो भी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी वही होगी, वापस आएगी तो भी वही होगी, हर जगह यहां तक की वेलोसिटी सेम रहेगी। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वेलोसिटी का सेम रहेगा, वी एक्स कितना रहेगा, वी कॉस थीटा। यहां पर भी वी एक्स क्या होगा, वी कॉस थीटा, ठीक है। तो वी एक्स कैसा है, हमेशा सेम रहता है। अच्छा अब बता भाई इसको टाइम कितना लगेगा। मैंने कहा जी क्या कर रहा है, एक सेकंड में जी इसकी वर्टिकल वेलोसिटी को खत्म कर रहा है, तो वी वाई को ही तो खत्म करेगा, ठीक है। तो वी वाई को खत्म करने में कितना टाइम लगेगा, तो टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है, तो 2 टाइम्स वी वाई बाई जी कर देना है। वाई वाली डायरेक्शन को एक्स वाली डायरेक्शन से लेना देना नहीं, और एक्स वाली डायरेक्शन को वाई से कोई मतलब नहीं है। तो two V Y by g यानी कि two v sine theta by g, ये लगेगा इसका time of flight, two v sine theta by g, ठीक है। दूसरा केस क्या पूछा तो होता है मैक्सिमम हाइट, ठीक है, ये वाली हाइट एच मैक्स, ठीक है, क्या होगी एच मैक्स, तो initial average velocity into time, ठीक है, तो v y square by two g, ठीक है, v square by two g की जगह क्या आ गया, v y square by two g, तो क्या हो जाएगा v square sine square theta by two g, ठीक है, v square sine square theta by two g. दूसरा आखिरी आपका रेंज, कितनी दूर जाकर के ये बॉडी गिरेगी, ठीक है, तो रेंज क्या होगी, horizontal velocity into time of flight, v square sine two theta by g, ये है आपका रेंज का फॉर्मूला, ठीक है, v square sine two theta by g. Clear है? बोल भाई, याद आ रही हैं पुरानी बातें? डिंग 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 डिंग। चल क्लियर यहां तक की बात, ठीक है। रेंज मैक्सिमम कब होती है? आर इज मैक्सिमम For theta is equals to, बोल कितने थीटा पर रेंज मैक्सिमम होती है, कितने थीटा पर रेंज मैक्सिमम होती है, फटाफट से बता यार। हाँ भाई 45 डिग्री, जब 45 डिग्री होती है तो रेंज क्या होती है, मैक्सिमम होती है। याद आ रही है, 45 डिग्री पर रेंज आपकी मैक्सिमम होती है। इसकी इक्वेशन, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्ट्री क्या होती है, y is equals to, बहुत बढ़िया, 45 डिग्री पर रेंज मैक्सिमम होती है और कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पर रेंज बराबर होती है, मतलब 30 डिग्री और 60 डिग्री पर रेंज सेम होगी, 15 डिग्री 75 डिग्री ऐसे एंगल जिनका एडिशन 90 डिग्री होता है तो वहां पर रेंज कैसी होती है, बराबर होती है। ठीक है, हाँ, equation of trajectory m x plus c है भैया, पैराबोलिक पाथ है, क्या बताया था, Y is equals to x tan theta minus half g x square upon v square cos square theta, या फिर x tan theta 1 minus x upon r। ये है इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी। ठीक है, x tan theta 1 minus x upon r, clear है? चलो बाकी सारी चीजें तो कर लेगा। तो एक क्वेश्चन कर, find time of flight, maximum height, range, height after 1 second.
Velocity after one second. Solve करो। अरे वाह, ऑल डन। अरे बहुत बढ़िया, ठीक है। चल यार, तो सबसे पहले इसके क्या करेंगे, दो टुकड़े कर देता हूं, एक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, दूसरी वर्टिकल वेलोसिटी। 30 40 50 3 4 5 का रिलेशन याद है, ठीक है। तो मैंने कहा इसका हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी क्या हो जाएगा, 30 मीटर पर सेकंड, वर्टिकल क्या हो जाएगा, 40 मीटर पर सेकंड, ठीक है। अगर वर्टिकल वेलोसिटी 40 मीटर पर सेकंड है तो क्या लगेगा, 4 सेकंड जाने में और 4 सेकंड आने में, तो टाइम ऑफ फ्लाइट क्या हो जाएगा, 8 सेकंड, ठीक है। मैक्सिमम हाइट, इनिशियल वेलोसिटी 40, ध्यान से सुनना मेरी बात, वाई डायरेक्शन को, वर्टिकल वाली डायरेक्शन को हॉरिजॉन्टल से लेना देना नहीं है और हॉरिजॉन्टल वाली डायरेक्शन को वर्टिकल से मतलब नहीं है। तो हाइट कौन डिसाइड करेगा, हाइट तो सिर्फ वर्टिकल वेलोसिटी डिसाइड करेगी, ठीक है। तो 40 इनिशियल वेलोसिटी 40 है, जब ये मैक्सिमम हाइट पर पहुंचेगा इसकी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो 30 हो जाएगी ठीक है, वर्टिकल वाली वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो 40 और जीरो का एवरेज लेना है, ठीक है, तो 40 और जीरो का एवरेज 20, 40 और जीरो का मिड पॉइंट क्या होता है 20, और टाइम क्या लगेगा, मैंने कहा एक सेकंड में 10 कम करता है तो 4 सेकंड में यहां पर पहुंचेगा, तो 4 सेकंड लगेंगे, ठीक है। तो average velocity into time 40 plus zero by two into four, twenty into four eighty metres, ठीक है, 80 मीटर्स मैक्सिमम हाइट आ गई। रेंज निकालना है, horizontal velocity into time of flight. अब हॉरिजॉन्टल कितनी है, 30 है, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी हमेशा 30 रहेगी। कितना टाइम लग रहा है, 8 सेकंड लग रहे हैं, आठ या चौबीस, दो सौ चालीस मीटर, ठीक है। हाइट आफ्टर 1 सेकंड, एक सेकंड के बाद हाइट कितनी होगी, ठीक है। मैंने कहा यार एक सेकंड के बाद ये पार्टिकल कुछ यहां पर पहुंचेगा, ठीक है, इसकी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी अभी भी 30 ही रहेगी, इसकी वर्टिकल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, 40 में से एक कम हो गई, 10 कम हो गई, ठीक है। एक सेकंड के बाद की बात कर रहा हूं मैं, तो मैंने कहा एक सेकंड में जी कितना कम करता है, इस पर नीचे की ओर क्या लग रहा है जी, जिसकी वैल्यू है 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। हर एक सेकंड में 10 ही कम करता है तो एक सेकंड बाद 40 की क्या रह जाएगी, 30 रह जाएगी। तो अगर 40 की जगह यहां पर रह गई है 30 मीटर पर सेकंड, तो वर्टिकल वेलोसिटी 30, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी भी 30, तो इसकी नेट वेलोसिटी क्या आ जाएगी, 40 और 30 का root, square root, under root 30 root two, ठीक है। तो velocity after 1 second 30 root two metre per second, ठीक है। और हमें क्या निकालना है, हमें तो हाइट निकालनी है, इवन मैं एंगल भी निकाल सकता हूं ये कि थीटा कितना हो गया 45 डिग्री, ठीक है। टेन थीटा क्या होता है, tan theta is equals to V Y upon V X, ठीक है, वेलोसिटी का एंगल। हमें तो हाइट निकालनी है खैर, तो हाइट के लिए मुझे सिर्फ ये वाली इससे मतलब है, ठीक है। तो एवरेज कितनी है, 40 और 30 का एवरेज, तो 40 plus 30 by two, average velocity into time क्या लगा, एक सेकंड, आंसर आ गया 35 मीटर्स, ठीक है, हाइट आ गई है 35 मीटर्स। क्लियर? चल भाई बता दे, देख ले, सारे सवाल सॉल्व कर दिए तेरे सामने, ठीक है। कहीं कोई दिक्कत हो तो बता, अगर समझ में आ गया तो हार्ट बना दे भाई, क्लियर है तो। उम्मीद करता हूं तुझे पेन भी नहीं चलाना पड़ा होगा, वर्बली तूने सवाल सॉल्व किए होंगे। All clear? ओके।
ऑल करेक्ट। नहीं आया का तो यार सीन ही नहीं है ना भाई। इस तरीके से सोच, मैं सिंपल सी बात बोल रहा हूं, तूने वेलोसिटी के दो टुकड़े कर दिए, एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और एक वर्टिकल कंपोनेंट, ठीक है। आगे का कंपोनेंट क्या है, 30। कंपोनेंट तो बेटा आने चाहिए, ठीक है, मैं पहले ही बता देता, ये कंपोनेंट हो सकता है आप भूल चुके हो, मैं आपको बस ये बता दूं, 3 4 5 का रिलेशन होता है, 3 4 और 5, तो ये एंगल है आपका 37 डिग्री, ये एंगल है 53 डिग्री, ठीक है, 37 डिग्री 53 डिग्री। अब cos 53 क्या होता है, 3 बाई 5, sin 53 क्या होता है, 4 बाई 5। तो मैंने 50 के कंपोनेंट किए, तो ये हो गया 30, ये 40, ठीक है। और फिर इसके बाद अगर एक बार कंपोनेंट आपने बिल्कुल सही किए तो फिर तो सीधा सीधा सवाल आ जाएगा। मैंने कहा जी क्या कर रहा है, एक सेकंड में 10 कम कर रहा है, तो 40 को कितने सेकंड में खत्म कर देगा, 4 सेकंड में। 4 जाने में लगेंगे, 4 सेकंड आने में लगेंगे, तो टाइम ऑफ फ्लाइट क्या हो गया आपका, 8 सेकंड्स हो गया, ठीक है। आप डायरेक्टली इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो, नहीं तो फॉर्मूला लगा दो, इसमें क्या घबरा रहे हो, ठीक है। Two V Y by G या फिर two V sine theta by G, solve कर दो सीधा सीधा। टाइम ऑफ फ्लाइट कैसे निकाला बेटा, मैंने तो वर्बली निकाला, देख, ठीक है। मैंने क्या बोला, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर एक्सेलरेशन है, ऊपर की तरफ वेलोसिटी कितनी है, 40, ठीक है। यानी कि जब ये बॉडी ऊपर जाएगी, जी क्या करेगा, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का मतलब क्या है, एक सेकंड में 10 मीटर पर सेकंड वेलोसिटी कम करता है। तो अगर एक सेकंड में 10 कम कर रहा है तो 40 को कितने सेकंड में खत्म कर देगा सर, 4 सेकंड में खत्म कर देगा। अगर 4 सेकंड इसको जाने में लगे हैं तो 4 सेकंड ही वापस आने में लगेंगे, तो 4 सेकंड मतलब 8 सेकंड में ये वापस आ चुका है। टाइम ऑफ फ्लाइट क्या आ गया, 8 सेकंड आ गया, ठीक है। एक बच्चा बोल रहा है इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी भी निकालो ना। अरे भैया तू खुद से नहीं निकाल सकता बे, कैसी बातें कर रहा है यार, सीधा फॉर्मूले में वैल्यू छापनी है तुझे, फॉर्मूले में वैल्यू छापनी है, इक्वेशन भी निकल आएगी। कुछ तो मेहनत कर ले, कुछ तो कर ले, ठीक है। फोर्थ वाला एक्सप्लेन कर दो प्लीज। चल भाई फोर्थ वाला, हाइट आफ्टर 1 सेकंड, ठीक है। एक सेकंड के बाद हाइट निकालनी है। मैंने कहा देख एक सेकंड के बाद पहले वेलोसिटी निकाल, यहां पर क्या है, ये बॉडी है, ठीक है। अब देख मैंने कहा यार हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो हमेशा कांस्टेंट रहती है, तो हॉरिजॉन्टल तो यहां पर भी 30 होगी एक सेकंड के बाद। ग्रेविटी जी हर एक सेकंड में, जी क्या है, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, हर एक सेकंड में वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकंड या तो कम करेगा या बढ़ाएगा। जब बॉडी ऊपर जा रही है तो वेलोसिटी कम करेगा, जब बॉडी नीचे आती है तो वेलोसिटी जी बढ़ाएगा, ठीक है। अब एक सेकंड में 10 बढ़ाता है या कम करता है, तो और एक ही सेकंड इसको मिला तो एक सेकंड में 10 वेलोसिटी कम कर दी, तो 40 में से 10 कम हो गई तो कितनी बची, 30। अब मुझे क्या निकालना है, मुझे ये हाइट निकालनी है, ठीक है। हाइट क्या होती है, हाइट होती है एवरेज। अब देख मैंने कहा अगर हाइट मतलब वाई डायरेक्शन की वैल्यू, तो वाई डायरेक्शन का हाइट है तो वाई डायरेक्शन की वेलोसिटी लूंगा, तो इनिशियल वेलोसिटी 40, फाइनल वेलोसिटी 30, 40 और 30 का एवरेज इनटू टाइम, ठीक है। तो मैं डिस्प्लेसमेंट क्या लिख रहा हूं, average velocity into time, solve कर दिया।
ठीक है, चल भाई, उम्मीद करता हूं यहां तक की बातें समझ में आ रही होंगी। डन। अरे जब फोर्थ निकाल दिया तो फिफ्थ तो निकाल ही दिया। हम्म, चल भाई, ये बस बता देता हूं, लेकिन मुझे लगता है कि सब कुछ आता है। प्रोजेक्टाइल फ्रॉम हाइट और हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन से ही मतलब है, ठीक है। अगर एक बॉडी को हॉरिजॉन्टली प्रोजेक्टाइल से फेंका हुआ है, एच हाइट से मैंने हॉरिजॉन्टली रिलीज किया है, तो इसका टाइम वही लगता है, इसका टाइम वही होता है जो आपका वर्टिकल उसमें होता है, ठीक है। चल भाई, तो टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होगा इस बॉडी का? टाइम ऑफ फ्लाइट आता है आपका under root of two H by G, same वही फॉर्मूला, सेम वही आंसर, ठीक है। हॉरिजॉन्टल जब ये यहां पर टकराने वाली होगी, तो जब आपकी बॉडी यहां पर टकराने वाली होगी, इसके पास हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी v तो वही रहेगी और वर्टिकल वेलोसिटी कितनी आ जाएगी? Under root two G H, ठीक है। तो नेट वेलोसिटी क्या हो जाएगी? Under root V X square plus V Y square, तो V square plus two G H का अंडर रूट, ठीक है। ये आपकी आ जाएगी नेट वेलोसिटी। एंगल अगर निकालना है, ये वाला एंगल, मैंने कहा थीटा, तो टेन थीटा किसके बराबर होता है? V Y upon V X, यानी कि under root two G H divided by V, ठीक है। हॉरिजॉन्टल रेंज कितनी दूर जाकर के ये बॉडी गिरेगी, तो रेंज की वैल्यू हो जाएगी horizontal velocity into time of flight. Horizontal velocity कितनी है? अंडर रूट, सॉरी वी है और टाइम है under root two H by G, ठीक है। वर्बली आप सारे सवाल सॉल्व कर सकते हैं। जितनी वेलोसिटी है उसको दो से मल्टीप्लाई करना है तो टाइम ऑफ फ्लाइट मिल जाएगा। नहीं बेटा, दो से मल्टीप्लाई नहीं, under root two H by G time of flight मिलेगा यार। दो से क्या कर रहे हो? ये बिल्कुल वही है जो ड्रॉपिंग वाला केस है। अरे यार एच हाइट से ड्रॉप किया था तब भी तो यही वेलोसिटी आई थी। कहां गया? Dropping from height under root two H by G, जो टाइम यहां पर होता है वही सेम टाइम ऑफ फ्लाइट आया, ठीक है।
चल, तो बस एक बात याद रखना, ध्यान से सुनना मेरी बात। अगर आपके पास कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो आप इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करोगे। अगर एक्सेलरेशन वेरिएबल है, मैं लिख ही देता हूं वैसे, ठीक है, अगर आपके पास कांस्टेंट एक्सेलरेशन है, दो ही केसेस आपके पास बनेंगे, या तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट है होगा, ठीक है, या वेरिएबल एक्सेलरेशन होगा। जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो आप इक्वेशन ऑफ मोशन यूज कर सकते हो, ठीक है। और अगर एक्सेलरेशन वेरिएबल है, जैसे किसी भी केस में, ठीक है, सुन ले मेरी बात, जो मैं लॉजिक बता रहा हूं वो एग्जैक्टली वही चीजें बता रहा हूं बेटा जिसकी जरूरत आपको पड़ने वाली है, ठीक है। जब एक्सेलरेशन वेरिएबल है तब आप सिर्फ ये वाला फॉर्मूला यूज करोगे। एक्सेलरेशन क्या है, डीवी बाई डी टी, फिर आपको इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन यूज करना पड़ेगा, या v dv by dx, ठीक है, इसको आपको यूज करना पड़ेगा तभी आपका आंसर आएगा। मतलब क्या, वेरिएबल एक्सेलरेशन वाले केसेस में कभी भी इक्वेशन ऑफ मोशन लगाने की गलती मत करना, ठीक है। चल भाई, तो अब बहुत छोटा सा टॉपिक बताने जा रहा हूं, न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन, ठीक है। छोटा क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि तुमको पता ही है, एनएलएम अगर पढ़ाने चले तो भैया बहुत बड़ा चैप्टर है, ठीक है, बहुत बड़ा। अरे सर बच्चे पढ़ नहीं रहे हैं, ब्रेक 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 चाहिए तो बेटा ले ले, ठीक है, मैं तो बोल ही रहा हूं तेरे के। अगर देख, एक बहुत ही बहुत सिंपल सी चीज तुझे बताता हूं, ठीक है। अगर आप कहीं पर भी ऐसा फील करते हैं कि आप थक गए हैं या आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं या आप पढ़ नहीं पा रहे हैं, ठीक है, तो प्लीज टेक अ ब्रेक। ये ब्रेक ऐसा नहीं होना चाहिए कि आज ब्रेक लिया अगले महीने दोबारा वीडियो खोलेंगे, ठीक है, ऐसा ब्रेक मत ले, ठीक है। पांच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, इससे ज्यादा का आपको ब्रेक नहीं लेना है, ठीक है। फ्रेश होकर के आओ, पानी वानी पियो, ठीक है, थोड़ा सा ताजी हवा लो, ठीक है, और फिर आकर के वीडियो देखो, ठीक है। तो ब्रेक आपको लेना है। जब मैं ब्रेक दूंगा, मैं बोल ही चुका हूं नौ बजे मैं ब्रेक दूंगा, ठीक है। बीच में ब्रेक देने का कोई पर्पज नहीं बनेगा मेरे लिए, ठीक है, क्योंकि हर किसी का टाइम अलग-अलग रहता है। अगर मैं ऐसे बीच-बीच में ब्रेक दूंगा बेटा तो आप भी नहीं पढ़ पाओगे और मैं कवर भी नहीं करवा पाऊंगा पूरा जितना मुझे पढ़ाना है, ठीक है। तो ब्रेक आपको लेना है, बिल्कुल फ्रिक्वेंटली लीजिए, ठीक है, लेकिन प्लीज चैट में रेस्पॉन्सिबली कमेंट करो यार, ठीक है।
देख भाई, तू जितनी बातें बोलेगा ना, तेरी एनर्जी मुझ पर ट्रांसफर हो रही है, जो तू चैट में लिख रहा है ना, ठीक है, वो मैं पढ़ रहा हूं, मैं लगातार चीजें पढ़ रहा हूं, ठीक है, तो जो तू तू बोलता जाएगा ना, सेम वही चीजें यहां पर आती जाती हैं, ठीक है। तो जो तुम्हारी एनर्जी है वही एनर्जी मेरे अंदर रिफ्लेक्ट होगी। तुम अगर सवालों के जवाब दे रहे हो, तुम अगर चीजें बता रहे हो, तो यार मुझे भी लगता है चल ठीक है और कुछ एक्स्ट्रा बता देते हैं। इंटीग्रेशन मैंने बता रहा था, इंटीग्रेशन में सब्स्टिट्यूशन मेथड में कहा बता देते हैं यार बच्चे अच्छे कर रहे हैं तो चल ये भी देख लेते हैं एक बार, ठीक है। तो डिपेंड करता है यार तुम्हारे ऊपर, ठीक, ओके। चल भाई तो शुरू करें न्यूटन्स लॉज। अगर शुरू करना है तो बता दो भाई, हार्ट बना दो फटाफट से बता दे यार। डिंग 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 डिंग, अरे वाह बहुत बढ़िया, ठीक। चल यार तो न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन, ठीक है, फर्स्ट लॉ, अगर इफ एफ एक्सटर्नल जीरो है, अगर किसी भी सिस्टम पर कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगता है, अगर किसी सिस्टम पर कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगता है तो उस सिस्टम का मोमेंटम कांस्टेंट रहता है, ठीक है। एक्चुअल में तो मैं बताऊं न्यूटन्स लॉज जो है ये पॉइंट मासेस के लिए डिफाइंड है। न्यूटन्स लॉज जो है ये पॉइंट मासेस के लिए डिफाइंड है। याद कर, मैंने तुझे बताया था न्यूटन्स लॉ में दो खामियां थी, दो कमियां थी, याद है? स्पेशल कंडीशंस लिखवाई थी, स्टार मार्क करके लिखवाया था हर एक लॉ के ऊपर, ठीक है। कौन कौन से लॉस, दो कंडीशंस थी। पहली चीज, न्यूटन्स लॉ सिर्फ और सिर्फ इनर्शियल फ्रेम में वैलिड होते थे। मतलब क्या, न्यूटन्स लॉ सिर्फ उस फ्रेम में वैलिड होते थे जो एक्सेलरेट नहीं करता था, ठीक है। Sir rainman problem, river boat problem नहीं करवाई। मुझे लगता है कि तुमने बात सुनी नहीं, मुझे लगता है तुमने बात अच्छे से सुनी नहीं। मैंने क्या बोला था बेटा? मैंने बोला था मैं वो वो पार्ट आपको रिवाइज करवाऊंगा जिसकी जरूरत आपको Class 12th में पढ़ने वाली है। मैं बार बार यही चीज बोल रहा हूं, ठीक है। मैंने अपने स्टेटमेंट में कभी भी कोई भी चेंज नहीं किया है। Bridge Course नाम है, one shot in bridge course, ठीक है। सिर्फ उतना पार्ट जरूरत है जो आपको 12th में यूज होने वाला है। रेन प्रॉब्लम, रिलेटिव मोशन आपको जरूरत नहीं पड़ने वाली है, एटलीस्ट अपफ्रंट नहीं पड़ने वाली है, ठीक है। Class 12th में जाते ही जिस चीज की जरूरत पड़ेगी यार वो करवाऊंगा ना भाई।
और अगर वाकई में रेन प्रॉब्लम, रिवर प्रॉब्लम ये देखनी है, रिवाइज करनी है, तो क्लास इलेवेंथ में Revision चल रहा है, ये भी बोल रहा हूं, वो भी तो Revision हो रहा है यार, वहां पर भी तो टॉपिक्स पढ़ा रहे हैं, वहां पर भी सारी चीजें करा रहे हैं। ए यार चल ठीक है। तो अगर नेट फोर्स जीरो है, if there is no net external force, तो सिस्टम का मोमेंटम कैसा रहता है, कांस्टेंट रहता है। इसी चीज को हम बोलते हैं law of conservation of linear momentum, law of conservation of linear momentum, ठीक है। लीनियर मोमेंटम का कंजर्वेशन क्या क्या रहता है, मोमेंटम कांस्टेंट रहता है। तो अगर एक बॉडी रेस्ट पर है तो वो बॉडी रेस्ट पर ही रहेगी, और अगर एक बॉडी मूव कर रही है तो वो बॉडी कांस्टेंट मोशन से या कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करती रहेगी, ठीक है। तो ये बेसिकली आपका कौन सी कंडीशन बताता है, ये आपका इक्विलिब्रियम वाली स्टेट बताता है, ठीक है। ये आपकी बॉडी इक्विलिब्रियम वाली स्टेट बताती है, ठीक है। इक्विलिब्रियम कंडीशन, इक्विलिब्रियम कंडीशन का ये कतई मतलब नहीं होता है कि बॉडी रेस्ट पर है। इक्विलिब्रियम कंडीशन का मतलब है कि या तो वेलोसिटी जीरो है यानी कि बॉडी रेस्ट पर है, या वेलोसिटी कांस्टेंट है। लेकिन गारंटी के साथ नहीं बोल सकता कि बॉडी रेस्ट पर है। इक्विलिब्रियम का मतलब दोनों ही होते हैं, या तो बॉडी रेस्ट पर है या बॉडी कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है, ठीक है, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है, तो दोनों ही का मतलब होता है इक्विलिब्रियम। अब अगर एक बॉडी इक्विलिब्रियम में है तो उस बॉडी पर नेट फोर्स क्या होने वाला है, जीरो होने वाला है, ठीक है। तो जैसे मान के चलो मैंने यहां पर बोल दिया कि एक मेरे पास बॉडी है जिसका मास है 10 केजी, इसको मैंने दो रस्सियों से बांध दिया है, ठीक है। एक का एंगल है 60 डिग्री, एक का एंगल है लेट अस से 30 डिग्री, ठीक है। यहां पर जो टेंशन है वो T1 है, यहां का जो टेंशन है T2 है। क्वेश्चन है फाइंड T1 and T2, ठीक है। चल भाई निकाल ले, सॉल्व कर फटाफट से।
वीर का आंसर आया है T one is equals to fifty. Sir यहाँ कंपोनेंट लेकर के एफ बी डी बनाए क्या? हाँ हाँ, और क्या, दो टुकड़े कर दे इसके, तो इसका कंपोनेंट क्या आएगा, ये वाला और एक ये वाला। तो टी टू का कॉस सिक्सटी, टी टू का साइन सिक्सटी, इसके दो कंपोनेंट कर दे, तो टी वन का साइन थर्टी, टी वन का कॉस थर्टी, ठीक है। हॉरिजॉन्टल वैल्यूज दोनों की बराबर होंगी, तो टी वन का cos thirty is equals to T two का कॉस सिक्सटी, तो T one root three by two, T two by two, तो root three T one is equals to T two. दूसरा क्या है, वर्टिकल जो ऊपर वाले फोर्सेस लग रहे हैं वो किसको बैलेंस करेंगे, वो नीचे के एम जी को बैलेंस करेंगे, हंड्रेड न्यूटन को, ठीक है। तो टी वन का साइन थर्टी प्लस टी टू का sine sixty is equals to M G यानी कि हंड्रेड न्यूटन, ठीक है। तो T one by two plus T two को मैं लिख देता हूं root three T one into root three by two is equals to hundred, तो थ्री टी टू, ठीक है। तो three T one by two plus T one by two, तो ये हो गया two T one is equals to hundred. T one की वैल्यू आ गई पचास न्यूटन। टी वन अगर पचास आ गया तो टी टू यहां से निकल आएगा फिफ्टी रूट थ्री न्यूटन, ठीक है। तो एक आंसर आ गया फिफ्टी रूट थ्री, दूसरा आंसर आ गया फिफ्टी न्यूटन। क्लियर है? बहुत बढ़िया, ठीक है। चल भाई, find M to keep 4 kg block at rest. Option A 2 kg, B 4 kg, C 8 kg या D none of these.
चल यहां पर क्या लग रहा है नीचे की तरफ, mg लगेगा 40 न्यूटन, ऊपर की तरफ क्या लगेगा, टेंशन लगेगा T। अगर इसको इक्विलिब्रियम में होना है तो T कितना होना है, 40 न्यूटन होना है, तो यहां पर भी क्या लगेगा, T लगेगा, जो कितना है 40 न्यूटन। अब ये दोनों आधे लग रहे हैं तो यहां पर क्या हो जाएगा, T बाई टू और T by two. Net force एक पुली पर कैसा रहता है, हमेशा जीरो रहता है, तो net force on a pulley is always zero. तो अगर ये T बाई टू है तो ये कितना हो जाएगा, 20 न्यूटन, तो ये भी कितना है T बाई टू, 20 न्यूटन। तो इस वाली बॉडी पर mg कितना होना चाहिए, तो जितना फोर्स ऊपर लग रहा है उतना ही नीचे, तो 20 न्यूटन, मतलब मास आ गया है 2 केजी, तो 2 केजी यानी कि ऑप्शन ए आंसर आ गया। ठीक है, तो 2 केजी आंसर होना चाहिए। बहुत बढ़िया, ठीक है, गुड, बहुत अच्छे। ठीक है, हम्म, चल भाई, ये दीवार है, ये बॉडी है, इसका रेडियस मैं बोल देता हूँ तीन मीटर है और ये पाँच मीटर की ये स्ट्रिंग है, ठीक है। Find normal reaction applied by the wall, ठीक है। मास दे देता हूँ टेन के जी, तो option A sixty newton, option B eighty newton, C hundred newton या डी फिर से नन ऑफ these. Solve करो। बहुत बढ़िया, डिंग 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 डिंग, बहुत अच्छे। चल भाई ध्यान से देखना यार, क्या बोल रहा है यहां पर आपको बोला है नॉर्मल रिएक्शन निकालना है। देख जब भी ऐसे सवाल दिखें जहां पर आपको कई सारी बॉडीज दे रखी है और आपको दिख रहा है ये इक्विलिब्रियम में, तो सबसे पहले क्या करेगा, इसका फ्री बॉडी डायग्राम बना। मैंने कहा नीचे क्या लगेगा, एमजी लगेगा, तो एमजी कितना होता है, हंड्रेड न्यूटन लग रहा होगा, ठीक है। यहां पर आपका क्या लग रहा है, टेंशन टी लगी रहा है, तो ये वाला आपका टेंशन टी है। मैं काम करता हूं इसको इस तरीके से दिखा देता हूं, ये आपका लग रहा है tension T, free body diagram बना, तो टेंशन क्या है आपका, टी है। दूसरी चीज, अब तीसरा क्या लग रहा है, ये जो बॉल है, ये जो बॉडी है, इस दीवार को अंदर प्रेस कर रही होगी, तो दीवार से राइट साइड में एक नॉर्मल रिएक्शन भी आएगा, तो ये है इसका नॉर्मल रिएक्शन। अब देख, अगर ये बॉडी इक्विलिब्रियम में है, अगर ये बॉडी इक्विलिब्रियम में है तो इस पर नेट फोर्स क्या होगा, जीरो होगा। नेट फोर्स जीरो होने का मतलब क्या है, एक्स डायरेक्शन में भी कोई भी फोर्स नहीं लगेगा, वाई डायरेक्शन में भी कोई भी फोर्स नहीं लगेगा। अब मैंने कहा यार ये जो टी है ये तो तिरछा है, तो क्या करना चाहिए, इसके दो टुकड़े कर लेने चाहिए, इसको दो कंपोनेंट में तोड़ लेना चाहिए। तो मैं इस टेंशन टी के दो कंपोनेंट करता हूं, एक वर्टिकल कंपोनेंट और दूसरा टी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। तो टी का वर्टिकल कंपोनेंट और टी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। अगर मैं ये वाला एंगल थीटा बोल दूं तो ये वाला एंगल भी क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। थीटा के बगल वाला कॉस थीटा, तो टी का कॉस थीटा, थीटा के सामने वाला टी का साइन थीटा। ठीक है, अब बस एंगल निकालना है। तो मैंने कहा अच्छा देख, अगर ये इक्विलिब्रियम में है, अगर ये बॉडी इक्विलिब्रियम में है तो ना तो एक्स डायरेक्शन में भी कोई फोर्स होगा, ना वाई डायरेक्शन में कोई फोर्स होगा। तो जितना नॉर्मल रिएक्शन इधर लग रहा है उतना ही टी साइन थीटा होगा। तो T sine theta will be equal to normal reaction. ठीक है, दूसरा जितना ऊपर की तरफ फोर्स लग रहा है टी का कॉस थीटा, ये mg के बराबर होगा। mg कितना दिया हुआ है, 100 न्यूटन दिया हुआ है। ठीक है, हमें नॉर्मल रिएक्शन निकालना है, हमें निकालना है नॉर्मल रिएक्शन। अब एंगल अगर पता चल जाए तो मैंने कहा एंगल के लिए उसने सवाल में जुगाड़ दे रखी है, जरा देखना यार, उसने वैल्यूज दे रखी थी। ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है, और जब ये राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है बेटा, तो देख यहां पे वैल्यू क्या दे रखी है, ये तीन मीटर है, ये क्या दे रखा है, ये पांच मीटर है। तो तीन मीटर और पांच मीटर, अगर मैं यहां पर एक राइट एंगल ट्रायंगल बना करके दिखा दूं, ये है तीन मीटर, ये है पांच मीटर, तो आप तुरंत बता पाओगे तीन चार पांच का रिलेशन होता है, तो यानी कि ये चार मीटर होगा। तो ये थीटा कितना दिख रहा है, ये थीटा हो गया हमारा थीटा, सामने वाली साइड छोटी है तो छोटा एंगल, ठीक है, थीटा हो गया हमारा 37 डिग्री। ठीक है, थीटा क्या हो गया है, 37 डिग्री। बस अब मैं चाहूं तो ये लिख दूं, दोनों का डिवाइड कर देता हूं। ठीक है, तो tan theta is equals to N upon hundred, तो नॉर्मल रिएक्शन कितना आ गया, 100 का टेन थीटा, 100 का टेन थर्टी सेवन डिग्री। अब टेन थर्टी सेवन क्या होता है, 100 इंटू थ्री बाई फोर, तो आंसर आ गया आपका 75 न्यूटन आ गया। ठीक है, कोई मैच किया? कोई भी नहीं किया, ऑप्शन डी आंसर आ गया। कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं हुई ना?
सेकंड लास्ट क्वेश्चन रॉन्ग है, कौन सा सेकंड लास्ट क्वेश्चन भाई? 20 सही तो किया है, 2 केजी बिना बात को, ये भी सही किया है, चल ठीक है, सही किया ये, कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं करी ना मैंने। Tan theta is equals to N by hundred, N ये रहा, टी का sine theta is equals to normal reaction, T का cos theta is equals to M G, ठीक है, तो tan theta is equals to, uh, N by hundred, तो टेन एन इक्वल्स टू हंड्रेड का टेन थीटा, हंड्रेड का tan thirty seven degree, three by four, answer आ गया सेवेंटी फाइव, आंसर आया है ऑप्शन डी, सही किया है बेटा, ठीक है। काफी सारे बच्चों ने आंसर सिक्सटी लिखा था, चलो सही बात बताऊं तो मैंने भी, मैंने भी यही सोचा था साठ या अस्सी ही होगा, ठीक है। टू बी ऑनेस्ट कैलकुलेशन करते जब मैंने क्वेश्चन फ्रेम किया था मैंने कैलकुलेशन नहीं करी थी, मैंने बोला साठ या अस्सी कुछ होना चाहिए, ठीक है। साठ और अस्सी का रिजल्टेंट कितना, साठ अगर ये है और ये अगर अस्सी, हाँ तो नहीं होना चाहिए ना, ठीक है। चल क्लियर है, समझ में आई बात? आदित्य बोल रहा है सेवेंटी फाइव आने के बाद मुझे लगा था कि मेरा आंसर रॉन्ग है। अरे इसीलिए तो मैंने इसीलिए नन ऑफ दिस का ऑप्शन रख रखा होता है कि मेरी कैलकुलेशन में अगर कुछ मिस्टेक होगी ना तो वो नन ऑफ दिस संभाल लेता है, ठीक है। होता है, कोई बात नहीं, ये कॉन्फिडेंस का गेम है, पता है। कई बार ऐसा होता है कि नन ऑफ दिस आंसर आ रहा होता है हमारा, बहुत बार हुआ यार मेरे साथ तो, जब मैं अपनी Preparation करता था ना तो none of this answer confidence कहीं चेक करता था, क्योंकि काफी टाइम बाद ऐसा होता है, काफी टाइम होता है कि none of this answer generally होता नहीं है, ठीक है। तो वो कॉन्फिडेंस का ही गेम है यार। चल अगला पार्ट, ठीक है, second law, F net, net external force is equals to rate of change of momentum, ठीक है। नेट फोर्स किसके बराबर होता है? Rate of change of momentum के बराबर होता है। F net is equals to rate of change of momentum, ठीक है। एक बच्चा बोला सर ये पीवाईक्यू था क्या? शायद, शायद मुझे याद नहीं, पर शायद, ठीक है। आ, अगर मास कांस्टेंट है, if mass is equals to constant, तो यही फॉर्मूला आपका बन जाता है F net is equals to mass into acceleration, ठीक है। तो ध्यान देना, Newton second law F net equals to M A नहीं होता है। पहली चीज, Newton second law is not F net equals to M A. Newton second law यही है, F net equals to rate of change of momentum. लेकिन अगर मास कांस्टेंट है तो F net equals to M A में ये फॉर्मूला रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। करके देखना चाहो तो कर लेना। D M V by D T, momentum यही होता है, तो एम कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा D V by D T, ठीक है, चल भाई clear. F net equals to rate of change of momentum, F net equals to mass into acceleration. अब कई बार आपको, ठीक है, यूज कहां आने वाला है, जब आपके पास फोर्स पता होगा तो आपको ये निकालना है कि बॉडी का एक्सेलरेशन क्या होगा। ठीक है, मैं आपको जितनी भी सारी चीजें बता रहा हूं, ये सारी की सारे बात, सारे के सारे कॉन्सेप्ट, सारे के सारे लॉजिक आप Class 12th में जाते ही, Class 12th में जाते ही पहले हफ्ते दो हफ्ते के अंदर जितने कॉन्सेप्ट मैंने पढ़ाए ना, पहले हफ्ते दो हफ्ते के अंदर आप पढ़ लोगे PHYSICS में, इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड में। जब आप चार्जेस के बारे में बात करेंगे, जब आप कूलम्स लॉ के बारे में बात करेंगे, दो चार्जेस के बीच में फोर्स कैसा लगता है, तो फिर आपको इक्विलिब्रियम के सवाल बन करके आते हैं कि अच्छा चार चार्जेस रखे हैं, बता देना फोर्स इस चार्ज पर क्या होगा, बता देना इस चार्ज का एक्सेलरेशन क्या होगा। जो कॉन्सेप्ट मैं यहां पर पढ़ा रहा हूं, ये सभी के सभी कॉन्सेप्ट्स Class 12th में पहले दो हफ्ते के अंदर अंदर आपके यूज होने वाले हैं। ठीक है, एक बच्चा बोल रहा है प्लीज चेक सेकंड लास्ट में फोर टी आएगा। भैया कैलकुलेट कर ले, टी टू का cos sixty, T T, T one का साइन थर्टी, कॉस थर्टी। ठीक है, ये दोनों आपस में बराबर हो रहे हैं, तो मैंने क्या लिखा, क्योंकि नेट फोर्स जीरो होना है ना, तो ये क्या हो गया root three by two, one by two, तो टी वन रूट थ्री ये सही है। इन ये दोनों ऐड होकर के हंड्रेड न्यूटन के बराबर होना है, तो T one by two plus, ठीक है, T one by two plus root T two की वैल्यू मैंने छाप दी, ये जो टी टू है रूट थ्री टी वन ये छाप दिया, ठीक है, root three T one into root three by two, तो थ्री टी वन बाई टू, तो वन पॉइंट फाइव और पॉइंट फाइव टू ही तो होता है यार, two T one is equals to this, तो टी वन की वैल्यू पचास आ गई। सही किया है यार बेटा, सही किया है, ठीक है। चल, तो F net equals to M A, clear है। सवाल सॉल्व करते हैं। हम्म।
चल भाई कैसे करेंगे इसको, फटाफट से इन दोनों को सिस्टम मान ले, ठीक है। तो नेट फोर्स कितना लग रहा है, F net, net force is equals to total mass into acceleration. Net force क्या है, 80 माइनस 30, टोटल मास क्या है, 6 प्लस 4 इंटू एक्सेलरेशन, तो 50 इज इक्वल्स टू टेन ए, ए की वैल्यू आ गई है 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो इस सवाल का आंसर आ गया है ऑप्शन ए, यानी कि 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, बहुत बढ़िया, ठीक है। आदित्य, मुन्ना, इब्राहिम, ओके गुड, काफी सारे बच्चों के सही आंसर है, सारे के सारे सही हैं, गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है। चल यार अब इसी सवाल में, इसी सवाल में पूछ लेता हूं, find normal reaction between blocks.
इन दोनों ब्लॉक्स के बीच में नॉर्मल रिएक्शन। बहुत बढ़िया, चल यार तो ध्यान देना, इन दोनों ब्लॉक्स के बीच में जो नॉर्मल रिएक्शन लगेगा, ठीक है, तो वो कुछ ऐसा लगेगा। अच्छा देख, न्यूटन्स लॉ की एक लिमिटेशन है, न्यूटन्स लॉ में इंटरनल फोर्सेस का पता नहीं चलता है। मतलब क्या, हम एक्सटर्नल फोर्सेस तो निकाल सकते हैं, लेकिन इन दोनों के बीच में सिस्टम का इंटरनल फोर्स पता नहीं चल पाता है। क्यों नहीं पता चल पाता? क्योंकि internal force, for every action there is equal and opposite reaction. तो नॉर्मल रिएक्शन ने एक दूसरे नॉर्मल रिएक्शन को का-, काट दिया, तो इसीलिए कभी भी इंटरनल फोर्स पता नहीं चल पाते। तो इंटरनल फोर्स को पता करने के लिए बड़ा सिंपल सा जुगाड़ है, आपको अभी ये पता ही था ये 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से जा रहा है, ठीक है। सिस्टम को इस तरीके से तोड़िए कि इंटरनल फोर्स जो है एक्सटर्नल बन जाए। मतलब क्या, मैंने इसको इस तरीके से तोड़ा कि भैया ये 4 किलो का बॉडी अलग कर दिया और यहां 6 किलो की बॉडी मैंने अलग कर दी, ठीक है। अब यहां कितना फोर्स लग रहा है, 80 न्यूटन लग रहा है। यहां क्या लग रहा है, 30 न्यूटन लग रहा है, ठीक है।
और इन दोनों के बीच में जो फोर्स लग रहा है वो है नॉर्मल रिएक्शन, ठीक है। अब आप चाहे राइट वाले ब्लॉक की स्टडी कर लो या आपकी मर्जी आप लेफ्ट वाले ब्लॉक की स्टडी कर लो, ठीक है, दोनों से ही आंसर सेम आएगा, ठीक है। मतलब क्या, जब भी आपको इंटरनल फोर्स निकालना है तो किसी को ऐसा सॉल्व करो कि वो इंटरनल फोर्स क्या बन जाए, एक्सटर्नल बन जाए। और एक बार अगर एक्सटर्नल बन गया, अब तो F net equals to M A लग दो इसको, ठीक है, तो F net equals to M A क्या हो जाएगा, N minus thirty is equals to four into five, तो नॉर्मल रिएक्शन आ गया यहां से फिफ्टी न्यूटन। आप इसकी भी स्टडी कर सकते थे, यहां क्या हो जाएगा, जिस डायरेक्शन में बॉडी एक्सेलरेट करती है उस डायरेक्शन में फोर्स इज पॉजिटिव, तो 80 minus N is equals to six into five, तो एन अगेन कितना आ गया, 50 न्यूटन। तो चाहे आप कहीं से भी सॉल्व करें आंसर आपका यही आ रहा है, ऑप्शन बी, ठीक है। चल भाई बहुत बढ़िया, अगला सवाल सॉल्व कर यार। तुम लोग लिखने भी नहीं दे रहे हो, क्या चक्कर है, तुम लोग आंसर निकाले जा रहे हो।
चल भाई, उम्मीद करता हूँ सॉल्व कर ही लिया होगा बड़ी आसानी से। यहाँ क्या लग रहा है 60 न्यूटन, यहाँ क्या लग रहा है 40 न्यूटन, ठीक है। तो क्या निकालना है, एक्सेलरेशन निकालना है। एक्सेलरेशन क्या करता हूँ, इन दोनों को ही सिस्टम मान लेता हूँ। जब बॉडी सेम एक्सेलरेशन से मूव करती है तो दोनों को क्या करते हैं, सिस्टम मान लेते हैं। तो जितने एक्सेलरेशन से ये ऊपर जाएगा उतने से ही ये नीचे जाएगा। अब इसमें लगने वाला जो टेंशन टी है ये क्या बन जाएगा, ये आपका हो चुका है इंटरनल फोर्स, ठीक है। तो टेंशन कैसा हो चुका है, इंटरनल फोर्स। अब हमें क्या निकालना है, F net equals to M A. तो net external force is equals to mass into acceleration. अब नेट फोर्स क्या लगेगा, 60 माइनस 40, मास क्या है 6 प्लस 4 इंटू एक्सेलरेशन ए, तो ए की वैल्यू आ गई 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। कहाँ गया दो, ऑप्शन सी, ठीक है, क्लियर। चल भाई <laughs> मुझे बहुत सारे कद्दू गैंग यहाँ पर दिखाई दे रही है। ओके, कद्दू गैंग ओपी, ठीक है। हमारे कॉलेज में एक कहावत थी, कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा। <laughs> चल भाई। <laughs> हम्म, कंस्ट्रेंट रिलेशन जरूरत नहीं पड़ेगी ट्वेल्थ में, कंस्ट्रेंट रिलेशन की जरूरत नहीं चलेगी। अबे कोबरा गैंग कहाँ से आ गई भैया? तुम लोगों ने क्या मतलब माफिया वाफिया ज्वाइन कर रखे हो क्या? एक कोबरा गैंग आ गई, बताओ। तुम लोग ना दंगे करवाओगे किसी दिन। ये लो।
Find acceleration of blocks. Solve कर भाई। लो। ओहो हो, ऑप्शन ऑप्शन ढक गए। डिडिंग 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 डिंग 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 डिंग। बहुत बढ़िया। यहां कितना फोर्स लग रहा है? टू एम जी। यहां कितना लग रहा है? एम जी। ठीक है, अब एम जी के क्या करने पड़ेंगे? दो टुकड़े करने पड़ेंगे। ठीक है, तो एम जी के अगर मैं दो कंपोनेंट करता हूं तो एक कंपोनेंट ये वाला और दूसरा कंपोनेंट ये वाला। ये वाला एंगल अगर 30 डिग्री होता है तो ये वाला एंगल भी कितना होगा? 30 डिग्री। ठीक है, याद कर भाई कैसे ये 30 डिग्री हो रहा है। मैंने कहा बड़ा सिंपल सा लॉजिक है। अगर मैं इस तरीके से डायग्राम बना रहा हूं, ध्यान से देख, अगर मैं इस तरीके से डायग्राम बना रहा हूं, ठीक है, ये वाला एंगल क्या था? थीटा। अगर ये एंगल थीटा है, आपका यहां पर कोई चीज नीचे की तरफ लग रही है, ठीक है, एमजी लग रहा हो या जो भी हो, और आपको इसको कंपोनेंट में तोड़ना है, तो मैंने कहा यार जब मैं यहां से तोड़ूंगा तो ये वाला एंगल थीटा, तो ये 90 माइनस थीटा, ये वापस से क्या बन जाएगा? थीटा। अब mg के दो टुकड़े कर दे तो mg का क्या हो गया, ये mg का कॉस थीटा थीटा के बगल वाला कॉस थीटा, और ये क्या आ गया mg का साइन थीटा, यानी कि साइन 30 डिग्री, ठीक है। mg का साइन 30, mg का साइन 30 कितना होता है, mg बाई टू, ठीक है। अच्छा ये mg का कॉस थीटा, इसको तो कोई दिक्कत ही नहीं, ये तो कौन बैलेंस कर लेगा, ये तो नॉर्मल रिएक्शन बैलेंस कर लेगा, तो इसको तो हमें देखना ही नहीं है। हमें क्या देखना है, हमें देखना है F net equals to M A. अब मैं सिस्टम की इक्वेशन लिख रहा हूं, net external force is equals to total mass into acceleration. यहां एफ नेट कितना लग रहा है, टू एम जी, माइनस यहां कितना लग रहा है एम जी, दो, दोनों का नेचर उल्टा है, ये इधर ले जाना चाह रहा है, ये इधर ले जाना चाह रहा है, minus M G by two is equals to two M plus M into A, ठीक है। तो ये बन गया three M G by two is equals to three M into A, three M से थ्री एम खत्म हो गया, ए की वैल्यू बन गई है G by two, option B answer आ गया, ठीक है। चल, अरे पूरी रैंकिंग ही पलट गई वे, देख रहा है। चल भाई, अब बात करते हैं स्यूडो फोर्स के बारे में, ठीक है। स्यूडो फोर्स क्या होता है? तो basically pseudo force non inertial frame में न्यूटन्स लॉ लगाने के लिए, नॉन इनर्शियल फ्रेम में ध्यान से देखना, Newton's law non inertial frame में डायरेक्टली एप्लीकेबल नहीं होते हैं, Newton's law non inertial frame में डायरेक्टली एप्लीकेबल नहीं होते हैं, ठीक है। तो नॉन इनर्शियल फ्रेम में न्यूटन्स लॉ लगाने की जुगाड़ है स्यूडो फोर्स, ठीक है। तो स्यूडो फोर्स क्या है? बेसिकली नॉन इनर्शियल फ्रेम में अगर मुझे न्यूटन्स लॉज लगाने हैं तो मुझे स्यूडो फोर्स का यूज करना पड़ेगा। कैसे यूज करते हैं? तो मैं कुछ क्वेश्चंस की हेल्प से आपको स्यूडो फोर्स बताता हूं और यहां पर आपको समझ में आएगा कि स्यूडो फोर्स किस तरीके से यूज करते हैं। तो लेट अस से हमारे पास एक कोई इस तरीके की कार्ट है, ठीक है, और ये कार्ट आगे की तरफ जा रही है ए एक्सेलरेशन से, ठीक है, और यहां पर एक कोई धागा है जो इस तरीके से पेंडुलम से बंधा हुआ है। मुझे यहां पर ये थीटा निकालना था, ठीक है, तो क्वेश्चन है फाइंड थीटा, ठीक है, ये थीटा निकालना है जब ये इक्विलिब्रियम कंडीशन में होगा, मतलब एक ऐसा कुछ होगा, ठीक है। ऑप्शन ए दे देता हूं tan inverse A by G, option B tan inverse G by A, option C 45 degree, और ऑप्शन डी हमेशा की तरफ नन ऑफ दीज, ठीक है। ले भाई, जिसको सॉल्व करना है पहले अपने हाथ पैर मार लो, फिर हम इसको सॉल्व करते हैं। Sir how to participate in poll. बेटा पोल में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको सिर्फ चैट में आंसर देने हैं, जैसे बाकी बच्चे दे रहे हैं ए बी सी डी, जो भी आपका आंसर है वो आपका पोल में काउंट हो जाएगा, ठीक है। चल भाई, उम्मीद करता हूं, देख बड़ी सिंपल सी बात है, ठीक है, स्यूडो फोर्स कुछ नहीं है, बड़ा सिंपल सा लॉजिक है। अगर आपके, अगर आपके सिस्टम में या क्वेश्चन में कोई आपको परेशान कर रहा हो, ठीक है, जैसे आपकी जिंदगी में अगर आपको कोई तंग करता है तो क्या करते हो, ठीक है, कोई अगर आपको कोई बच्चा स्कूल में बुली करता है, कोई चीज, कोई कोई दिक्कत है आपको परेशान करती है, तो क्या करते हो, उस परेशानी से भागते हो या उसको फेस करते हो, ठीक है। हम इंजीनियर्स हैं, ठीक है, तो ऐसा तो नहीं होता कि कोई चैलेंज आए, कोई मुश्किल आए तो हम उससे भाग जाएं, ठीक है, वो तो कहानी पॉसिबल ही नहीं है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले जो हमें परेशान करता है हम उसको परेशान करते हैं, मतलब पहले तू आ जा, तेरे से निपट लेते हैं, ठीक है। तो ऐसा था भाई, यहां पर अच्छा खासा ये पेंडुलम लटका हुआ था, ठीक है, रायता कौन, रायता कौन फैला रहा था? मैंने कहा अरे सर ये, ये कार्ट जो है ना, ये आगे जाने से बड़ा रायता फैला रही है, बड़ा परेशान कर रही है, ठीक है। तो मैंने कहा ऐसा है बेटा कि ये कार्ट को ही रोक देता हूं, भाग यहां से।
हिले, हिलने मत देना, ठीक है, हिलने मत देना। और अगर हिलने नहीं दिया, मैंने कहा क्या करूंगा, अच्छा कार्ट अगर आगे जा रही है तो आगे जाने के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, इस कार्ट को रोकना पड़ेगा। तो रोकने के लिए क्या करना पड़ेगा, ए एक्सेलरेशन पीछे देना पड़ेगा। और PHYSICS की दुनिया में एक सिद्धांत है, ठीक है, हम सेल्फ सेंटर्ड होते हैं। PHYSICS का ऑब्जर्वर कैसा होता है, सेल्फ सेंटर्ड होता है, लेकिन इंपार्शियल होता है, वो बेईमानी नहीं करता है। मतलब क्या भैया, चाहे जो भी हो जाए, ठीक है, पक्षपात किसी के साथ नहीं होने दूंगा मैं, ठीक है। मतलब ये जैसा जैसा एक बच्चे के साथ करूंगा पूरी क्लास के साथ भी वही चीज होगी, ठीक है। तो अगर मैंने कार्ट को रोका, कार्ट को रोकने के लिए क्या किया, पीछे ए एक्सेलरेशन दिया, तो इसको भी क्या करूंगा, पीछे ए एक्सेलरेशन दूंगा। अब ध्यान देना, एम मास को अगर मान के चल इसका मास एम है, तो एम मास को ए एक्सेलरेशन देने के लिए कितना फोर्स देना पड़ेगा, एम इंटू ए, और इसी को हम कहते हैं स्यूडो फोर्स, ठीक है। तो ये क्या लग गया, एक्सेलरेशन की उल्टी डायरेक्शन में फोर्स लगा। तो अगर बॉडी का मास एम है तो एम मास को ए एक्सेलरेशन देने के लिए एम ए फोर्स देना पड़ा। नीचे की तरफ क्या लग रहा है, एम जी लग रहा है। अब मैंने कहा ये बता, कार्ट के, अब देख कार्ट रुक चुकी है, कार्ट तो रुक चुकी है, कार्ट रुकने का मतलब है कार्ट के फ्रेम में अब बैठ गया हूं मैं, ठीक है, ये ऑब्जर्वर बात कर रहा है। और अब एक बात बताना, अगर आपकी कार्ट रुक चुकी है तो इस पर नेट फोर्स क्या होगा, सर नेट फोर्स जीरो होगा। अगर नेट फोर्स जीरो होता है तो नेट फोर्स जीरो मतलब टी के दो कंपोनेंट कर देता हूं, एक टी का ये वाला कंपोनेंट, दूसरा टी का ये वाला कंपोनेंट, ये एंगल भी थीटा है, तो ये क्या हो जाएगा, टी का कॉस थीटा, टी का साइन थीटा। तो अब इस वाले फ्रेम में क्या है, ये तो इक्विलिब्रियम में है, तो टी का साइन थीटा किसके बराबर होगा, एम ए के बराबर होगा, और टी का कॉस थीटा, अरे क्या हो गया भाई, टी का कॉस थीटा ये किसके बराबर होगा, ये एम जी के बराबर होगा, ठीक है। रेशियो ले लूं तो tan theta is equals to A by G, तो theta is equals to tan inverse A by G, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है, tan inverse A by G. Ding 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 ding. अबे यार हर बार तुम्हारी रैंकिंग चेंज हो रही है बे, ये क्या बदतमीजी है, हर बार आंसर कहां गया वो, पूरी रैंकिंग ही पलट गई भाई, क्या हुआ ये। दरकाई, आदित्य, अभी, रवि, मन, मीत, हार्डवर्क गेमर।
ये 11 पे पहुँच गया। फैजल गेम खेलने लग गया था क्या बे? वेदिका, आर्यन, ओहो, एक सवाल गलत किया और सीधा आपकी रैंक पाताल लोक में पहुँच जाती है, हैं? <laughs> चल ठीक है, तो स्यूडो फोर्स कुछ और नहीं है, बेसिकली जो भी चीज आपको परेशान कर रही है आप उसको परेशान कर दो, ठीक है। मतलब क्या, जो भी चीज एक्सेलरेट कर रही है नॉन इनर्शियल फ्रेम को रोक दो, ठीक है। नॉन इनर्शियल फ्रेम में स्यूडो फोर्स मतलब न्यूटन्स लॉ लगाने की जुगाड़ है, ठीक है। फ्रिक्शन ले भाई, फ्रिक्शन भी देख ले, वैसे मैं बताने नहीं वाला था, फ्रिक्शन बड़ा आसान सा टॉपिक है, ठीक है। अगर एक बॉडी पर फ्रिक्शन लगता है, मैं सिंपल सी चीजें बता रहा हूं, ठीक है, लो, ठीक है। सबसे पहली चीज लिमिटिंग फ्रिक्शन कितना होता है, mu times of normal reaction, ठीक है। और अगर मैं एक बॉडी पर कोई फोर्स लगाता हूं, मैंने अगर बॉडी पर कोई फोर्स लगाया तो इस बॉडी पर क्या लगेगा, पीछे की डायरेक्शन में एक फ्रिक्शन लगता है, ठीक है, जिसकी वैल्यू लिमिटिंग फ्रिक्शन से कम होती है या उसके बराबर, ठीक है। लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होता था? लिमिटिंग फ्रिक्शन होता था मैक्सिमम अवेलेबल फ्रिक्शन, जिसको मैंने बोला था फ्रिक्शन की औकात, ठीक है। ये फ्रिक्शन इससे ज्यादा, इससे ज्यादा नहीं लग सकता है, फ्रिक्शन की औकात, this is the maximum available friction, इससे ज्यादा फ्रिक्शन नहीं लग सकता है, ठीक है। दूसरी चीज, फ्रिक्शन की जिंदगी का मकसद याद आ रहा है? फ्रिक्शन की जिंदगी का मकसद क्या होता था? अरे पुराने डायलॉग हैं यार। फ्रिक्शन की जिंदगी का क्या मकसद था? आदित्य, हाँ, अरे वाह, ऑपोजिट रिलेटिव मोशन, ये डायलॉग बोला था मैंने। फ्रिक्शन की जिंदगी का एक ही मकसद था, रिलेटिव मोशन का खात्मा। अरे गैंग्स ऑफ वासेपुर नहीं देखी अब तुम लोग बहुत छोटे हो गए, मैं सही बात बताऊँ, ठीक है। गैंग्स ऑफ वासेपुर जब मैं कॉलेज में था तब रिलीज हुई थी और वो उस टाइम की Super डुपर हिट मूवी थी।
ठीक है। फ्रिक्शन, फ्रिक्शन ध्यान से सुनना, इसका लॉजिक क्या था? फ्रिक्शन मोशन के अगेंस्ट नहीं लगता है, फ्रिक्शन मोशन के अगेंस्ट नहीं लगता है, फ्रिक्शन रिलेटिव मोशन के अगेंस्ट लगता है। फ्रिक्शन की जिंदगी का एक ही मकसद है, रिलेटिव मोशन का खात्मा। मतलब क्या, दो सरफेस बस रगड़े नहीं आपस में, ठीक है, दो सरफेस बस आपस में रगड़ने नहीं चाहिए, ठीक है। चल भाई, तो मान के चल अब एक ब्लॉक है, यहां पर मैंने इसको इस तरीके से रख दिया है, म्यू है लेटस से पॉइंट फाइव, मास है लेटस से टेन के जी, ठीक है, और हम्म, पहला सवाल, find minimum force required to move the block. इस ब्लॉक को मूव करने के लिए कम से कम कितना फोर्स चाहिए, फटाफट से बता दे, ठीक है। जब भी सवाल में आपको दिख जाए minimum, maximum, range, limiting, just, ऐसे शब्द दिख जाएं तो कौन सा फ्रिक्शन लगता है? इस बॉडी पर लगने वाला फ्रिक्शन होगा लिमिटिंग फ्रिक्शन।
ठीक है, लिमिटिंग फ्रिक्शन, जैसे ही मुझे दिखा कि मिनिमम लिखा है तो कौन सा फ्रिक्शन लगेगा, लिमिटिंग फ्रिक्शन। और लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होता है, तो लिमिटिंग फ्रिक्शन होता है mu times of normal reaction. Mu कितना है, 0.5, नॉर्मल रिएक्शन क्या है, 100 न्यूटन, क्योंकि नीचे की तरफ mg लग रहा है, mg कितना है आपका 100 न्यूटन, तो नॉर्मल रिएक्शन ऊपर लगेगा। हमेशा नॉर्मल रिएक्शन mg के बराबर हो ऐसा कतई जरूरी नहीं है, लेकिन यहां इस केस में है। ठीक है, चल भाई, तो ये कितना आ गया, 50 न्यूटन। अब अगर 50 न्यूटन है तो इसको मूव कराने के लिए भी कितना चाहिए, F should be equals to limiting friction, तभी तो ये मूव करेगा। ठीक है, तो 50 न्यूटन आपका आंसर आ गया। 50 हमारा आंसर आ गया। डन। चल अगला सवाल। चार के जी, छह के जी, frictional force acting on six K G block, छह के जी वाले ब्लॉक पर कितना फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है? सॉल्व कर।
चल भाई, फ्रिक्शन कितना लगेगा यहां पर? फ्रिक्शन होता है mu times normal reaction. Mu कितना है? 0.8। नॉर्मल रिएक्शन क्या हो जाएगा? 60, आठ छिंग अड़तालीस, 48 न्यूटन लगेगा, है ना। फ्रिक्शन कितना लग जाएगा? 48 न्यूटन। डन। सर ये पोल यूट्यूब पे कैसे काम कर रहा है? यही तो जादू है बेटा pw का। क्या हुआ, रॉन्ग हो गया? अरे गलत है ये, लिख ले कॉमन मिस्टेक। ये है 40 न्यूटन, एमजी लग रहा है 40 न्यूटन, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है भाई, कॉमन मिस्टेक क्यों है? क्योंकि ज्यादातर बच्चे कई बार क्या करते हैं, देख तूने गलती नहीं करी, मुझे पता है, मैं यहां पे चैट देख रहा हूं, काफी सारे बच्चों का आंसर 40 आ रहा है, ठीक है, लेकिन बीच बीच में कुछ कुछ आंसर ऐसे आ रहे हैं जो 48 भी हैं, ठीक है। ये डिफरेंस है। बाहर जाकर के पूछेगा ना, बाहर जाकर के ये सवाल कहीं पे पूछ ले, ठीक है, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो यही आंसर देंगे 48। क्यों? क्योंकि उनको बताया गया है कि फ्रिक्शन की वैल्यू होती है म्यू एन, ठीक है, जबकि ये फ्रिक्शन की वैल्यू नहीं है, ये फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू है। ये बिल्कुल वैसा ही है कि जैसे तेरी जेब में जो रुपए रखे हैं, मान के चल तेरी जेब में रखे हुए हैं 500 रुपए, ठीक है, तो 500 रुपए रखे हुए हैं तो इसका मतलब ये थोड़ी कि 500 रुपए खर्च करके आ जाएगा, नहीं, 500 रुपए क्या है, 500 रुपए तेरे खर्च करने की मैक्सिमम लिमिट है, 500 से ज्यादा खर्च नहीं करेगा। लेकिन अगर तू बाजार जा रहा है और बाजार जाकर के कोई सामान 100 रुपए में आता है तो 100 रुपए ही तो खर्च करके आएगा, ठीक है। तो मैंने कहा यार अगर यहां पर फ्रिक्शन ज्यादा से ज्यादा कितना हो सकता है, 48 न्यूटन, ठीक है। फ्रिक्शन कहां लग रहा है, इधर लग रहा है। टेंशन कहां लगेगा, टेंशन आगे लगेगा, ठीक है। और फ्रिक्शन की जिंदगी का मकसद क्या है, ये बॉडी मूव नहीं करनी चाहिए, रिलेटिव मोशन का खात्मा, तो ये बॉडी हिलनी नहीं चाहिए, ठीक है। अब अगर ये बॉडी मूव नहीं कर रही है तो ये बॉडी भी मूव नहीं करेगी, और इसको रोकने के लिए टेंशन कितना चाहिए, 40 न्यूटन, तो ये भी टेंशन कितना हो गया, 40 न्यूटन। तो फ्रिक्शन को रोकने के लिए, फ्रिक्शन को इस बॉडी को मूव करने से प्रिवेंट करने के लिए 40 न्यूटन देना है, ठीक है। फ्रिक्शन दे कितना सकता है, 48 न्यूटन, मतलब जेब में रखे हैं 48 रुपए, ठीक है, खर्च करने के लिए चाहिए कितने, 40 रुपए, तो यार 48 थोड़ी खर्च करके आ जाएगा, पागल थोड़ी है। तो फ्रिक्शन कितना खर्च करेगा, 40 न्यूटन खर्च करेगा। और ये कौन सा फ्रिक्शन लगेगा, it will be static friction. कौन सा फ्रिक्शन लगेगा, स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है। इसीलिए स्टैटिक फ्रिक्शन को सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स भी कहा जाता है। तो फ्रिक्शन कितना लग रहा है, 40 न्यूटन।
फिफ्टी परसेंट लोग, ठीक है, अभी भी देख ले भाई। अब देख लेते हैं कि क्या हालात हैं, ठीक है। बारह में से ग्यारह दरकाए, ओके, दरकराए, भाई नाम कम से कम सही रख लिया कर यार, तो मैं प्रोनाउंस भी कर पाऊंगा। जैसे मान कुमार गुप्ता, ठीक है, मीत, आदित्य, अभी, रवि, हार्ड work गेमर, <laughs> ठीक है, ठीक है, चल अब ये क्या प्रोनाउंस करूं यार मैं, पता नहीं कौन सी लैंग्वेज में लिख देते हैं। समृद्ध, आर्यन, संकेत, वेदिका, संध्या रानी, ठीक है, user at the rate Y T, email I D लिख देता अपनी, चल ठीक है। काफी सारे बच्चों के आंसर बिल्कुल सही सही आ रहे हैं। <laughs> एक वो लिख रहा है फेविक्विक, ठीक है। सेंट्रीपीटल फोर्स, किसी बॉडी को सर्कुलर मोशन करना है, अगर किसी भी बॉडी को, अगर किसी भी बॉडी को सर्कुलर मोशन करना है तो सेंट्रीपीटल फोर्स वो फोर्स है जो किसी ना किसी रियल लाइफ फोर्स को देना पड़ेगा, ठीक है। तो सर्कुलर मोशन करने के लिए रिक्वायरमेंट, ठीक है, अगर एक बॉडी को सर्कुलर मोशन करना है, अगर एक बॉडी को सर्कुलर मोशन करना है तो इस सेंट्रीपीटल फोर्स की रिक्वायरमेंट है। इस सेंट्रीपीटल फोर्स की वैल्यू होती है v इंटू ओमेगा या फिर v स्क्वायर बाई are या फिर ओमेगा स्क्वायर इंटू आर, ठीक है। यहां पर ओमेगा क्या है? ओमेगा है इसकी एंगुलर वेलोसिटी। ओमेगा किसके बराबर होता है? Omega is equals to V by R या v is equals to omega R, ठीक है। ये है सेंट्रीपीटल फोर्स। हाँ, इतनी डिमांड है, अरे वाह, तुम लोगों को तो डायलॉग भी याद है वे। इतनी डिमांड है सेंट्रीपीटल फोर्स, वो डिमांड है, वो मांग है। बेसिकली क्या है कि अगर ये ऐसे मान लो पिक्चर की टिकट है, ठीक है, तो अगर तुम्हें सिनेमा हॉल में जाकर के मूवी देखनी है तो इतनी टिक, इतने रुपए की टिकट तो तुमको खरीदनी पड़ेगी। अब तुम अपनी जेब से रुपए दो, अपने दोस्त की जेब से रुपए दिलवाओ या अपने पिताजी की जेब से दिलवाओ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। कहने का मतलब यह है, यह डिमांड तो पूरी करनी पड़ेगी। अगर तुमने ये डिमांड पूरी नहीं करी है तो बॉडी सर्कुलर मोशन नहीं कर पाएगी।
चल ठीक है, तो अब जैसे हो सकता है यहां पर मैं टेंशन से कुछ दे दूं कि यहां पर अगर मैं इसको इस तरीके से बांध रहा हूं तो ये मास अगर m है, लेंथ अगर L है, ठीक है, और अगर मैं इसको ओमेगा स्पीड से घुमा रहा हूं तो यहां पर जो टेंशन लगेगा वो कितना लगेगा, T will be equals to m omega square L, ठीक है। यहां पर क्या लग रहा है, वो टेंशन दे रहा है। अगर इसी की जगह मान के चलो ये एक मास प्लेनेट, एक कोई सन है कैपिटल एम का, ठीक है, और यहां पर एक कोई प्लेनेट है और ये अगर इस तरीके से सर्कुलर मोशन कर रहा है v स्पीड से, रेडियस इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है r, तो इस बार जो ग्रेविटेशनल फोर्स होगा वो सेंट्रीपीटल फोर्स प्रोवाइड करेगा, ठीक है, it will be equals to m v square by r, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा, G capital M small m by r square, M V square by r, ठीक है, आर से आर खत्म कर दो, तो चाहो तो आप बोल सकते हो कि v कितना हो जाएगा, v हो जाएगा G capital M by R का अंडर रूट। याद करना इसको हम कुछ बोलते थे ग्रेविटेशन में, इसको हमने क्या बोला था, ऑर्बिटल वेलोसिटी, ठीक है, ऑर्बिटल वेलोसिटी, ग्रेविटेशन चैप्टर में पढ़ा था, क्या बोला था, ऑर्बिटल वेलोसिटी, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि भैया ऐसी डिमांड है, वो मांग है जो पूरी करनी पड़ेगी, ठीक है। हाँ चल भाई, तो यहां तक की बात थी न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन की, ठीक है, ये चीजें थी जो आपको जरूरत पड़ने वाली थी। अब थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं, ठीक है, फिर इसके बाद शुरू करेंगे हम work पावर एंड एनर्जी, ठीक है। तो work पावर एनर्जी हम शुरू करेंगे इसके बाद पहले, और ये है अभी तक की रैंकिंग्स, ठीक। चल तो आखिरी टॉपिक है work पावर एनर्जी, ठीक है। ग्रेविटेशन बहुत छोटा सा पार्ट है, मतलब बहुत ज्यादा मुझे बताने नहीं, क्योंकि ग्रेविटेशन आप दोबारा से ट्वेल्थ में आप दोबारा से सारी बातें पढ़ोगे, ठीक है, मतलब पढ़ोगे एज इन मास की जगह चार्ज हो जाएगा, बस इतना सा अंतर आएगा, ठीक है। तो छोटा सा पार्ट बचा हुआ है।
हाँ हाँ आ गए, वेलकम सर, वेलकम बैक। ओ हो हो, इतना welcome sir. Eleventh wasted, what to do, please help. पढ़ ले भैया, एक ही बात हो सकती है, ठीक है, एक ही सॉल्यूशन होता है इसका, बोलने से कुछ नहीं होता बेटा। वेस्टेड है तो पढ़ाई कर, जो चीज मिसिंग है वो चीज को कवर करना, ठीक है। चल, कॉफी हमें भी सर, चाय है चाय, अपन चाय वाले आदमी है, ठीक है।
जीवन चाय से निकलता है। हम्म, चल तो शुरू करते हैं work पावर एनर्जी। ठीक है, सबसे पहले work क्या होता है, तो work को हमने डिफाइन किया है, work is equal to F vector dot DS vector का इंटीग्रेशन। ठीक है, यहां पर डीएस क्या है, DS is the displacement of point of application of force, point of application of force. ठीक है, जो भी फोर्स का पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन होगा, जो भी फोर्स का पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन होगा उसका डिस्प्लेसमेंट। मतलब क्या, मतलब ये कि अगर ये बॉडी है, ठीक है, और इस बॉडी पर फोर्स लगा रहा हूं इस वाले पॉइंट पर, तो डिस्प्लेसमेंट इस वाले पॉइंट का देखूंगा। ठीक है, ये है पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन। पूरी बॉडी के डिस्प्लेसमेंट से मुझे मतलब नहीं है। ट्रांसलेशन में जनरली कोई दिक्कत नहीं होती है, ट्रांसलेशन में कोई समस्या नहीं होती, कोई रायता नहीं फैलता। लेकिन जब बॉडी ट्रांसलेशन के साथ साथ रोटेशन भी करती है तो वहां पर पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन अलग हो जाता है और बॉडी का डिस्प्लेसमेंट अलग हो सकता है। जैसे याद करना, रोलिंग के केस में फ्रिक्शन का work डन जीरो होता था। ग्राउंड पर रोलिंग के केस में फ्रिक्शन का work डन जीरो होता था। क्यों? क्योंकि रोलिंग में अगर ग्राउंड पर एक बॉडी रोल कर रही है तो पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन यानी कि बॉटम मोस्ट पॉइंट वो कैसा रहता था, रेस्ट पर रहता था, तो इसीलिए पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन मूव नहीं करता था। ठीक है, अब अलग-अलग टाइप के work डन निकालना। ठीक है, हमने ये देखा work क्या है, एफ डॉट डी एस का इंटीग्रेशन। ठीक है, सबसे पहले बात कर लेते हैं अलग-अलग टाइप के work डन। ठीक है, पहला है एफ इज कांस्टेंट, अगर फोर्स कांस्टेंट है and acting at angle theta. ठीक है, एक कांस्टेंट फोर्स है और एंगल दिया हुआ है, एक कांस्टेंट फोर्स है, लेट अस से आपके पास ये एक बॉडी है, ठीक है, और इस बॉडी पर ये कुछ फोर्स है इस तरीके से, कांस्टेंट मैग्नीट्यूड का है और ये बॉडी से बेसिकली थीटा एंगल दूरी पर है, थीटा एंगल है, और डिस्प्लेसमेंट कहाँ है, इस डायरेक्शन में है। This is the direction of displacement. तो इस केस में work डन क्या होगा, इस केस में हम work डन सीधा सीधा लिख सकते हैं कि work done is given by F force into displacement into cos theta, F into S into cos theta. इसी को कई बार हम लिख देते हैं पैरेलल फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट या फिर फोर्स इनटू पैरेलल डिस्प्लेसमेंट, दोनों ही बातें बिल्कुल सेम हैं।
ठीक है, F into S into cos theta. तो जब आपका, जब आपका फोर्स कांस्टेंट होता है तो क्या करोगे, सीधा सीधा F into S into cos theta, या पैरेलल फोर्स, फोर्स का पैरेलल वाला कंपोनेंट F का कॉस थीटा, ये क्या हो जाएगा, F का कॉस थीटा इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। डायरेक्टली आप इससे फोर्स निकाल सकते हो, work डन निकाल सकते हो। दूसरा केस, अगर फोर्स कांस्टेंट है लेकिन वेक्टर फॉर्म में दिया है, F vector is equals to constant, ठीक है। सेकंड केस, अगर आपको क्या दिया है, कांस्टेंट फोर्स दिया है, मतलब वेक्टर के फॉर्म में, तो इस केस में work डन अब आप कुछ नहीं कर सकते, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, सीधा सीधा आपको work लिखना पड़ेगा, F vector dot S vector, angle वेंगल नहीं दिया है, ठीक है, मतलब वेक्टर के फॉर्म में दिया है। एग्जाम्पल के तौर पर देखिएगा, अगर मैंने जैसे बोल दिया कि फोर्स है आपका I cap plus two J cap plus three K cap, ठीक है, और बॉडी का डिस्प्लेसमेंट है two I cap plus J cap plus K cap, ठीक है, हमें क्या निकालना है, work डन निकालना है। सिंस फोर्स कांस्टेंट है, डिस्प्लेसमेंट ये दे रखा है, तो इस केस में आप सीधा सीधा लिख सकते हो F vector dot S vector, क्योंकि एंगल नहीं दिया, अदरवाइज क्या करते, F into S into cos theta. Clear है? चल यार, तो भैया आई कैप का आई कैप से मल्टीप्लाई तो वन इंटू टू कितना हो जाएगा, ठीक है, तो बेसिकली वन इन मैं लिख भी देता हूं, I cap plus two J cap plus three K cap का डॉट करना है two I cap plus J cap plus K cap से, ठीक है, एफ डॉट एस। अब क्या करूंगा, आई कैप का आई कैप से तो one into two two, J cap का जे कैप से two into two two, K cap का के कैप से थ्री, चार और तीन सात जूल के बराबर work होगा। Work एक स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है, work कैसी क्वांटिटी है, एक स्केलर क्वांटिटी है। डन, तो आसान सी बात है यार। चल भाई बहुत बढ़िया। तीसरा केस, एफ इज वेरिएबल, ठीक है, इन वन डी, ठीक है, मतलब क्या, वेरिएबल एंड पैरेलल और anti parallel to displacement. Force पैर, फोर्स वेरिएबल है, फोर्स वेरिएबल है, लेकिन या तो पैरेलल है या एंटी पैरेलल है। अगर एंगल होगा तो एंगल भी कांस्टेंट है, ठीक है। तो इस केस में आप work सीधा सीधा एफ डी एक्स का इंटीग्रेशन लिख सकते हो, ठीक है। एफ डॉट डी एस होता था, पैरेलल या एंटी पैरेलल है तो भैया डॉट तो वो जीरो कॉस जीरो हो गया। अब लेकिन फोर्स वेरिएबल है तो F dot F into D X का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। चल भाई एक सवाल देता हूं, इसको फटाफट से आप लोग सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। Find Work done by force F is equals to 4x in moving body from x equals to 1 to x equals to 4। ठीक है, चल भाई सॉल्व करना। एक बच्चा पूछ रहा है सर क्रॉस प्रोडक्ट कब करते हैं? बेटा क्रॉस प्रोडक्ट तब करते हैं जब आपको टॉर्क निकालना होता है, याद है आर क्रॉस एफ, तो वो क्या होता है, वो आपको टॉर्क देता है। टॉर्क एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। चल भाई, what is anti parallel? Anti parallel मतलब अगर फोर्स राइट साइड में है तो डिस्प्लेसमेंट लेफ्ट साइड में है, तो एक दूसरे के ऑपोजिट। इंटीग्रेशन अपने आप उसका ध्यान रख लेगा, माइनस में आंसर दे देगा, ठीक है। चल, तो हमारे पास फोर्स क्या है, हमें फोर्स दिया हुआ है, फोर्स है एफ। तो भैया देखना फोर्स एक वेरिएबल है, फोर्स एक्स है, तो अलग-अलग एक्स पर फोर्स अलग-अलग है। अगर फोर्स अलग-अलग है तो मैंने कहा work डन होता है एफ डी एक्स का इंटीग्रेशन, यानी कि फोर एक्स डी एक्स का इंटीग्रेशन, कहां से कहां तक, 1 से लेकर के 4 तक। अब देख बस वही कहानी आ गई, 4 कांस्टेंट आ जाएगा। अब देख इंटीग्रेशन का ही सवाल तो बन गया। एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, एक्स स्क्वायर बाई 2, 1 से लेकर के 4, इसको 2 को बाहर ही ले दूं तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। और अब यहां पर क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा 4 की स्क्वायर 16 माइनस 1 का स्क्वायर 1, 15 दूनी 30, 30 जूल के बराबर आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर आ गया है 30 जूल।
बहुत बढ़िया, ठीक है। चल यार, तो उम्मीद करता हूं समझ में आ रहा है कि हम लोग कर क्या रहे हैं, ठीक है। यहां तक की बात अगर समझ में आ रही है, अब तक का सेशन समझ में आ रहा है, हर जो चीज मैंने बताई है अगर पसंद आ रही है तो प्लीज यार हार्ट बना दे भाई, तो मुझे भी पता चल जाएगा कि तू जिंदा है। अरे वाह, तुमने तो जान झोंक रखी है यार, बहुत बढ़िया। चल ठीक है, अगला तीसरा चौथा, ठीक है, F is variable vector, variable है लेकिन वेक्टर के फॉर्म में है। फोर्स कैसा है? वेरिएबल वेक्टर है, ठीक है। तो force is a variable vector. तो मैंने कहा अब हमारे पास कोई चॉइस ही नहीं बची, आखिरी केस है, तो work डन होता है F vector dot dx ds vector का इंटीग्रेशन। आप इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर सकते हो, F x d x plus F y d y plus F z d z का अलग अलग आपको इंटीग्रेशन कर देना है, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा work डन। कुछ और नहीं करना, बस अलग अलग फोर्सेस कर करके इंटीग्रेट करना है। सवाल देखिएगा, ठीक है। लेट अस से मैंने एक फोर्स कहा है F is equals to two x i cap, ठीक है, minus three y square j cap plus k cap, ठीक है। कहां से कहां तक मैं डिस्प्लेस कर रहा हूं? ओरिजिन से बॉडी को डिस्प्लेस किया है eight comma one comma one तक, ठीक है। Find work done by F. चल भाई, उम्मीद करता हूं इंटीग्रल आंसर आए, ठीक है। कोशिश तो मैंने करी है लेकिन कोई गारंटी नहीं है। अगर इंटीग्रल नहीं आता है, अगर आंसर इंटीजर नहीं आता है तो जो भी नियरेस्ट इंटीजर प्लस वन कर दीजिएगा। मतलब क्या है, जैसे 8.5 आया तो 9 कर दीजिएगा, ठीक है। अगर 8.7 आया तो भी 9 कर दीजिएगा। जो भी राउंड अप कर देना है, ठीक है, राउंड डाउन नहीं, राउंड अप, अगर इंटीजर नहीं आता है तो।
चल भाई क्या करेंगे इसमें work डन निकालने के लिए? हमारे पास वेरिएबल फोर्स है तो कुछ नहीं करना, एफ एक्स डी एक्स का integration, F Y D Y का integration, F Z D Z का इंटीग्रेशन, यानी कि टू एक्स डी एक्स का integration, F Y D Y minus three, अच्छा एक काम करता हूं, minus three Y square D Y का integration plus one into D Z का इंटीग्रेशन, ठीक है। Two x d x, two x square by two, तो खाली एक्स स्क्वायर बनेगा, ठीक है, minus three Y cube by three तो वाई क्यूब बनेगा प्लस जेड, और अब लिमिट रख दो, इनिशियल लिमिट और फाइनल लिमिट क्या है, eight comma one comma one, integral ही आ रहा है, एट अट्ठो टू चौंसठ minus one minus plus one, sixty four joule आया। सही किया है मैंने, मुझे नहीं पता कैलकुलेशन सही करी है या नहीं करी है, एक बार चेक कर लेना भाई, ठीक है, सही किया है, डन, ओके। तो आंसर है 64, लिख दूं, ओके भाई, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देख लेते हैं स्कोर क्या चल रहा है, ठीक है। डार्क राय एफ एफ, पता नहीं डार्क राय डर्क राय डर, भैया क्या है ये? आदित्य झा अभी, ठीक है, रवि हार्डवर्क गेमर वापस अपनी पकड़ बनाते हुए, Vedika user at the rate Y T ऊपर आते हुए, ठीक है, संध्या रानी ऊपर आते हुए, ओके। तुम लोग प्रोपेगेंडा लेकर के आते हो क्या, एडवर्टाइजमेंट करने आते हो क्या तुम यहाँ पर, हैं? मुझे पता नहीं क्यों ऐसा फील आता है वो लाइक शेयर सब्सक्राइब वाला, कि तुम लोग अपने अंदर नाम जो है ना वो यही इसी इंटेंशन से ही रखते हो कि नाम पढ़ो, लाइक शेयर सब्सक्राइब गाइस, तो गाइस वाली फीलिंग आती है मेरे को तुम लोगों से।
एक वो बच्चा अपना नाम लिखे जा रहा है आदित्य आदित्य, तो भैया नाम यूजर नेम ही डाल लेता, F Y L K V N Aditya. चल भाई ठीक है, बोल दिया मैंने तेरा नाम भी, ठीक है। चल अगला क्या करना है, ग्राफ कई बार देता है, ग्राफ देगा एफ और एक्स का ग्राफ, ठीक है। तो एफ और एक्स का ग्राफ दे देगा तो मुझे लगता नहीं कि तुझे कुछ बोलने की जरूरत है, सिंपल सा लॉजिक है। अगर यहां पर आपके पास एफ है, यहां आपके पास एक्स है, तो जो भी एरिया अंडर कर्व होगा, जो भी एरिया अंडर कर्व होगा ये किसके बराबर होगा, area will be equals to work, ठीक है। तो एफ एक्स का जो ग्राफ है वो आपके work के बराबर हो जाएगा, ठीक है। चल भाई यहां तक की बात क्लियर, बड़ी आसान सी बातें बोली है, कुछ भी नई बात नहीं बोली है, बहुत इजी इजी बातें चल रही हैं अभी तक। अब work पता चल गया। अच्छा दो चीजें, work डन बाय ग्रेविटी पहले बताना जरूरी है तो मैं सीधा सीधा बता देता हूं। Work done by gravity, M mass है, ठीक है, अगर एक बॉडी नीचे जाती है तो कितना होगा work done, M G into H. अगर बॉडी एच हाइट नीचे जाती है, अगर बॉडी एच हाइट नीचे जाती है तो work डन बाय ग्रेविटी क्या होगा, प्लस एम जी एच। अगर यही बॉडी ग्रेविटी के अगेंस्ट जाती है, मैं ऊपर ले जाता हूं एच हाइट, तो इस बार work डन बाय ग्रेविटी क्या होगा, माइनस एम जी एच, ठीक है, ऊपर ले जाने पर माइनस एम जी एच। और अगर यही बॉडी को मैं आड़े तिरछे रास्ते से नचा नचा करके लेकर के आता हूं, ठीक है, एच हाइट नीचे, अब क्या होगा work डन, अब बता अब क्या होता है। अगर मैं नाचते हुए गाते हुए एक मास एम को एच हाइट नीचे लेकर के आता हूं तो इस केस में भी work done by gravity is again M G H. Gravity का work डन, ग्रेविटी का work डन सिर्फ और सिर्फ वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट पर डिपेंड करता है। ग्रेविटी का work डन सिर्फ और सिर्फ वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट पर डिपेंड करता है, सेम रहता है। हाँ, तो या तो प्लस एम जी एच होगा या फिर माइनस एम जी एच होगा, ठीक है। ठीक इसी तरीके से work डन बाय स्प्रिंग, Work done by spring. अगर एक स्प्रिंग मेरे पास है इस तरीके से, ठीक है, और ये इसकी नेचुरल लेंथ है, और अब अगर मैंने इस स्प्रिंग को स्ट्रेच करके एक्स डिस्टेंस पर ले गया हूँ, ठीक है, स्प्रिंग कोएफिशिएंट है के, तो स्प्रिंग का फोर्स कहाँ लगेगा? स्प्रिंग का फोर्स इधर लगेगा। सिंस स्प्रिंग का फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में है, तो इसीलिए work डन बाय स्प्रिंग क्या होगा? माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो स्प्रिंग का work डन क्या हो जाएगा? माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर। ठीक है, माइनस क्यों? क्योंकि स्प्रिंग में खींच रहा हूँ, एक्सटेंड कर रहा हूँ, तो स्प्रिंग फोर्स इधर लगा रही है, डिस्प्लेसमेंट इधर है। अब अगर यही स्प्रिंग वापस आती, अगर सेम इसी स्प्रिंग को यहाँ पर वापस लेकर के आ रहा हूँ, ठीक है, तो सेम यही फॉर्मूला रहेगा, बस माइनस साइन नहीं आएगा। स्प्रिंग का work डन या तो प्लस हाफ के एक्स स्क्वायर होता है या माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर होता है। बस एक बात याद रखनी है, ठीक है, always take x from natural length of spring. X कहाँ से कहाँ तक लेना है? हमेशा नेचुरल लेंथ से ही लेना है। एक्स हमेशा आपको नेचुरल लेंथ से ही लेना है, इसके अलावा आपको कहीं से भी एक्स नहीं लेना है। ठीक है, अच्छा, ग्रेविटेशन और स्प्रिंग के अलावा बाकी जितने भी फोर्सेस हैं, चाहे वो नॉर्मल रिएक्शन हो, चाहे वो टेंशन फोर्स हो, चाहे वो फ्रिक्शन हो, कोई भी फोर्स हो, हमने अभी सारे फोर्सेस कैलकुलेट करना सीखे थे, सेम उसी तरीके से work डन निकालते हैं। मतलब क्या, पॉजिटिव होगा तो एफ डॉट डी एस का इंटीग्रेशन, अगर फोर्स कांस्टेंट है तो फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, अब वो कोई भी फोर्स होता है, चाहे नॉर्मल रिएक्शन हो चाहे कुछ भी हो। ठीक है, ग्रेविटी और स्प्रिंग दो अच्छे स्पेशल केसेस हैं जिनका रिजल्ट बड़ा सुंदर आता है, इसीलिए मैंने आपको दोनों अलग से बता दिए। ठीक है, चल भाई, work डन बाय स्प्रिंग हो गया। हाँ, दूसरी चीज काइनेटिक एनर्जी। ठीक है, स्पीड की वजह से होती है काइनेटिक एनर्जी। क्या फॉर्मूला होता है? तो kinetic energy is equals to half M V square या फिर मोमेंटम का square divided by two M. ठीक है, कई बार ऐसा होता है काइनेटिक एनर्जी में मास ना देकर के मोमेंटम देता है, काइनेटिक एनर्जी में मास ना देकर के मोमेंटम देता है। एक और सवाल कई बार बनता है कि अगर मैंने मोमेंटम में एक परसेंट का चेंज किया तो काइनेटिक एनर्जी में कितने परसेंट का चेंज आएगा, मास में इतने चेंज किया तो काइनेटिक एनर्जी में कितने का चेंज आएगा। तो ध्यान देना, फॉर स्मॉल चेंज, अगर छोटा चेंज होता है।
तो percentage change in kinetic energy is equals to two times percentage change in momentum. ठीक है, छोटे चेंज के लिए अगर जैसे मान के चलो मोमेंटम में मैंने एक परसेंट का चेंज किया है, सर ग्राफ में फोर्स और टाइम का क्यों नहीं पढ़ाया? बेटा फोर्स टाइम ग्राफ का जो एरिया होता है वो चेंज इन मोमेंटम देता है। ठीक है, मैंने फिर से बोला, मैंने आपको सिर्फ वही वही चीजें पढ़ाई हैं। देख यार, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है कि दिए हुए टाइम में अगर मैं चाहूं पूरा इलेवेंथ का आपको Revision करा सकूं। ठीक है, हर एक टॉपिक हम कवर नहीं कर सकते हैं। देख बहुत फैक्चुअल बात है। ठीक है, क्यों नहीं कर सकते इसका भी रीजन है यार। तो ये सोच, मैंने जब इलेवेंथ पढ़ाया था, ठीक है, कब से कब तक पढ़ाया था और कितना पढ़ाया था, कॉपी खोल के देखना। ठीक है, कॉपी खोल के देखना तो तुझे समझ में आएगा कि कितना सारा पढ़ाया था। ठीक है, अब इतना सारा है तो इसका मतलब ये तो नहीं ना कि यार सारे पोर्शंस इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, इसका मतलब ये भी नहीं, ट्वेल्थ में जो पार्ट आने वाला है, ट्वेल्थ में जिस चीज की आपको जरूरत पड़ने वाली है अभी, मैं सिर्फ और सिर्फ उतना इंपॉर्टेंट पार्ट आपको बता रहा हूं। ठीक है, क्या ये बात सम-, समझ में आ रही है? तो कई बच्चे अभी जैसे एक बच्चा बोला था सर सिंपल हार्मोनिक मोशन का भी Revision करा दीजिएगा शुरुआत में। ठीक है भाई, सिंपल हार्मोनिक मोशन ट्वेल्थ में आपका यूटिलाइज नहीं होगा इनिशियली। ठीक है, सिंपल हार्मोनिक मोशन केवल आपका वेव्स वाला पार्ट आता है। ठीक है, केवल आपका वेव्स वाला पार्ट आता है, वेव वाला पार्ट भी आपको बाद में आएगा, वेव वाला पार्ट भी आपका बहुत बाद में आता है। ठीक है, जब आप वेव मोशन पढ़ोगे, वेव ऑप्टिक्स पढ़ोगे। ठीक है, तो सिर्फ उतना उतना बता रहा हूं जिससे तेरा जो ट्रांजिशन है वो स्मूथ हो जाए। ठीक है, चल यार, तो ये है आपका काइनेटिक एनर्जी। तीसरी चीज work एनर्जी थ्योरम। चल भाई, work एनर्जी थ्योरम क्या होती है? Work एनर्जी थ्योरम है total work done by all forces is equals to change in kinetic energy. ठीक है, सभी फोर्सेस का जो work डन है, सभी फोर्सेस का जो work डन है, it is equals to change in kinetic energy. मतलब क्या, जितने भी फोर्सेस हैं एक बॉडी पर लगने वाले जितने भी फोर्सेस हैं, इंटरनल हो एक्सटर्नल हो कुछ भी होता रहे, सभी फोर्सेस का work डन क्या देगा, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर आपको वैल्यू देता है। ठीक है, क्लियर है ये चीज? चल तो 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 हम्म, चल जैसे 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 लेट अस से कोई एक इस तरीके की बॉडी है।
यहां से मैंने इसको रिलीज किया है, ठीक है, एच हाइट से मैंने रिलीज किया है, एम मास है, ठीक है, स्प्रिंग कांस्टेंट के बोल देता हूं एम जी बाई एच, ठीक है। Find maximum compression in spring, ठीक है, तो option A H, option B two H, option C H by two, option D none of these. Solve कर। चल भाई, तो यहां पर काम करने वाले कौन कौन से हैं मुझे क्या पता था, total work done is equals to change in kinetic energy, ठीक है। तो work डन कौन करेगा, एक तो एमजी करेगा, दूसरा नॉर्मल रिएक्शन, तीसरा spring. Final kinetic energy minus initial kinetic energy, ठीक है। एमजी का work डन, नीचे आ रही है बॉडी, प्लस एमजीएच, ठीक है। नॉर्मल रिएक्शन का work डन, नॉर्मल रिएक्शन हमेशा डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो नॉर्मल रिएक्शन का work डन क्या रहेगा, जीरो। स्प्रिंग का work डन यहां पर जब जाएगा तो स्प्रिंग कंप्रेस होगी, और अगर स्प्रिंग कंप्रेस हो रही है तो स्प्रिंग का फोर्स इधर लग रहा है, कंप्रेशन इधर है, मतलब नेगेटिव काम करेगा, तो माइनस हाफ के एक्स मैक्स का स्क्वायर, मैक्सिमम कंप्रेशन निकालना है। और जब ये मैक्सिमम कंप्रेशन पर होगा, सबसे ज्यादा दब चुकी होगी, तो ये बॉडी क्या हो चुकी होगी, रुक चुकी होगी। तो final kinetic energy zero, initial kinetic energy भी जीरो। सॉल्व कर लीजिए। हाफ के, के क्या है, M G by H into X max का square is equal to M G into H, ठीक है। तो ये खत्म हो गया एम जी से एम जी, एक्स मैक्स का स्क्वायर क्या आ गया, H square two H square, ये कुछ आ जाएगा, ठीक है। तो एक्स मैक्स कितना आ गया, रूट टू एच आ गया, है ना, M G H, M G by H, ठीक है, M G root two H आया, कुछ गड़बड़ तो नहीं किया ना। हाफ के X max square M G H के बराबर है, ठीक है, एम जी की वैल्यू रख दी, एम जी बाई एच। अब एक्स मैक्स निकालना था, H square two H square का under root root two H, none of these answer आ गया, ठीक है, डी आंसर आ गया। अरे वाह, मुबारक हो, देखा अब कॉन्फिडेंस वाला गेम हो गया यार। यहां पे रैंकिंग बदली होगी, फिर से रैंकिंग बदल गई, ठीक है। बेसिकली एक एक सवाल का डिफरेंस है, देख चौदह, fourteen, thirteen, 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 अरे थर्टीन तो बहुत है भाई, ठीक है, फोर, ट्वेल्व, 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 बस एक एक न्यूमेरिकल का डिफरेंस है, ठीक है। सेम यही डिफरेंस मैं तुझे बता रहा हूं, जो तू यहां पर देख रहा है ना, ये एम्पलीफाइड वर्जन तुझे दिखाई देगा JEE मेंस की रैंकिंग्स में, JEE एडवांस की रैंकिंग्स में। सेम यही एक नंबर पर एक एक हजार पांच सौ पांच सौ रैंक्स शिफ्ट होती हैं, ठीक है, एक एक मार्क पर, क्योंकि एक रेंज आती है जहां पर आपके बहुत सारे बच्चे सेम मार्क्स में होते हैं, ठीक है। तो कई बार ऐसा बोलते हैं बच्चे की रैंक खराब आई है, ठीक है, तो रैंक खराब बेसिकली वो चीज होती है एक नंबर उधर ऊपर या नीचे, बस इतना सा अंतर होता है और उसमें रैंक खिसकती है, ठीक है। इसीलिए, इसीलिए बोला जाता है कि जब आपका सिलेक्शन होता है, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि जो ए आई आर जिस ए I R one बच, जिस बच्चे की आती है और जिस बच्चे की ए I R hundred आती है, ठीक है, तो ऐसा नहीं कि पढ़ाई में बहुत ज्यादा डिफरेंस होता है, ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा अंतर होता है, ठीक है। कैलिबर में अंतर नहीं होता है, इंटेलेक्ट में अंतर नहीं होता है, अंतर सिर्फ होता है उस दिन का, ठीक है। तो बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं होता है। तुम लोगों को जो लगता है ना कि अरे ए I R one I, A I R twenty five, मतलब वन वाले को बहुत ज्यादा आता है, ठीक है, नहीं, सिर्फ एक या दो सवाल का डिफरेंस है यार, वो तो किसी से भी हो सकता था, सिर्फ एक या दो सवाल का।
बट अंतर क्या है? हाँ, अंतर ये है कि ए I R one में ए I R four thousand या फाइव थाउजेंड या थ्री थाउजेंड या वन थाउजेंड, उसमें डिफरेंस रहता है, अच्छा खासा डिफरेंस रहता है, ठीक है। तो वो डिफरेंस है, ठीक है। लेकिन जब आप कॉलेज में जाते हो, ठीक है, अ, कई बार बच्चे बोलते हैं कि सर I I Ts, N I Ts ऐसा क्या प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो आई आई टीज और एन आई टीज आपको माहौल प्रोवाइड करते हैं, आपको ऐसे दोस्त देते हैं जो कि आपके सेम इंटेलेक्ट लेवल के हैं, ठीक है, जिनका पैशन भी वही है जो आपका पैशन है, ठीक है। तो मेन जो डिफरेंस आता है ना वो एनवायरनमेंट का आता है। एक कहावत है ना, खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलता है, ठीक है, सेम वही चीज़ यहाँ पर भी होती है। तो AITS और एनआईटीज में जो बच्चा डिफरेंस आता है वो इस चीज़ का आता है कि आप अगर इंटेलिजेंट हो तो आपके सामने वाला भी इंटेलिजेंट है, ठीक है। आपका जो सीनियर है, जो आपकी, आपका इंट्रो लिया जाता है, बोला जाता है ना कॉलेज में जाते हैं तो इंट्रो होता है, ठीक है। अब रैगिंग को थोड़ा सा अलग नाम दे दिया गया है, इंट्रो होता है, ठीक है। तो जो आपका इंट्रो ले रहा है वो भी उतना ही इंटेलेक्चुअल है, वो भी उतना ही टैलेंटेड है, उसने भी मेहनत करी है, ठीक है। चल यार, तो ये थी आपकी work पावर एनर्जी, ठीक है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है जो कि आपके, अ, Class 12th में काम आने वाला है, वो है conservative and non conservative forces. Conservative force and non conservative force, ठीक है। तो फोर्स बेसिकली work के बेसिस पर हम दो तरीके से क्लासिफाई करते हैं, कंजर्वेटिव फोर्स और नॉन कंजर्वेटिव फोर्स। हाँ, अरे आदित्य ने बिल्कुल सही बोला, अरे गजब, तुम लोगों को याद आ गया है। ईमानदार दोस्त या ईमानदार फोर्स, और ये कैसा था? बेईमान फोर्स, ठीक है। एक था ईमानदार फोर्स और दूसरा था बेईमान फोर्स। क्या होता था? ईमानदार फोर्स में work done by conservative force is path independent, फर्क नहीं पड़ता किस रास्ते जा रहा है, फर्क नहीं पड़ता है किस रास्ते जा रहा है। मतलब क्या, अगर आपके स्टार्टिंग पॉइंट से एंड पॉइंट तक कोई बॉडी जा रही है तो चाहे स्ट्रेट लाइन में जाए, चाहे ऐसे घूमते फिरते हुए जाए, चाहे ऐसे जाए, हर रास्ते में सेम काम मिलेगा, ठीक है। तो work done along path 1, work done along path 2, work done along path 3 कैसा होगा? सेम होगा। एग्जाम्पल ग्रेविटेशन फोर्स, अभी थोड़ी देर पहले देखा था, याद है? एच हाइट गिरने पर फर्क नहीं पड़ता था, चाहे सीधे एच हाइट गिरे चाहे आड़े तिरछे एच हाइट गिरे, एच हाइट अगर बॉडी गिरी है तो work डन क्या होता था? एम जी एच। तो ग्रेविटेशन, स्प्रिंग फोर्स, ये सभी कैसे हैं? कंजर्वेटिव है, स्प्रिंग फोर्स, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो आप Class 12th में पढ़ेंगे, इसीलिए मैंने बोला था काम आएगा, ठीक है। Class 12th में पहला चैप्टर जो आप पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड, वहां पर आप इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स यानी कि कूलम्ब्स लॉ के बारे में बात करेंगे, K Q one Q two upon R square, ठीक है। तो जैसे अगर gravitation G M one M two upon R square आपका कंजर्वेटिव है, तो Q one Q two upon K Q one Q two upon R square भी कंजर्वेटिव होगा, ठीक है। अब बात करते हैं बेईमान फोर्स की। Work done is path dependent, अलग अलग रास्ते पर work डन अलग अलग होता है, ठीक है। एग्जाम्पल फ्रिक्शन हो गया, स्यूडो आपका क्या कहते हैं विस्कस फोर्स हो गया, ये सारे फोर्सेस क्या हैं आपके नॉन कंजर्वेटिव हैं, ठीक है। अच्छा, पहचान कैसे करते हैं? Work डन जो है F डॉट ds डायरेक्टली निकल आता है, F dot ds can be integrated directly, ठीक है। जबकि यहां पर F डॉट ds का work done can not be calculated without path information. बिना रास्ते की इंफॉर्मेशन के लिए आप work नहीं निकाल पाएंगे, ठीक है। तो ईमानदार दोस्त, एक बच्चा बोल रहा है एयर रेसिस्टेंस, बेटा एयर रेसिस्टेंस विस्कस फोर्स में ही आ जाती है, ठीक है। चल यार, तो ईमानदार फोर्स क्या है? कंजर्वेटिव फोर्स, मतलब क्या? अब सर ईमानदार क्यों बोला इनको? ईमानदार इसीलिए बोला क्योंकि जितना फोर्स ये काम करता है, जितना भी फोर्स ये काम करता है, या इसको जितना भी फोर्स इस, इसने कोई नेगेटिव काम किया तो ये अपने अंदर स्टोर कर लेता है। किस फॉर्म में स्टोर करता है? ये अपने अंदर स्टोर करता है पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में, ठीक है। तो पोटेंशियल एनर्जी सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए ही डिफाइंड होती है, नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए पोटेंशियल एनर्जी जैसा कोई कॉन्सेप्ट बना ही नहीं है, ठीक है। अब कैसे डिफाइन करते हैं? मैंने कहा बड़ा सिंपल सा लॉजिक है, बड़ा सिंपल सा लॉजिक है, ठीक है। अगर आपने दिन भर मेहनत करी, अगर आपने दिन भर मेहनत करी तो आपकी बैटरी क्या होती है, आपकी एनर्जी क्या होती है? आपकी एनर्जी बढ़ जाती है या एनर्जी कम हो जाती है? ठीक है, आपकी एनर्जी कम हो जाती है। ठीक इसी तरीके से कंजर्वेटिव फोर्स ने जितनी मेहनत करी उतनी एनर्जी कम हो जाती है। तो delta U is equals to minus of work done by conservative force, ठीक है। Delta U is equals to minus of work done by conservative force. Conservative force जितना भी काम करते हैं, कंजर्वेटिव फोर्स जितना भी काम करते हैं, पोटेंशियल एनर्जी उतनी डाउन हो जाती है, यानी कि पोटेंशियल एनर्जी उतनी कम हो जाती है, ठीक है। Minus of conservative force dot ds का इंटीग्रेशन, ठीक है। यह है आपका पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट।
ठीक है, ये है आपका पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट। तो पोटेंशियल एनर्जी क्या है बेसिकली? एफ डॉट डी एस का इंटीग्रेशन। ठीक है, तो कंजर्वेटिव फोर्स जितना भी काम करेंगे पोटेंशियल एनर्जी उतनी आपकी कम हो जाएगी। क्लियर? चल भाई समझ में आ रही है बात? हाँ या ना भाई, बता दें यहां तक की बात। ठीक है, देख एक एग्जांपल देख, बहुत सिंपल सा एग्जांपल बताता हूं ग्रेविटेशन का। ठीक है, तो ग्रेविटेशन फोर्स क्या होता है दो मासेस का? दो मासेस का ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, इन दोनों के बीच में जो फोर्स लगता है G M one M two by R square. ठीक है, अब ये ग्रेविटेशनल फोर्स जितना भी काम करेगा उतनी पोटेंशियल एनर्जी कम हो जाएगी। Minus of work done by F minus of G M one M two by R square. ठीक है, कहां से कहां तक? लेट अस से इंफिनिटी से मैं लेकर के आ रहा हूं किसी आर पर, तो minus G M one M two, one upon R square का इंटीग्रेशन क्या होता है? माइनस वन अपॉन आर। ठीक है, कहां से कहां तक? इंफिनिटी से आर। क्या आ गया? Minus G M one M two. ठीक है, माइनस लगाया हुआ है तो ये हो जाएगा one upon infinity minus one upon R. ठीक है, और ये क्या आ गया? एक चीज, एक माइनस यहां पर मिस हो गया है। ठीक है, G M one M two R square D R. ठीक है, और ये फोर्स कहां लग रहा है? फोर्स अट्रैक्टिव लग रहा है, तो एक माइनस साइन यहां पर भी लगाना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि आपने फोर्स कहां लगाया है? फोर्स यहां लगाया है एफ। ठीक है, और डी आर आपका यहां पर है, डी आर हमेशा आउटवर्ड होता है, तो एफ डॉट डी आर या फोर्स और डी आर के बीच में एंगल क्या है? 180 डिग्री है। ठीक है, तो यहां पर एक माइनस साइन लगाना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि डी आर हमेशा क्या है? आर का बढ़ने वाला, तो डी आर ये वाला है, तो अगर यहां पर माइनस डी आर है तो F into minus D R. ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा? Minus G M one M two by R. और यही अब देखो इंफिनिटी पर पोटेंशियल एनर्जी क्या बोलते हैं हम? जीरो बोलते हैं, तो एग्जैक्ट पोटेंशियल एनर्जी ये आ जाएगी। ठीक है, तो यू माइनस जीरो, तो पोटेंशियल एनर्जी क्या आ गई है? Minus G M one M two by R. यही आपकी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी होती थी। ठीक है, कहने का मतलब यह है, कहने का मतलब यह है कि आपको अगर कंजर्वेटिव फोर्स दे दिया जाए तो कंजर्वेटिव फोर्स देख करके आप सीधा-सीधा पोटेंशियल एनर्जी भी कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, और अगर फोर्स एनर्जी दे दूं तो फोर्स कैलकुलेट कर सकते हो। मतलब क्या? Delta U change in potential energy minus of work done by conservative force minus F D R का इंटीग्रेशन, या अगर कंजर्वेटिव फोर्स निकालना है तो minus D U by D R.
ठीक है, तो कंजर्वेटिव फोर्स क्या होता है, minus D U by D R. और अगर मैं वन डी में बोलूं तो D U by D X लिख दो सीधा सीधा, minus D U by D X, ठीक है। तो वन डी में आप सीधा सीधा कंजर्वेटिव फोर्स भी निकाल सकते हो। अब देख, जहां पर पोटेंशियल एनर्जी का डिफरेंशिएशन जीरो होगा वहां पर फोर्स भी क्या हो जाएगा, जीरो। तो अगर मैं आपको पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ बना दूं, अगर मैं आपको, अगर मैंने आपको पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ बना दिया, ठीक है, ये आपकी क्या ग्राफ किसका है, पोटेंशियल एनर्जी का। तो जहां जहां पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होगी वहां पर फोर्स जीरो होगा, या पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी यहां पर भी फोर्स जीरो होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पर du by D x, यहां पर du by D x क्या है, जीरो, और du by D x ही क्या होता है, कंजर्वेटिव फोर्स। यहां पर भी क्या है, du by D x zero, ठीक है, ये भी क्या है, कंजर्वेटिव फोर्स। बस अंतर क्या है, जहां पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम, ये आपका आता है अनस्टेबल इक्विलिब्रियम, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। कोई बॉडी चाहेगी उसकी एनर्जी ज्यादा हो, नहीं, और ये क्या आएगा, स्टेबल इक्विलिब्रियम, ठीक है, क्योंकि हर बॉडी क्या चाहती है, हर बॉडी चाहती है कि अपनी एनर्जी सबसे कम करे, अपनी एनर्जी सबसे कम करे। क्लियर है? चल भाई, यहां तक की बात अगर आप सभी के समझ में आ गई है तो प्लीज थम्स अप कर दो या बता दो भाई। Sir what is the practical meaning, can you please help. Practical meaning किसका, पोटेंशियल एनर्जी का। पोटेंशियल एनर्जी बेसिकली ये बताती है, पोटेंशियल एनर्जी का प्रैक्टिकल मीनिंग है कि किसी बॉडी के अंदर अपनी शेप या साइज की वजह से कितनी एनर्जी स्टोर्ड है, अपनी शेप या साइज की वजह से कितनी एनर्जी स्टोर्ड है, ये बताती है पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। बस यहां तक की कहानी आपको जानना जरूरी थी, ठीक है। इतनी बातें अगर आपको पता है तो आगे की कहानी आप इजीली कैलकुलेट कर पाएंगे, सारी बातें आप कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। चलिए यार, तो work पावर एनर्जी में आपको बस सिर्फ इतना सा भी जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। हालांकि work पावर एनर्जी में और भी बहुत सारी चीजें हैं, पावर है, वर्टिकल सर्कुलर मोशन है, जरूरत नहीं पड़ने वाली अभी, ठीक है। चल भाई, क्लियर है। ग्रेविटेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो ग्रेविटेशन में यार जो जो चीजें आप ग्रेविटेशन में पढ़ोगे, ठीक है। अब सर ग्रेविटेशन क्यों पढ़ा रहे हो, ठीक है, तो ग्रेविटेशन इसीलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि ग्रेविटेशन और न्यू, अ, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स यानी कि कूलम फोर्स बिल्कुल आइडेंटिकल हैं। बस अंतर क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स हमेशा अट्रैक्टिव होता है, जबकि, जबकि कूलम फोर्स कभी भी अट्रैक्टिव भी हो सकता है और रिपल्सिव भी हो सकता है, सिर्फ इतना सा अंतर है, ठीक है। चल भाई, तो अगर मैंने कहा कि दो मासेस हैं, एक है m1, ठीक है, चल भाई कैपिटल एम बोल दूं, और एक है स्मॉल एम, ठीक है। तो दोनों मासेस के बीच में लगने वाला जो फोर्स होता है ये है ग्रेविटेशनल फोर्स, क्या है? G capital M small m by R square, R is the separation between these masses, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज, दोनों मासेस की जो पोटेंशियल एनर्जी है ये है minus G capital M small m by R, ठीक है। ध्यान देना, ये पोटेंशियल एनर्जी किसी एक मास की नहीं है, इस दोनों सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी है, ठीक है, दोनों ही सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी है, ठीक है। तो minus G capital M small m by R, ये है इसकी पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। ये माइनस साइन क्या बताता है? माइनस साइन बताता है कि इन दोनों मासेस की पोटेंशियल एनर्जी जब ये इंफिनिटी पर थे तब जीरो थी, मतलब क्या, एक दूसरे से मतलब ही नहीं है, इस वाले मास को उससे मतलब नहीं, उसको इससे मतलब नहीं, एक दूसरे के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर है, तब एनर्जी क्या है? जीरो। माइनस साइन बताता है कि जब जो दोनों मासेस पास में आए तो इनकी एनर्जी कम हो गई, मतलब क्या, अट्रैक्शन बताता है। ये बता रहा है कि दोनों मासेस एक दूसरे के पास में आना चाह रहे हैं, एनर्जी कम होती जा रही है, ठीक है। ये है दोनों मासेस के बीच का फोर्स और एनर्जी, क्लियर है, ठीक है। अब दूसरी चीज है ग्रेविटेशनल फील्ड। ग्रेविटेशनल फील्ड क्या होता है? Gravitational force per unit mass, यानी कि G capital M by R square. और यहां पर आता है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, ठीक है। ये क्या होता है? सेम वही gravitational potential energy per unit mass minus G capital M by R, ठीक है। फील्ड और पोटेंशियल का क्या यूज है? ग्रेविटेशनल फील्ड और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल निकालते ही आपको अब ये स्मॉल एम से इंडिपेंडेंट हो गए, मतलब क्या, दो मासेस के बीच में फोर्स निकालना है तो आपको दोनों मासेस पता होने चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर जैसे एक मास अर्थ है, अर्थ की वजह से फोर्स निकालना है, ठीक है, तो दूसरा मास कुछ भी हो सकता है। अगर फोर्स निकालूंगा तो दूसरा मास जानना जरूरी है। लेकिन अगर मैंने कहा कि एक किलो पर लगने वाला फोर्स निकाल दिया, मैंने कहा एक किलो पर अगर पांच न्यूटन फोर्स लग रहा है तो दो किलो पे दस न्यूटन लगेगा, तीन किलो पे बीस न्यू-, पंद्रह न्यूटन लगेगा। अगर आपने एक किलो पर लगने वाला फोर्स निकाल दिया तो किसी भी मास पर लगने वाला फोर्स आप कुछ नहीं करोगे, एम इंटू ई, ठीक है। तो क्या है, आप ये कैलकुलेशन करने से बच जाओगे, कैलकुलेशन करने से आप बच जाओगे, ठीक है। तो इसीलिए हमने ग्रेविटेशनल फील्ड और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल बोले हैं। जो जो टर्म मैं यहां यूज कर रहा हूं, पता है क्या होगा, जब आप इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड पढ़ोगे तो वहां पर इलेक्ट्रिक फोर्स हो जाएगा, यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा, यहां इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी, यहां इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हो जाएगा। मतलब क्या, नाम बदल जाएगा ना तो फॉर्मूले भी बस खाली एम की जगह क्यू रख देना, जी की जगह के रख दूंगा, ठीक है, बस खाली फॉर्मूले में सिंबल बदल जाएंगे, सिंबल बदल जाएंगे, कहानी सारी वही रहेगी। मतलब क्या, तूने जो क्लास इलेवेंथ में ग्रेविटेशन पढ़ा था, Class 12th में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, आधी चीजें तुझे पढ़ी पढ़ी दिखाई देंगी, आधी से ज्यादा चीजें तुझे ऐसी लगेंगी अरे सर ये तो हमने पहले ही पढ़ रखा था, आपने फालतू में क्यों बता, बता रहे हो, ठीक है, हमें पहले से ही आता है। जैसे, जैसे अर्थ के बारे में बात करता हूं, अर्थ यानी कि सॉलिड स्फीयर, अर्थ बोलूं या सॉलिड स्फीयर बोलूं एक ही बात है, ठीक है, केवल दो ही चीजें तुझे बस इसकी जरूरत पड़ने वाली है, जो चीजें तेरे को जरूरत पड़ने वाली है बस वही वही बता रहा हूं, ठीक है। अर्थ या सॉलिड स्फीयर के लिए अगर मैंने ये दिखा दिया कि ये आपका अर्थ या सॉलिड स्फीयर है, ठीक है, सरफेस पर अगर मैं ग्रेविटेशनल फील्ड बोल दूं या एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोल दूं, क्या होती है, G capital M by R square, ठीक है। किसी हाइट पर या किसी डेप्थ पर, किसी हाइट पर ग्रेविटेशनल फील्ड क्या होती है, G one plus H by R की पावर माइनस टू, और डेप्थ पर होती है G one minus H by R, ठीक है। तो एच हाइट पर या एच डेप्थ पर आप इस तरीके से ग्रेविटेशनल फील्ड निकालते हो, ठीक है। ये पहले ही बताई थी मैंने, ठीक है। अब ये मत पूछना सर ये कहां से आता है, मैं सिर्फ फॉर्मूले बता रहा हूं, पहले बता चुका हूं। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या होता था, minus G capital M by R, ठीक है। हाइट पर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या हो जाएगा, minus G capital M by small R, ठीक है, minus G capital M by small R. आप इसको चाहो तो और सिंप्लीफाई कर सकते हो। और डेप्थ पर पोटेंशियल ये होता है माइनस, अ, जी कैपिटल एम, ठीक है, by two capital R cube, और क्या था यहां पर, three R square minus small R square, ठीक है, ये डेप्थ पर था। ये तीन फॉर्मूले ग्रेविटेशनल पोटेंशियल के बताए हैं, ठीक है, बस इतनी सी कहानी है।
एक बच्चा बोला G one minus D by R, बेटा one minus H by R लिखूं डी बाई आर लिखूं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो परेशान मत होना, ठीक है। चल यार, तो तुझे बस इतनी सी कहानी याद रखनी है, इसके अलावा तुझे और कोई भी बात याद नहीं रखनी है, ठीक है। ये ग्रेविटेशन का वो पार्ट है जिसको जरूरत, मतलब जो जरूरत पड़ती है, ठीक है। अर्थ के सेंटर पर जाने पर ग्रेविटी कम होती है, ऊपर जाने पर भी ग्रेविटी कम होती है, ठीक है, बस, ठीक है। तो ग्रेविटेशन में सिर्फ यहीं तक की बात है, ठीक है, इसके आगे तुझे नहीं दिमाग लगाना, ठीक है। मैंने सिर्फ वो वो चीजें बताई हैं, सिर्फ वो वो चीजें बताई हैं जो ग्रेविटेशन में तुझे काम आने वाली हैं। इसके अलावा ग्रेविटेशन का कोई फॉर्मूला मतलब वहां पर यूज नहीं आएगा, बाकी सब चीजें तू इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वगैरह में सारी चीजें दोबारा से पढ़ेगा, ठीक है। सर कितने बजे तक चलेगा? खत्म हो गया बेटा, और बता, ठीक। तो कहने का मतलब यह है भाई, ऐसा है कि जितना बता रहा हूं, देख इस लेक्चर का सिर्फ एक पर्पस है, जितना बता रहा हूं उसका यूटिलिटी आने वाली है, ठीक है। जो जो बता रहा हूं उसकी यूटिलिटी आने वाली है। What is small R? Small R बेटा सेंटर से डिस्टेंस है, capital R radius of earth है, ठीक है, ओके। चल भाई, तो ये वो बच्चे हैं जिन्होंने रैंकिंग में ज्यादा आए, लेकिन हालांकि कोई फर्क नहीं पड़ता, देख अगर तू मार्क्स देखेगा तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। Aditya Jha, hard work gamer, dark Rai, Abhi, Ravi, Sandhya Rani, ठीक है, F Y K I V H N, ठीक है, आदित्य शायद नाम था, है ना, ठीक। आ, मन कुमार गुप्ता, ठीक है, मन है या मान है मुझे पता नहीं, I am sorry for the pronunciation, ठीक है। Arnav, Roshan, Vedika, user at the rate Y T, ठीक है, R R K M, Sanket, Meet, Samriddh, तश तशौद अहमद, ठीक है, seaweed brain, H K gaming, Shreya, Faizal, Pranav, Y S gamer, tech king, Akash, Saroj, Darshit, भैया तुम्हारे नाम ना, आर्यन, राम, इब्राहिम, आयुष, ठीक, चल भाई, ठीक है, तो मिलेंगे फिर, ऑल द बेस्ट तब तक के लिए, थैंक यू सो मच। मजा आया या नहीं आया पहले एक तो फटाफट से ये बता दो यार भाई। हाँ, अगर मजा आया, समझ में आई सारी चीजें, तो भाई हार्ट बना दो, मुझे भी समझ में आएगा कि मेहनत सफल रही मेरी। थैंक यू बेटा, thank you, love you too.
ओके, तो मिलेंगे फिर, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, पढ़ाई करते रहें, ठीक है। और ये जो ब्रेक मिला है इसका यूटिलाइज करें जब तक आपके Class 12th के लेक्चर स्टार्ट नहीं होते हैं। कोशिश करें क्लास 11th को जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर सकें, जितने ज़्यादा क्वेश्चंस कर सकें उतने ज़्यादा आप प्रैक्टिस करें, ठीक है। चलो, तो all the best, thank you.